Hello students, myself Yogendra Bagadia, team botany CLC Sikar. Biochem 8 के अंदर जो आज अपन पेपर सॉल्यूशन करने जा रहे हैं, उसमें जो अपना पेपर था वो बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड था और NEET एग्जाम ओरिएंटेड था। तो इसमें वन बाय वन करके आज अपन जो है वो वीडियो सॉल्यूशन के अंदर एक एक क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे और कॉन्सेप्ट बेस्ड जो है वो क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन है secondary metabolites that belong to lectins. द्वितीयक उपापचय लेक्टिन से संबंधित है। कौन से हैं इनमें? कैरोटिनॉइड्स। कैरोटिनॉइड्स जो होते हैं वो एक पिगमेंट है, वर्णक है। गम की बात करें तो ये एक पॉलीमेरिक सब्सटेंस होते हैं, ठीक है। अगर अपन लेमन ग्रास ऑयल की बात करें तो ये एक एसेंशियल ऑयल के अंदर आता है, अकॉर्डिंग एनसीईआरटी का जो इंडेक्स है उसके अकॉर्डिंग। कैरोटिनॉइड्स, गोंद, नींबू घास तेल, और अगर अपन लास्ट ऑप्शन की बात करें यहाँ पे, और वो लास्ट ऑप्शन अपना क्या है, कॉन केनेवेलिन ए, जो बिल्कुल किससे संबंधित है, लेक्टिन से आपके क्या रहेगा, संबंधित रहेगा। तो यहाँ पे जो आंसर जो अपना है वो आंसर क्या चला जाएगा, फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा इसके अंदर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, next question, codeine is, codeine है, ये भी एनसीईआरटी बेस्ड है, बिल्कुल पेपर जो है वो एनसीईआरटी बेस्ड ही है। कोडीन जो है वो किससे संबंधित है, तो अभी जैसे अपन ने कहा कि जो कोडीन जो होता है, ठीक है ना, वो एसेंशियल ऑयल के अंदर नहीं आएगा, मतलब एक आवश्यक तेल के अंदर नहीं आता है। ए पॉलीमेरिक सब्सटेंस उसके अंदर भी नहीं आता है, मतलब बहुलक के अंदर भी नहीं आएगा। एल्केलॉइड्स जो होते हैं, एक एल्केलॉइड्स है, इसके अंदर क्या किया जाता है, इसको सम्मिलित किया जाता है। कोडीन को जो है एल्केलॉइड्स के अंदर क्या किया जाता है, आपके सम्मिलित किया जाएगा। और टॉक्सिन के अंदर भी नहीं आएगा, एक टॉक्सिन भी नहीं है। तो यहाँ पे जो आंसर है वो आंसर क्या हो जाएगा अपना इस क्वेश्चन में according NCERT statement, third option अपना क्या हो जाएगा आपके राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अपन, the cotton fibre made up by, कपास रेशे बने होते हैं, बिल्कुल एनसीईआरटी जो है वो आपका स्टेटमेंट है, उसमें जो कपास रेशे जो होते हैं या जो कॉटन फाइबर जो होते हैं वो किसके बने होते हैं, तो स्टार्च इसके नहीं बने होंगे, ग्लाइकोजन, सेलुलोज, काइटिन। तो यहां पे जो एनसीईआरटी का जो स्टेटमेंट है वो यही कह रहा है कि जो कॉटन फाइबर जो होते हैं, जो कपास रेशे जो होते हैं, वो बेसिकली किसके बने होते हैं, सेलुलोज के बने होते हैं, या सेलुलोज द्वारा क्या होते हैं आपके निर्मित होते हैं। तो इसलिए यहाँ पे जो है वो आंसर क्या हो जाएगा आपके, थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। ये भी कहीं ना कहीं आपके एक शुगर के अंदर आते हैं, बट यहाँ पे कपास रेशे जो हैं वो कपास रेशे जो हैं वो इससे संबंधित नहीं होंगे। तो थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट चला जाएगा इसके अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है fourth number, starch give a characteristics colour with iodine molecule. मंड आयोडीन अणु से जुड़कर कौन सा रंग देता है? तो यहां पे देखो समझने वाली बात यह है कि क्योंकि एनसीईआरटी में क्लियरली बोल रखा है कि अगर आप जो स्टार्च है उस या मंड जो है उसको कैसे पहचान करोगे, कैसे पता लगाओगे, तो यहां पर एक आयोडीन सॉल्यूशन होता है और उस आयोडीन सॉल्यूशन के अंदर जो है वो इसको मिक्स किया जाता है, घोला जाता है, और जैसे ही अगर उसका जो सॉल्यूशन है, ठीक है ना, या उस स्टार्च सॉल्यूशन के अंदर जैसे ही अपन ने आयोडीन सॉल्यूशन डाला, अगर उसका सॉल्यूशन का जो कलर है वो आपके क्या हो जाए, चेंज हो जाए, तो इसका मतलब वहां पर आपको स्टार्च जो है वो देखने को मिलेगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ये एक वलय युक्त क्या होता है आपकी संरचना होती है जिसमें ये आयोडीन अणु क्या करता है, होल्ड करके रखता है, पकड़ के रखता है। तो यहाँ पे रेड कलर नहीं होगा, ब्लू कलर ऑफ कोर्स यहाँ पे ब्लू कलर ऑप्शन होगा। अगर अपन सेकंड ऑप्शन को सही मान रहे हैं तो थर्ड ऑप्शन भी देख लेते हैं, ऑरेंज कलर नहीं होगा, नारंगी कलर भी नहीं और ब्राउन कलर भी नहीं होता है। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा, फोर्थ ऑप्शन के अंदर क्या चला जाएगा, सेकंड ऑप्शन। और ये सेकंड ऑप्शन क्या कह रहा है कि यहाँ पे जो है वो इसका कौन सा कलर होगा, ब्लू कलर होगा। ठीक है, आगे बढ़े, एनसीईआरटी बेस्ड बिल्कुल स्टेटमेंट है ये पांचवें नंबर का। नेक्स्ट देखते हैं इसके अंदर, aromatic amino acid is, aromatic amino अम्ल है। ठीक है, तो यहां पे कुछ ऑप्शन दे रखे हैं। ठीक है, टायरोसिन एक एमाइनो एसिड है, फेनाइल एलेनिन एक एमाइनो एसिड है, ट्रिप्टोफैन एक एमाइनो एसिड है, टायरोसिन भी है, फेनाइल एलेनिन भी है, ट्रिप्टोफैन भी है, और यहां पे जो लास्ट ऑप्शन दे रखा है एक से अधिक विकल्प, क्योंकि एनसीईआरटी ने क्लियरली बोल रखा है कि ये जो तीनों है कौन कौन से, टायरोसिन है, फेनाइल एलेनिन है, ट्रिप्टोफैन है, ये तीनों के ही तीनों जो है वो किसके अंदर सम्मिलित किए जाते हैं, एरोमेटिक कंपाउंड के अंदर क्या किए जाते हैं, सम्मिलित किए जाते हैं। तो इसलिए यहां पे जो ऑप्शन होगा वो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा आपके, राइट हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन जो है वो फिफ्थ क्वेश्चन के अंदर क्या जाएगा, फोर्थ ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है, बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड स्टेटमेंट है। अगर आपने एनसीईआरटी के अंदर बिल्कुल सही से कॉन्सेप्ट बेस्ड अगर स्टडी की है, ठीक है ना, तो आपको कहीं भी किसी भी तरह की दिक्कत या प्रॉब्लम नहीं आएगी। फिर भी अपन एक बार वन बाय वन करके सारे क्वेश्चन सोल्व करें। देखो, the most abundant protein in animal world, सबसे अधिक प्रचुर प्रोटीन जंतु जगत में उपस्थित है।
Collagen, trypsin, insulin, antibody. Collagen, trypsin, insulin, प्रतिरक्षी, ठीक है। तो अब यहां पे जो कोलेजन है वो एक प्रोटीन है, ट्रिप्सिन भी कहीं ना कहीं एक प्रोटीन है जो एंजाइम की तरह कार्य जो है वो आपके ट्रिप्सिनोजेन जिसको अपन बोल रहे हैं, ठीक है, वो काम है। इंसुलिन जो है वो आपके क्या है, एक हार्मोन है। एंटीबॉडी एक क्या होता है आपकी प्रतिरक्षी होता है जो एंटीजन से लड़ने में सहायक होता है, और वो भी कहीं ना कहीं प्रोटीन है। लेकिन एनिमल वर्ल्ड के अंदर जो सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला जो प्रोटीन होता है वो कौन सा होता है आपके बच्चों? कोलेजन होता है। और ये कोलेजन कहीं ना कहीं कोशिकाओं को बांधने में या उसको जोड़ने में, जहां पे क्या होता है इंटरसेलुलर जो स्पेस होता है उसके अंदर क्या होता है देखने को मिलता है। तो सबसे अधिक पाए जाने वाला जो प्रोटीन है वो प्रोटीन कौन सा हो जाएगा? कोलेजन हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन जो रहेगा वो कौन सा रहेगा आपके, फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, सिक्स नंबर के अंदर राइट हो जाएगा कोलेजन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड है। Seven number, the most abundant protein in the wall of biosphere is. जीवमंडल में कौन सा प्रचुर मात्रा में प्रोटीन उपस्थित होता है? बिल्कुल एक अच्छा क्वेश्चन है और एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है, और आपको बिल्कुल ये चीज याद रखनी है कि यहां पर सबसे अधिक प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाला जो प्रोटीन है बिल्कुल जीवमंडल के अंदर, बायोस्फीयर के अंदर, वो कौन सा होगा? पेप्को नहीं होगा। रुबिस्को जो एंजाइम है, जो कहीं ना कहीं प्लांट के अंदर अपन ने जब फिजियोलॉजी अपन पढ़ रहे थे तो उसके अंदर देखा है कि जो रुबिस्को एंजाइम होता है, जो सी थ्री साइकिल है, उसमें ग्लूकोज को बनाने में क्या होता है, सहायक होता है। तो रुबिस्को मतलब क्या, राइबुलोज बाइफॉस्फेट कार्बोक्सिलेज ऑक्सीजनेज एक एंजाइम होता है, उसी को शॉर्ट फॉर्म में लिखा गया है यहाँ पे। हेक्सोकाइनेज एक एंजाइम है, ये चारों वैसे ही एंजाइम है, लेकिन यहाँ पे जो पूछा गया है अबंडेंट, सबसे अधिक मात्रा में या प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाला जो एंजाइम है, क्योंकि प्रोटीन दे रखा है और प्रोटीन से क्या बनते हैं आपके एंजाइम का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है, निर्माण होता है। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा, सेवंथ के अंदर सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो अपना आंसर क्या जाएगा यहाँ पे, सेकंड ऑप्शन चला जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, active site of enzyme is formed by. Enzyme में सक्रिय स्थल बने होते हैं। चार ऑप्शन अपने पास में है, primary structure of protein, secondary structure of protein, tertiary structure of protein, quaternary structure of protein. अगर अपन बात करें यहां पर हिंदी के अंदर, प्रोटीन की प्राथमिक संरचना से, प्रोटीन की द्वितीयक संरचना से, प्रोटीन की तृतीयक संरचना से, प्रोटीन की चतुष्क संरचना से। देखो बच्चों, बिल्कुल एक कॉन्सेप्ट बेस्ड जो है वो आपके आंसर यहाँ पे मिलेगा आपको। और वो क्या रहेगा, जैसे अपन जानते हैं यहाँ पे कि इस तरीके से जो एंजाइम है उसमें इस तरीके से कुछ संरचना या स्ट्रक्चर दी जाती है, और इसमें ये कहा जाता है कि ये जो है इसको अपन क्या बोलते हैं, एंजाइम। और इस एंजाइम के अंदर ये वाला जो पार्ट है इसको अपन क्या बोलते हैं, एक्टिव साइट, एक्टिव साइट बोलते हैं। और इस एक्टिव साइट के अंदर क्या आता है, आपके सबस्ट्रेट आता है, क्रियाधार आता है। तो इसको अपन एक बार के लिए मान लेते हैं क्या, ये क्रियाधार हो गया या सबस्ट्रेट, ठीक है, ये सबस्ट्रेट आ गया। तो ये जो सबस्ट्रेट है ये इस एक्टिव साइट के साथ भी जुड़ेगा और जुड़ करके यही सबस्ट्रेट किसमें चेंज हो जाएगा, प्रोडक्ट के अंदर या उत्पाद के अंदर क्या हो जाएगा, परिवर्तित हो जाएगा या चेंज हो जाएगा। तो यहां पर मुख्यतः अगर अपन देखें तो जो एंजाइम है उस एंजाइम के अंदर प्रोटीन की कौन सी संरचना पाई जाती है, तृतीयक संरचना पाई जाती है। और इसमें कहीं ना कहीं अपन ने यह भी पढ़ रखा है कि जो होलो एंजाइम होता है, होलो एंजाइम जो होता है, इस होलो एंजाइम के अंदर दो पार्ट होते हैं। एक तो क्या होता है, एपो एंजाइम, एपो एंजाइम होता है, प्लस जो है वो आपके क्या होता है, कोफैक्टर होते हैं, कोफैक्टर होते हैं, ठीक है। एपो एंजाइम हो गया और कोफैक्टर हो गए इसके अंदर। तो ये मिलकर के आपके क्या बनाते हैं, होलो एंजाइम का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होगा, यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा, जो सबस्ट्रेट है वो इस एक्टिव साइट में आएगा और एक्टिव साइट में जैसे ही आएगा तो यहाँ पर रासायनिक अभिक्रिया होगी, बॉन्ड टूटेंगे भी और जुड़ेंगे भी, नए बॉन्ड का निर्माण होगा, बंधों का निर्माण होगा और फिर प्रोडक्ट का क्या हो जाएगा, आपके फॉर्मेशन हो जाएगा या उत्पाद का क्या हो जाएगा, आपके निर्माण हो जाएगा। तो ये प्रक्रिया जो है वो किसमें देखने को मिलेगी, एंजाइम के सक्रिय स्थल में देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आंसर जो है वो आंसर क्या होगा, थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं फिर नाइन्थ नंबर के अंदर, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ के अंदर, how many carbon present in palmitic acid and arachidonic acid. बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड है। पामेटिक अम्ल और एरेक्डोनिक अम्ल में कितने कार्बन संख्या होती है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है कि कितने कार्बन संरचना जो है वो देखने को मिलेगा। फर्स्ट ऑप्शन है 20 16, तो 20 अगर अपन माने तो पामेटिक तो ऐसा नहीं होता इसके अंदर, ठीक है, 16 भी नहीं होते। 16 अगर अपन कहें तो पामेटिक एसिड के अंदर जो कार्बन संख्या होती है कितनी होती है, 16 होती है, 16 होती है, और एरेक्डोनिक एसिड के अंदर कितनी होती है, 20 होती है। तो जो अपना आंसर है वो क्या होगा, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे जो एग्जाम है, जब आप एग्जाम के अंदर बैठे हो और वहां पे ये देखिएगा कि चार ऑप्शन है अपने पास में, अगर फर्स्ट ऑप्शन है वो राइट हो गया स्टेटमेंट से रिलेटेड, या जो सेकंड ऑप्शन है वो राइट हो गया स्टेटमेंट से रिलेटेड, तो अगर अपन चाहें तो दो स्टेटमेंट अगर नहीं भी पढ़ेंगे या स्किप कर जाएंगे तब भी सही रहेगा अपने लिए। क्यों? क्योंकि अपने पास में आंसर आ चुका है और वो आंसर के आपके नाइन्थ के अंदर सेकंड ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है Lectins is, sorry lecithin is, ठीक है, लेसिथिन क्या होते हैं, है ना, तो इसके अंदर आपके क्या हो जाएंगे, लेसिथिन क्या होते हैं। देखो लेसिथिन जो है वो आपके क्या होते हैं, क्या ये सिंपल लिपिड होते हैं, क्या ये प्रोटीन होते हैं, क्या ये फॉस्फोलिपिड होते हैं, क्या ये स्टीरोइड होते हैं, क्या ये सरल वसा है, प्रोटीन है, फॉस्फोलिपिड है या फिर स्टेरॉइड है। तो इसमें से अपने को पहचानना है। तो क्लियरली एनसीईआरटी के अंदर एक डायग्राम दे रखा है, ठीक है, स्ट्रक्चर दे रखा है, और वो जो लेसिथिन है वो लेसिथिन डिनोट कर रहा है किसको, फॉस्फोलिपिड। और फॉस्फोलिपिड जो है वो कहीं ना कहीं आपके जो सेल मेम्ब्रेन जो होता है, जो कोश का झिल्ली जो होती है, उसका आप ये कह सकते हो कि मुख्य घटक होता है लिपिड प्लस प्रोटीन। उसमें से लिपिड जो होता है उसमें लिपिड में भी कौन सा होता है, फॉस्फोलिपिड होता है। तो यहाँ पे टेंथ के अंदर जो अपना आंसर जाएगा वो आंसर क्या चला जाएगा, थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं इलेवेंथ के अंदर, Which one is a correct base pairing for DNA molecules, ठीक है, निम्न में से कौन सा युग्म डीएनए अणु में सही युग्म को प्रदर्शित करता है, ठीक है ना। तो इसमें से ये देखा है अपने को और ये पहचानना है कि इनमें से कौन सा है। तो अपन जानते हैं कि जो एडिनिन होता है वो थाइमिडीन के साथ में, और जो ग्वाइनिन होता है वो साइटोसिन के साथ में क्या करता है, हाइड्रोजन बंध का क्या करता है, आपके निर्माण करता है। तो जो एडिनिन और थाइमिन है वो तो डबल बॉन्ड बनाएगा, और ग्वाइनिन और साइटोसिन जो है वो आपके क्या बनाएगा, ट्रिपल बॉन्ड का क्या करेगा, फॉर्मेशन करेगा। अब इनमें से अपने को पहचानना है कि कौन कौन से, ये साइटोसिन है, यूरेसिल है, ये नहीं होगा इसके अंदर, थाइमिन है, ग्वाइनिन है, ये भी नहीं होगा, साइटोसिन है, एडेनिन है, ये भी नहीं होगा, साइटोसिन और ग्वाइनिन, ये आंसर अपना चला जाएगा। तो फोर्थ ऑप्शन अपने सामने देखने को मिल रहा है, मतलब यहां पर साइटोसिन और ग्वाइनिन के मध्य में हाँ सी और ट्रिपल बॉन्ड जो है वो जी भी हो सकता है, जरूरी नहीं कि जी और सी हो, सी और जी भी हो सकता है। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा अपना इलेवेंथ के अंदर जो है वो फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़े बारह नंबर के अंदर, Which of the following statement is incorrect, बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है, असत्य कथन कौन सा है इनमें से वो देखना है। The building block is a nucleotide for nucleic acid, nucleic अम्ल की निर्माणकारी इकाई न्यूक्लियोटाइड होती है। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि डीएनए या जो न्यूक्लिक एसिड होता है उसका मतलब यही होता है, मीनिंग यही होता है कि ये न्यूक्लियोटाइड की एक क्या होती है, श्रृंखला होती है, या पॉलीमर ऑफ न्यूक्लियोटाइड जो है वही क्या कहलाता है, डीएनए या फिर आरएनए कहलाता है। तो यहां पर जो न्यूक्लियोटाइड है वो आपस में फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड के द्वारा क्या होते हैं, जुड़े होते हैं। तो इस तरीके से ब्लॉक्स अपन मान सकते हैं। तो ये एक अपने आप में क्या होगा, न्यूक्लियोटाइड, ये भी न्यूक्लियोटाइड है, ये भी न्यूक्लियोटाइड हो गया, ये भी न्यूक्लियोटाइड हो गया, ये भी न्यूक्लियोटाइड हो गया। तो ये आपस में क्या होते हैं, जुड़े हुए हैं। ठीक है, Nucleic acid are present in acid soluble fraction of any living tissue. Nucleic अम्ल जीव ऊतक के अम्ल विलीय अंश में मिलता है। ये स्टेटमेंट जो है, ये स्टेटमेंट क्या है आपके बच्चों, ये स्टेटमेंट क्या होगा, रॉन्ग हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जो न्यूक्लिक एसिड होता है वो nucleic acid basically acid insoluble के अंदर प्रेजेंट होता है, या न्यूक्लिक अम्ल जो है वो जीव ऊतक के विलीय अंश में ना होकर के अविलीय अंश में क्या होता है, पाया जाता है। DNA and RNA function as genetic material. DNA व आरएनए आनुवांशिक पदार्थ की तरह कार्य करते हैं, बिल्कुल सही बात है। अगर अपनी बात करें तो अपने अंदर आनुवांशिक पदार्थ क्या है, डीएनए है। जीवाणु की बात करें तो आनुवांशिक पदार्थ क्या है, डीएनए। हाँ, वायरस जो होते हैं, विषाणु जो होते हैं, उनमें क्या होता है, आरएनए होता है। दोनों ही ऑप्शन यहाँ पे सही है, मतलब डीएनए और आरएनए जो है वो जेनेटिक मटेरियल की तरह या आनुवांशिक पदार्थ की तरह क्या करता है, कार्य करता है। चौथा ऑप्शन क्या है, there are three hydrogen bond between G and C in DNA molecule. DNA अणु में जी व सी के मध्य में तीन हाइड्रोजन बंध उपस्थित होते हैं, तो बिल्कुल सही अभी कहा था कि जी और सी के मध्य में तीन हाइड्रोजन बंध क्या होते हैं, उपस्थित होते हैं। तो यहां पर इनकरेक्ट पूछा गया अपने से, असत्य पूछा गया है, तो असत्य के संबंध में जो है वो आपके ट्वेल्थ के अंदर जो है वो सेकंड ऑप्शन राइट हो जाएगा। बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड स्टेटमेंट है। ये जितने भी क्वेश्चन आप सोल्व कर रहे हो, ठीक है ना, यहां पर Video Solution के साथ में, ठीक है ना, बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड है। और आपको कहीं ना कहीं ये मान के चलिएगा, अगर आपने एनसीईआरटी अगर अच्छे से रीड किया, पढ़ा है, तो आपको बिल्कुल अच्छे से एकदम बिल्कुल मजा आया होगा पेपर देने में, और आपने ये महसूस किया होगा कि अपने तो सारे क्वेश्चन जो है वो सही हो रहे हैं, क्योंकि अपन ने एनसीईआरटी बहुत अच्छे तरीके से, अच्छे तरीके से जो है वो आपके क्या कर रखा है, रीड कर रखा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट थर्टीन नंबर में देखिएगा, adenosine triphosphate is present in, adenosine triphosphate उपस्थित होता है। अब देखो, क्योंकि जो भी कोशिका है, जो सेल है, इस सेल का जो एनर्जी करेंसी जो होता है या जो ऊर्जा का अपन ये कह सकते हैं मुख्य जो स्रोत होता है, वो सभी कोशिकाओं के अंदर क्या होता है, एटीपी ही होता है। ठीक है ना। और ये स्टार्ट कहां से मान सकते हैं अपन, जैसे जीवाणुओं से मान सकते हैं, ठीक है ना। तो जीवाणुओं से लेकर के जितने भी एग्जाम्पल्स है, जितने भी उदाहरण हैं, उन सभी के अंदर एटीपी क्या होता है, उपस्थित होता है। और वो आपको देखने को मिलेगा किसके अंदर, एनिमल के अंदर, प्लांट के अंदर, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के अंदर भी, जैसे जीवाणु के अंदर देखने को मिलेगा, जंतु कोशिका के अंदर, पादप कोशिका के अंदर, सूक्ष्म जीव के अंदर। इसलिए यहां पे जो विकल्प या ऑप्शन जो होगा वो क्या हो जाएगा, मोर देन वन ऑप्शन, मतलब एक से अधिक क्या हो जाएंगे, विकल्प हो जाएंगे। तो यहाँ पे ऑप्शन जो जाएगा वो आपका कौन सा हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो थर्टीन के अंदर अपना जो आंसर जाएगा वो क्या चला जाएगा, फोर्थ ऑप्शन चला जाएगा। ठीक है, थर्टीन के अंदर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, 14 नंबर में देखिएगा, which of the following statement incorrect. वापस से अपने को जो कथन सही नहीं है उसके बारे में पहचान करनी है, और वो कैसे करोगे देखो, एनसीईआरटी बेस्ड स्टेटमेंट है, living state and metabolism are synonymous. Second statement है, living state are always in equilibrium, ATP molecules are produced during cellular respiration. और फोर्थ है, glycolysis is a metabolic pathway. जीव अवस्था व उपापचय एक दूसरे के पर्यायवाची है। जीव अवस्था सदैव साम्य अवस्था में होती है। कोश के श्वसन के दौरान एटीपी अणु निर्मित होते हैं और ग्लाइकोलाइसिस एक उपापचयी पथ है। तो यहाँ पे अगर अपन चारों ऑप्शन की बात करें तो इसमें से अपने को यह देखना है कि इसमें से गलत कौन सा है। जीव अवस्था उपापचय एक दूसरे के पर्यायवाची है, तभी तो अपन बोलते हैं कि अगर किसी कोशिका के अंदर, चाहे वो जीव एक कोशिकीय हो चाहे बहुकोशिकीय हो, अगर किसी कोशिका के अंदर उपापचयी क्रिया चल रही है, इसका मतलब कहीं ना कहीं वो जीवित अवस्था में पाया जा रहा है। अगर उसके अंदर उपापचयी क्रिया नहीं है तो वो जीवित अवस्था में नहीं पाया जाएगा। और ये बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड स्टेटमेंट है, ठीक है। जीव अवस्था सदैव साम्य अवस्था में होती है, ये नहीं हो सकता, क्योंकि इसके अंदर जितनी भी रासायनिक अभिक्रिया चलती है, चाहे उपचयी हो चाहे अपचयी हो, एनाबॉलिज्म हो कैटाबॉलिज्म हो, तो ये सभी रासायनिक अभिक्रिया जो होती है वो निरंतर रूप से सतत रूप से चलती रहती है। ये कभी स्थायी अवस्था में या साम्य अवस्था में देखने को नहीं मिलेगी। तो इसलिए यहाँ पे जो ऑप्शन अपना जो रॉन्ग होगा इनकरेक्ट स्टेटमेंट के रिस्पेक्ट में, तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। क्लियर है यहाँ पे? तो अपना 14 के अंदर जो आंसर जाएगा वो क्या, क्या जाएगा, सेकंड ऑप्शन। ठीक है, आगे बढ़े, 15 की बात करें। In B DNA each helical turn contain, B DNA में प्रति घुमाव कुंडलन में होते हैं, ठीक है। तो यहां पर जो डीएनए है, है ना, इस तरीके से जो डीएनए है, इस डीएनए के अंदर जो ये एक घुमाव है, इस घुमाव के अंदर कितने बेस पेयर होते हैं, 10 बेस पेयर होते हैं। और यही पूछा गया इस क्वेश्चन के अंदर। और ये जो मॉडल है वो आप जानते हो वॉटसन और क्रिक ने दिया था, और वॉटसन और क्रिक ने बी डीएनए अलग अलग फॉर्म होते हैं, तो बी डीएनए मॉडल के अंदर प्रति घुमाव के अंदर कितने बेस पेयर होते हैं, 10 बेस पेयर देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या होगा, सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। ये डीएनए की स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 15 के अंदर क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है विच स्टेटमेंट is correct, निम्न में से कौन सा कथन सही है। अब यहाँ पे चार स्टेटमेंट है, उसमें से तीन स्टेटमेंट दिए गए और चौथे के बारे में पूछा गया कि बताइए इन तीनों में से कौन सा हो सकता है, किसकी संभावना है। Blood concentration of glucose in a normal healthy individual is 4.2 to 6.1 millimole per litre.
In blood hormone would be nanogram per ml, monosaccharides are linked by peptide bond. एक स्वस्थ मनुष्य के रुधिर में ग्लूकोज की सांद्रता इतना दे रखा है, रुधिर में हार्मोन जो है वो कितना होता है नैनोग्राम पर एमएल में। मोनोसैकेराइड आपस में पेप्टाइड बॉन्ड द्वारा क्या होते हैं, जुड़े रहते हैं। अब ये पूछा गया कि इनमें से कथन कौन सा सही है, तो थर्ड ऑप्शन आप देखिएगा, यहाँ पे जो पेप्टाइड बॉन्ड है वो पेप्टाइड बॉन्ड जो होते हैं वो एमाइनो एसिड या एमिनो अम्ल के मध्य होते हैं, न कि मोनोसैकेराइड के मध्य देखने को मिलते हैं। तो ये ऑप्शन क्या चला जाएगा, रॉन्ग है। ब्लड में हार्मोन का जो लेवल होता है एमएल के अंदर काफी नैनोग्राम में एनसीईआरटी बेस्ड स्टेटमेंट है। फर्स्ट ऑप्शन के एक हेल्दी पर्सन के अंदर जो ग्लूकोज का जो कंसंट्रेशन होता है वो इतना है, बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड ये डाटा दे रखा है। तो यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड दोनों सही है, तो इसका मतलब यहाँ पे ऑप्शन जो होगा वो क्या हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। ठीक है, तो फोर्थ ऑप्शन इसमें क्या होगा, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं 17 नंबर के अंदर, 17 number question, which of the following occur through an anabolic pathway. निम्न में से कौन सा उपचयी पथ को प्रदर्शित करता है। उपचयी पथ का मतलब क्या होता है, सिंपल से सिंपल टू, एक सेकेंड, इसका मतलब क्या होगा, ठीक है, एक सेकेंड, ठीक है, which of the following occur through an anabolic pathway, निम्न में से कौन सा उपचयी पथ को प्रदर्शित करता है। तो यहां पर एनाबॉलिक का मतलब क्या होता है, जिसमें सिंपल से क्या बनता है, सिंपल टू क्या बनता है, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। सिंपल से क्या बनता है, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। और साथ ही साथ यहाँ पे जो है वो ऊर्जा जो है वो एनर्जी जो है वो मुक्त नहीं होती है, वहां पे ऊर्जा काम में आती है। इन चीजों को ध्यान में रखते हुए अपन स्टेटमेंट पढ़ते हैं। Convert of glucose into lactic acid, glucose का लैक्टिक अम्ल में परिवर्तन, ये कैटाबॉलिक अभिक्रिया है या अपचयी अभिक्रिया होती है। Protein can form by amino acids, amino अम्ल से प्रोटीन का क्या होता है, निर्माण होता है, बिल्कुल सही है, क्योंकि ये सिंपल से क्या बन रहा है, कॉम्प्लेक्स का क्या हो रहा है, फॉर्मेशन हो रहा है। Complex compound convert into simple form नहीं होता, ये कैटाबॉलिक के अंदर होता है, क्योंकि अपने को पूछा गया anabolic reaction. It lead to the release of energy, energy यहाँ पे रिलीज नहीं होता, एनर्जी यहाँ पे क्या होता है, यूज किया जाता है। तो इसलिए यहाँ पे सत्रहवें के अंदर जो आंसर जाएगा अपना, वो आंसर क्या चला जाएगा, सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। ठीक है, बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड स्टेटमेंट है। और ये अपन जानते ही हैं कि जो मेटाबॉलिज्म है उस मेटाबॉलिज्म के अंदर क्या होता है, एनाबॉलिज्म भी आता है, उपचयी अभिक्रिया भी आती है, और क्या होती है आपकी अपचयी अभिक्रिया भी देखने को मिलता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर, अठारहवें के अंदर 18 नंबर, Which of the enzyme catalyzed oxidoreduction between two substrates? कौन सा एंजाइम दो क्रियाधार के बीच ऑक्सी अपचयन क्रिया को प्रेरित करता है? तो यहां पे आप याद रखिए, जैसे सपोज ये एक सबस्ट्रेट है और इसके अंदर ये क्या हो रहा है आपके रिड्यूस, प्लस यहां पे एक कोई सबस्ट्रेट है जो क्या हो रहा है आपके ऑक्सीडाइज, ठीक है। अब अभिक्रिया होगी, अब वो कौन सा एंजाइम है जिससे क्या होगा, जो S है वो तो क्या हो जाएगा ऑक्सीडाइज, प्लस जो S डैश है वो क्या हो जाएगा रिड्यूस था। और यहां पे कहीं ना कहीं इलेक्ट्रॉन का क्या हो रहा है, स्थानांतरण भी हो रहा है या ट्रांसफर भी हो रहा है। तो ये जो अभिक्रिया है ये अभिक्रिया एक विशेष एंजाइम के द्वारा होती है और वो एंजाइम आपके सामने कौन सा है, ऑक्सीडो रिडक्टेज, मतलब ट्रांसफरेज है तो वो ट्रांसफर करेगा एक समूह को, ऑक्सीडो रिडक्टेज है वो क्या करेगा आपके यहां पर इस अभिक्रिया को क्या करेगा, संपन्न करेगा। लाइज है ये नहीं होगा, आइसोमरेज है ये भी नहीं होगा, तो यहां पे आंसर क्या होगा अपना सेकंड ऑप्शन हो जाएगा। और इसमें ये पूछा भी गया क्लियरली ऑक्सी अपचयन अभिक्रिया के लिए कौन सा जो है वो एंजाइम जो होता है वो उत्तरदायी होता है, तो यहाँ पे ऑप्शन क्या चला जाएगा, सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। फिर उसके बाद में 18 नंबर के बाद में अपन चलते हैं 19 नंबर के अंदर, ठीक है। और 19 नंबर में अगर अपन देखें, in enzyme the non protein is, enzyme में गैर प्रोटीन या इतर प्रोटीन, एनसीईआरटी का हिंदी के अंदर जो है वो नॉन को क्या बोल रहे हैं, इतर बोल रहे हैं, इसलिए कौन सा भाग है, एपोएंजाइम तो प्रोटीन का बना होता है। कोफैक्टर की बात करें तो कोफैक्टर के अंदर अपन देखते हैं तीन आते हैं, कोएंजाइम आता है, प्रोस्थेटिक आता है और एक क्या आता है आपके मेटल आयन, धात्विक आयन आते हैं, तीनों आते हैं। एक्टिव साइट की बात करें तो ये तो एपोएंजाइम का खुद भाग है, तो इसका मतलब क्या होगा, यहां पर जो आंसर होगा वो 19 के अंदर क्या हो जाएगा आपकी सेकंड ऑप्शन हो जाएगा, है ना, क्योंकि ये अपने को पता है कॉन्सेप्ट कि भाई जो होलो एंजाइम होता है उसमें एपोएंजाइम है और कोफैक्टर है, और एपोएंजाइम तो प्रोटीन के द्वारा निर्मित होता है। अगर अपन यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे क्या होगा, कोफैक्टर जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। एपोएंजाइम और एक्टिव साइट, क्योंकि एक्टिव साइट जो है वो किसके अंदर उपस्थित होती है, एपोएंजाइम के अंदर ही होती है एक्टिव साइट, इसलिए वो ऑप्शन नहीं होगा। तो यहाँ पे कोफैक्टर जो सेकंड ऑप्शन है वो सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं फिर 20 नंबर के अंदर, Which organic compound that are tightly bound to apoenzyme is, कौन सा कार्बनिक यौगिक एपोएंजाइम के साथ दृढ़ता से जुड़ा रहता है? यहां पर बात हो रही है कोफैक्टर के अंदर पाए जाने वाले तीन कैटेगरी की, उसमें से एक कैटेगरी अपने को पूछा गया है, क्या ये प्रोस्थेटिक ग्रुप है, क्या ये लिपिड या वसा है, क्या ये मेटल आयंस होते हैं, क्या ये कोएंजाइम होते हैं, धातु आयन और सहएंजाइम। देखो यहां पे बिल्कुल एनसीईआरटी ने एक क्लियरली बात बोली है कि कई ऐसे कार्बनिक यौगिक या ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं जो एपोएंजाइम के साथ में टाइटली या दृढ़ता के साथ में क्या होते हैं, जुड़े रहते हैं। और वो जो दृढ़ता के साथ में जुड़े हुए भाग हैं वो भाग कौन से होते हैं, प्रोस्थेटिक समूह होते हैं या प्रोस्थेटिक क्या होते हैं आपके ग्रुप होते हैं। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा, फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना, राइट हो जाएगा। अगर आपने, मैंने कहा ना अभी, अगर आपने एनसीईआरटी क्लियरली अच्छे से पढ़ रखा है तो अपने को ये पता होना चाहिए और ये पता भी है अपने को कि भाई कहां पर कौन सा पॉइंट जो है वो किससे संबंधित है, कि एंजाइम के अंदर जो है वो कार्बनिक यौगिक जो है वो दृढ़ता से जुड़ा हुआ है एपोएंजाइम के साथ में, तो वो कौन सा हो जाएगा आपके प्रोस्थेटिक ग्रुप हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं तो फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा इसके अंदर। 21वें के अंदर देखते हैं क्या है question, which nucleic acid behave like enzyme, निम्न में से कौन सा न्यूक्लिक अम्ल एंजाइम की तरह व्यवहार करता है? क्या ये प्रोटीन है, क्या ये कार्बोहाइड्रेट है, क्या ये आरएनए है, क्या ये फॉस्फोलिपिड है? क्या हिंदी में देखें तो प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है, आरएनए या फॉस्फोलिपिड है। तो यहां पे आपको याद रखने वाला पॉइंट ये है कि अधिकतम जो है वो एंजाइम प्रोटीन के द्वारा निर्मित होते हैं या प्रोटीन के द्वारा बनते हैं, लेकिन कई ऐसे आप अपवाद स्वरूप मान लीजिए, कई ऐसे एंजाइम होते हैं जो आरएनए के द्वारा न्यूक्लिक एसिड और न्यूक्लिक एसिड में भी विशेषकर कौन सा आरएनए के द्वारा क्या होते हैं, बनते हैं। और इन एंजाइम को अपन क्या बोलते हैं, राइबोजाइम। क्या बोलेंगे, राइबोजाइम बोलेंगे। और ये एक उत्प्रेरक या कैटालाइट की तरह क्या करते हैं, कार्य करते हैं। और जब अभिक्रिया होती है और वो अभिक्रिया को अपन क्या बोलते हैं, अनुवादन या ट्रांसलेशन बोलते हैं, तब आपके क्या होता है कि इसमें जो लार्ज राइबोसोम की जो यूनिट होती है उस लार्ज राइबोसोम की यूनिट में आपके क्या पाए जाते हैं, राइबोजाइम जो है वो एंजाइम क्या होते हैं, उपस्थित होते हैं। तो यहाँ पे जो 21वें के अंदर जो ऑप्शन जाएगा वो ऑप्शन क्या चला जाएगा, थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, जो एक एंजाइम की भांति क्या करेंगे, कार्य करेंगे। आई बात समझ में यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं अपन, नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है अपना 22 नंबर, ठीक है। 22 नंबर में देखिएगा, which of the following factor can influence enzyme activity, निम्न में से कौन सा कारक एंजाइम क्रियाशीलता को प्रभावित करता है, ठीक है ना।
इन्फ्लुएंस का मीनिंग या प्रभावित का मतलब ये कि इनमें से कौन से ऐसे कारक हैं जो एंजाइम की गतिविधि को या क्रियाविधि को क्या करेंगे, प्रभावित करेंगे। क्या ये टेम्परेचर होगा, क्या ये पीएच होगा, क्या ये सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन होगा, क्या ये तापमान है, क्या ये पीएच है, क्या ये क्रियाधार सांद्रता है। तो अगर अपन ये देखें तो यहाँ पे तीनों ही क्या है, एंजाइम क्रियाशीलता को क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं। कैसे? तापमान अगर अधिक हो जाता है, कम हो जाता है तो एंजाइम जो है वो कार्य नहीं कर पाता। एक उपयुक्त पीएच पे ही क्या करता है, आपके एंजाइम कार्य करता है। और सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन अगर अपन बात करें, क्रियाधार सांद्रता, तो ये भी कहीं ना कहीं जो है वो आपकी एंजाइम की क्रियाशीलता को क्या करती है, प्रभावित करती है। तो यहाँ पे तीनों ही ऑप्शन क्या हो जाएंगे, राइट हो जाएंगे। तो इसलिए अपना आंसर क्या चला जाएगा, फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। ठीक है बात, ठीक है बच्चों, आगे बढ़े। 23 number question, which statement is wrong regarding to enzyme? Enzyme से संबंधित कौन सा कथन गलत है? Almost all enzyme are protein, लगभग सभी एंजाइम प्रोटीन द्वारा निर्मित होते हैं, बिल्कुल सही है। अपवाद स्वरूप हो सकते हैं लेकिन लगभग सभी एंजाइम प्रोटीन द्वारा क्या होते हैं, निर्मित होते हैं। There are some nucleic acid which behave like enzyme and are called ribozyme, बिल्कुल सही है। जैसे आरएनए है तो आरएनए जो है वो राइबोजाइम की तरह क्या करेगा, व्यवहार करेगा। Third option, thermophilic organism retain their catalytic power even at high temperature up to 80 to 90 degree. उष्मा स्नेही जीवों में उत्प्रेरक शक्ति उच्च तापमान से उच्च तापमान पर बनी रहती है, है ना। तो कई ऐसे जीवाणु होते हैं जैसे थर्मस एक्वेटिकस जो पीसीआर के अंदर भी काम में आता है, तो वो इतने तापमान में आसानी से क्या कर सकता है, जीवित रह सकता है। तो इसके अंदर पाए जाने वाले जो एंजाइम है जैसे डीएनए पॉलीमरेज है, उसी को अपन क्या बोलते हैं, टैक पॉलीमरेज। तो वो आसानी से क्या कर सकता है, इस तापमान में क्या कर सकता है, सर्वाइव कर सकता है, जीवित रह सकता है। Thermal stability is important quantity of such enzyme. उष्मा स्थायित्वता एंजाइम की मात्रात्मक विशेषता होती है। ये बिल्कुल गलत है, क्वांटिटी नहीं होता। यहां पे क्या होना चाहिए था, अगर सही होता तो यहां पे क्या होना चाहिए था, क्वालिटी, है ना, क्या होना चाहिए था, क्वालिटी, या मात्रात्मकता के स्थान पर गुणात्मक, गुणात्मक होना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं है, इसलिए यहां पे गलत कौन सा चला जाएगा, तेईसवें के अंदर, तेईसवें के अंदर कौन सा जाएगा, फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा, रॉन्ग स्टेटमेंट, है ना। अपने को क्या देखना है यहाँ पे, गलत स्टेटमेंट देखना है, ठीक है। नेक्स्ट है चॉइस नंबर में देखें, Which element is present negligible in human body, निम्न में से कौन सा तत्व मानव में नगण्य रूप से उपस्थित होता है? बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड स्टेटमेंट है ये, और एनसीईआरटी ने जो है वो ये बिल्कुल क्लियरली बोला है कि इसके अंदर जो है वो सिलिकॉन जो है वो सिलिकॉन सबसे कम मात्रा में क्या होता है, उपस्थित होता है। ऑक्सीजन उपस्थित है, कार्बन उपस्थित है, हाइड्रोजन उपस्थित है, लेकिन जो सिलिकॉन है वो सबसे कम मात्रा में क्या होता है आपके उपस्थित होता है। तो यहाँ पे जो आंसर है वो आंसर क्या होगा, फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा चौबीसवें के अंदर, क्योंकि ये पूछा गया कि मानव में नगण्य रूप से उपस्थित होता है, तो नगण्य रूप से कौन सा उपस्थित रहेगा, यहाँ पे सिलिकॉन उपस्थित रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे पच्चीसवें के अंदर। ये बिल्कुल एक आप ये देखिएगा इंडेक्स दे रखी है बिल्कुल, और उन इंडेक्स को अच्छे से क्या करना है अपने को याद रखना है। पच्चीसवां question number, the most abundant chemical in living organism is, जीवित जीव में निम्न में से कौन सा रसायन प्रचुर मात्रा में उपस्थित होता है? तो ये अपन सब जानते हैं कि भाई सबसे ज्यादा पाए जाने वाला कौन सा होता है आपके, वाटर होता है, फिर उसके बाद में प्रोटीन है, फिर उसके बाद में न्यूक्लिक एसिड है, फिर उसके बाद में कार्बोहाइड्रेट है। तो सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला कौन सा आपके, जल हो गया। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो पच्चीसवें के अंदर क्या जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते छब्बीसवें के अंदर, इनुलिन is, inulin ठीक है, जो एक कृत्रिम प्रकार का क्या होता है, इंसुलिन की तरह कार्य करता है। ठीक है, polymer of fructose, polymer of glucose, polymer of fats, polymer of amino acid. Fructose के बहुलक होते, ग्लूकोज के बहुलक होते, वसा के बहुलक होते और एमिनो अम्ल के बहुलक होते। बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड है। और वहां पे क्लियरली मेंशन कर रखा है कि जो इनुलिन जो होता है वो इनुलिन एक बहुलक है, और वो बहुलक किसका होता है आपके, फ्रक्टोज का क्या होता है आपके, बहुलक होता है। तो इसके अंदर ऑप्शन क्या चला जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, है ना। और ये कृत्रिम रूप से जो है वो आपके बनाया जाता है। तो नेक्स्ट अपन देखते हैं सत्ताईस नंबर, सत्ताईस नंबर जो है कौन सा हो जाएगा, Which of the following class of enzyme catalyze the linking together of two compound? निम्न में से कौन सी वर्ग के एंजाइम दो यौगिकों को आपस में जोड़ने को उत्प्रेरित करता है? तो यहां पे बिल्कुल एनसीईआरटी ने जो है वो इसके बारे में क्लियरली बता रखा है कि भाई जो लाइगेज एंजाइम जो होता है और उसी का काम क्या होता है, देखो लाइज का तो तोड़ना होता है, हाइड्रोलाइज जल की उपस्थिति में, ट्रांसफरेज किसी भी समूह को क्या करना, स्थानांतरित करना, लेकिन जो लाइगेज एंजाइम है वो लाइगेज एंजाइम क्या करेगा, दो समूहों को क्या करेगा, आपस में जोड़ने का कार्य करेगा। तो लाइगेज एंजाइम है और इधर भी क्या आपके लाइगेज एंजाइम, तो यहाँ पे ऑप्शन क्या होगा, सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। क्लियर बात है यहाँ पे, तो सेकंड ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा। आगे बढ़े, अट्ठाईस नंबर, 28 नंबर। तो यहाँ पे वापस एक रिएक्शन दे रखा है और काफी इंपॉर्टेंट है। एनसीईआरटी के अंदर जितने भी एंजाइम्स की कैटेगरी दे रखी है वो अच्छे से पढ़े। और यहाँ पे कुछ एक अभिक्रिया दे रखी है और अभिक्रिया के अंदर ये पूछा गया है कि इसमें से ये कौन सी अभिक्रिया को उत्प्रेरित करता है या निम्न अभिक्रिया उत्प्रेरित होती है कौन से एंजाइम के द्वारा। तो बिल्कुल ये भी एक एनसीईआरटी का ही बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। और इसके अंदर अपन जानते हैं कि भाई यहाँ पर जो एक्स है ये वाई एक कोई कंपाउंड और ये आपस में क्या हो रहे हैं आपके, ठीक है, जुड़ गए। यहाँ पे कार्बन कार्बन क्या हो गया आपके, अलग हो गया। तो इसको संपादित कराने के लिए या इसको परफॉर्म करवाने के लिए जो एंजाइम होता है वो कौन सा होता है आपके, लाइज। अब लाइज एंजाइम क्या करेगा, ये रिमूव करेगा, ठीक है ना, और फिर इसके बाद में जो इसके जो डबल बॉन्ड है उस डबल बॉन्ड का क्या करवाएगा, निर्माण करवाएगा। उससे क्या बन जाएगा, ये एक उत्पाद बन गया और ये एक उत्पाद का क्या हो गया, निर्माण हो गया। तो यहाँ पे जो आंसर होगा 28 के अंदर, वो 28 के अंदर कौन सा हो जाएगा, लाइज एंजाइम हो जाएगा, ठीक है। थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा यहाँ पे 28 के अंदर है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं 29 के अंदर, inhibition of succinate dehydrogenase by malonate is an example of competitive inhibitor often used in. Succinic dehydrogenase का मेलोनेट द्वारा संदमन जो एक प्रतिस्पर्धी संदमक का उदाहरण है जो अक्सर संदमित करते हैं, ठीक है। Control of bacterial pathogen, control of virus pathogen, control of fungus pathogen और कंट्रोल ऑफ प्रोटिस्टा पैथोजन। तो जीवाणु रोगजनक नियंत्रण, विषाणु रोगजनक नियंत्रण, कवक रोगजनक नियंत्रण और प्रोटिस्टा रोगजनक नियंत्रण। तो यहाँ पे क्लियरली एनसीईआरटी ने बोल रखा है कि यहाँ पर ये बेसिकली यूज होता है किसके लिए, बैक्टीरिया को कंट्रोल करने के लिए या जो जीवाणु है उसको कंट्रोल करने के लिए इसका क्या किया जाता है, उपयोग किया जाता है। अब इसका तात्पर्य ये, इसका मतलब क्या होता है, देखो ये एक एंजाइम है सक्सिनेट डिहाइड्रोजनेज, जैसे सपोज ये एक एंजाइम है सक्सिनेट और ये इसकी क्या हो गई, एक्टिव साइट हो गई या सक्रिय स्थल हो गया। अब ये कह रहा है कि malonate is an example of competitive inhibitor often used in. तो सक्सीनेट जो है उसके स्थान पे जो मेलोनेट का क्या किया जा रहा है, उपयोग किया जा रहा है। और ये एक प्रकार का क्या होता है, प्रतिस्पर्धी संदमन की तरह क्या करता है, कार्य करता है। तो प्रतिस्पर्धी संदमन करेगा और ये क्या करेगा, उसकी अभिक्रिया को क्या कर देगा, रोक देगा, जिससे सक्सीनेट जो है वो आगे अभिक्रिया नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसके स्थान पे क्या ला दिया गया है। तो अब उपापचय क्रिया नहीं चलेगी, उत्पाद नहीं बनेंगे, तो धीरे धीरे वहां पे जो जीवाणु है वो सर्वाइव या जीवित नहीं रह पाएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं अपन ने इस अभिक्रिया के द्वारा जो है उस एंजाइम की जो अभिक्रिया है उस अभिक्रिया को क्या कर दिया गया है, रोक दिया गया है। तो यहाँ पे 29 के अंदर जो अपना ऑप्शन आएगा, ठीक है, वो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, और इसमें क्लियरली बोला गया है जो कॉम्पिटिटिव है, है ना, प्रतिस्पर्धी जो संदमन है वो कौन सा किस तरीके से कार्य करेगा, ठीक है। फिर उसके बाद में अगर अपन नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है, और उसमें अपन देखते हैं ये the rate of enzyme action decrease at high temperature due to, उच्च तापमान की उपस्थिति में एंजाइम क्रियाशीलता कम होती है, ठीक है, क्योंकि protein are denatured, lipid are denatured, carbohydrate are denatured, DNA are denatured. क्योंकि प्रोटीन विकृत होते हैं, लिपिड विकृत होते हैं, कार्बोहाइड्रेट विकृत होते हैं, डीएनए विकृत होते हैं। तो अपन जानते हैं कि सामान्यतः अगर अपन देखें तो जो एंजाइम जो होता है वो तृतीयक संरचना या टर्सरी स्ट्रक्चर का बना होता है प्रोटीन का, और उसके अंदर जैसे अभी अपन ने कहा कि भाई इस तरीके से एक एक्टिव साइट है और इसमें कहीं ना कहीं डाइसल्फाइड बॉन्ड भी क्या होते हैं, उपस्थित होते हैं। तो अगर आप तापमान बढ़ाओगे और एक अनुकूलित तापमान से अधिक करोगे या एक उपयुक्त तापमान से अधिक करोगे तो उसके जो डाइसल्फाइड बॉन्ड है वो क्या हो जाएंगे, टूटने लग जाएंगे, और टूटने से वो क्या हो जाएगा, विकृत हो जाएगा। और एंजाइम मुख्यतः किसके बने होते हैं, प्रोटीन के क्या होते हैं, बने होते हैं। तो यहाँ पे 30 के अंदर जो है वो ऑप्शन अपना जाएगा, वो फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which play crucial role in the catalytic activity of the enzyme. निम्न में से कौन सा एंजाइम उत्प्रेरक क्रियाशीलता हेतु निर्णायक भूमिका अदा करता है? बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड स्टेटमेंट है और एनसीईआरटी ने क्लियरली कहा है कि जो कोफैक्टर होते हैं उसमें जैसे कोएंजाइम है, प्रोस्थेटिक ग्रुप है और मेटल आयंस जो होते हैं, इन तीनों की ही क्या होती है, आवश्यकता होती है। इनमें से कहीं ना कहीं अगर कोई भी किसी की भी अगर कमी रह गई तो वो इसका सीधा प्रभाव जो है वो एंजाइम की क्रियाविधि पे जो है वो देखने को मिलेगा। तो यहां पर metal ion, prosthetic group, coenzyme तीनों ही है, इसका मतलब फोर्थ ऑप्शन है यहाँ पे, मतलब धातु आयन भी है, प्रोस्थेटिक समूह भी है, सहएंजाइम भी है। तो ऑप्शन क्या होगा, फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा, 31 के अंदर राइट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़े 32 नंबर के अंदर, अब देखिएगा 32 नंबर के अंदर The following graph represent the enzymatic activity with x axis and y axis. Identify the x and y. दिया गया ग्राफ x और y axis पे प्रदर्शित किया गया है। तो ये एनसीईआरटी का एक ग्राफ है और उसमें अगर अपन इनको लेबलिंग करें तो लेबलिंग करेंगे तो अपने सामने क्या आएगा कि इसके अंदर ये वाला जो भाग है ये तो किसको प्रदर्शित करेगा, प्रोग्रेशन ऑफ रिएक्शन, और ये वाला जो भाग है ये प्रदर्शित करेगा किसको, पोटेंशियल एनर्जी। तो इसका मतलब क्या हुआ, एक तो क्रियाधार की दर और एक है विभव ऊर्जा। मतलब क्रियाधार की दर, जैसे देखिएगा यहाँ पे ये सबस्ट्रेट है और ये सबस्ट्रेट जो है वो धीरे धीरे क्या कर रहा है, प्रोडक्ट के अंदर क्या हो रहा है, कन्वर्ट हो रहा है इस केस में।
और इस केस में भी क्या हो रहा है आपके प्रोडक्ट के अंदर क्या हो रहा है आपके कन्वर्ट हो रहा है। लेकिन यहाँ पे दोनों में डिफरेंस क्या है, दोनों में डिफरेंस ये है कि यहाँ पर एक्टिवेशन एनर्जी विदाउट एंजाइम है और यहाँ पे एक्टिवेशन एनर्जी विथ एंजाइम। तो इसने एनर्जी को कहीं ना कहीं आपकी जो खर्च होने वाली जो एनर्जी है वो कम कर दी। किसने, एंजाइम ने क्या कर दिया, कम कर दिया यहाँ पे। तो पोटेंशियल जो एनर्जी है वो काफी क्या होगी, जैसे जैसे बढ़ती जाएगी, ठीक है। तो पोटेंशियल एनर्जी जो है वो किसके लिए ज्यादा चाहिए, जहां पे एंजाइम का उपयोग नहीं हो रहा है। तो यहां पर ये तो रिप्रेजेंट करेगा किसको, क्रियाधार की दर, और Y जो है वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, विभव ऊर्जा को क्या करेगा, प्रदर्शित करेगा। तो 32 के अंदर जो अपना आंसर जाएगा वो आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। और ये एनसीईआरटी का एक ग्राफ है और बहुत ही अच्छा एक जो है वो क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिल रहा है अपने को कि भाई जो प्रोग्रेशन ऑफ रिएक्शन है, क्रियाधार की दर है, वो धीरे धीरे बढ़ती जाएगी, ठीक है ना, और विभव ऊर्जा भी इधर आपके बढ़ रही है। तो अब इसमें ग्राफ में ये बताना है अपने को कि एक केस तो ये है कि एक्टिवेशन एनर्जी विथ एंजाइम और एक केस के एक्टिवेशन एनर्जी विदाउट एंजाइम। तो इसमें एक्स तो किसको निरूपित या प्रदर्शित कर रहा है और वाई किसको निरूपित कर रहा है। तो सेकंड ऑप्शन अपना क्या होगा, राइट हो जाएगा। 33 में अगर अपन बात करें, Which of the following contain the vitamin niacin, निम्न में से विटामिन नियासिन उपस्थित होता है। देखो यहाँ पे दोनों ही है, NAD NADPH2, और ये कहीं ना कहीं चाहे आप ये बात करो जो अपन ने पढ़े NADPH2 पढ़ा है और एक क्या पढ़ा है आपके NADH2 पढ़ा है, है ना। फोटोसिंथेसिस के अंदर अपन ने पढ़ा है और रेस्पिरेशन श्वसन के अंदर अपन ने पढ़ा है, ठीक है। तो इसका अगर अपन रासायनिक संगठन देखें तो इन दोनों के अंदर अपने को क्या मिलेगा, विटामिन नियासिन जो है वो देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा अपना, फोर्थ ऑप्शन, क्योंकि इसमें फोर्थ में दे रखा है ना, फर्स्ट एंड सेकंड जो है वो दोनों ऑप्शन जो है वो 33 नंबर के अंदर दे रखे है। तो फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना, राइट हो जाएगा। Nicotinamide adenosine di, nicotinamide adenosine diphosphate हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 34 number, Which of the following cofactor is required for the proteolytic enzyme carboxypeptidase activity? निम्न में से कौन सा सहकारक प्रोटियोलाइटिक एंजाइम कार्बोक्सीपेप्टाइडेज की क्रियाशीलता के लिए आवश्यक होता है? और यहां पर अपने को टू the point याद रखना है कि यहां पे जो कार्बोक्सीपेप्टाइडेज एक एंजाइम है, उस कार्बोक्सीपेप्टाइडेज की अभिक्रिया के लिए जो अपने को चाहिए वो चाहिए क्या, जिंक चाहिए। अगर ये जो जिंक है, ये जिंक अगर इसको जो है वो प्राप्त नहीं हो रहा है या नहीं मिल रहा है, क्योंकि ये एक अपने आप में क्या है, उत्प्रेरक की तरह क्या कर रहा है, कार्य कर रहा है, मतलब एंजाइम की क्रियाविधि को क्या कर रहा है, बढ़ाने में क्या कर रहा है, सहायता कर रहा है। तो अगर जिंक मिल रहा है तभी क्या करेगा, अच्छे से कार्य कर पाएगा, अन्यथा इसकी जो क्रियाविधि है जो एक प्रोटियोलाइटिक एंजाइम की श्रेणी के अंदर आ रहा है तो वो सही तरीके से वो कार्य नहीं कर पाएगा। तो इसका मतलब 34 के अंदर अगर अपन बात करें तो 34 का जो ऑप्शन होगा वो क्या हो जाएगा, आपके फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। 35 की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 35 की बात करते हैं। Which of the following statement with respect to physical process in chemical compound? निम्न में से कौन सा कथन रासायनिक यौगिक की भौतिक प्रक्रिया के संदर्भ में है? ठीक है, अब यहां पे कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं और वो स्टेटमेंट आप देखना, और इसमें यह बोला गया है कि physical change simply refer to change in the shape without breaking the bond. Change state of matter also take place in physical change. Chemical change involve breaking of old bond and formation of new ones. और फिर लास्ट में बोला गया मोर देन वन ऑप्शन। हिंदी में देख लेते हैं, भौतिक परिवर्तन जिसमें बिना बंध के टूटे हुए यौगिक के आकार में परिवर्तन होता है, भौतिक प्रक्रिया में पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन होता है, रासायनिक अभिक्रिया में पुराने बंधों का टूटना व नए बंधों का निर्माण होना। अब देखिएगा कि यहां पे जो पूछा गया अपने से वो ये पूछा गया है कि फिजिकल प्रोसेस के रेस्पेक्ट में क्या है जो केमिकल कंपाउंड में देखने को मिलता है। क्या फिजिकल चेंज होते हैं जिनमें उसका जो है वो शेप जो है refer to change in shape without breaking the bond, भौतिक परिवर्तन जिसमें बिना बंध के टूटे हुए यौगिक के आकार में परिवर्तन होता है, बिल्कुल सही बात है। Change state of matter also take place in physical change, भौतिक प्रक्रिया में पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन होता है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। Chemical change involve breaking of old bond and formation of new ones, तो ये नहीं होता है क्योंकि ये फिजिकल प्रोसेस से रिलेटेड स्टेटमेंट पूछा गया है। हाँ, इसमें दोनों ऑप्शन होंगे तो दोनों ऑप्शन के नाम पे अपने पास में क्या है, मोर देन वन ऑप्शन, तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा आपकी, राइट हो जाएगा इसके अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं अपन 36 नंबर के अंदर। अब देखिएगा, which diagram represent of phospholipid, निम्न में से कौन सा चित्रात्मक प्रदर्शन फॉस्फोलिपिड लेसिथिन को प्रदर्शित करता है? बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड है और एनसीईआरटी के अंदर क्लियरली यहाँ पे जो डायग्राम मेंशन कर रखा है वो मेंशन कर रखा है कौन सा, सेकंड ऑप्शन। ये नहीं है डायग्राम, ठीक है ना, और ये भी नहीं है डायग्राम, और ये भी डायग्राम जो है वो नहीं होगा इसके अंदर, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ये फॉस्फोलिपिड या लेसिथिन का होगा, ये ग्लाइसेरोल का जो है वो एक डायग्राम हो गया, और इसके अंदर ये जो है वो ट्राई ग्लाइसेरल्डिहाइड हो गया, और इसके अंदर ये जो डायग्राम है वो किसका हो गया, कोलेस्ट्रॉल का हो गया, फोर्थ ऑप्शन है ना, कोलेस्ट्रॉल का डायग्राम दे रखा है। तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन अपना क्या होगा, इसके रेस्पेक्ट में, फॉस्फोलिपिड के रेस्पेक्ट में क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन आ गया। आगे बढ़े फिर सैंतीस नंबर के अंदर ठीक है, Which one of the following is the diagrammatic representation of a nucleotide? निम्न में से कौन सा चित्रात्मक प्रदर्शन न्यूक्लियोटाइड को प्रदर्शित करता है? अब इन्हीं में से अपने को पहचानना है कि न्यूक्लियोटाइड कौन सा है। देखो यहाँ पे न्यूक्लियोटाइड की बात करें तो अपने सामने केवल एक ही जो है वो पॉइंट होना चाहिए कि न्यूक्लियोटाइड का मतलब क्या होता है। न्यूक्लियोटाइड का मतलब होता है न्यूक्लियोसाइड प्लस क्या रहेगा, फॉस्फेट। क्या रहेगा, न्यूक्लियोसाइड प्लस फॉस्फेट। अगर ये दोनों देखने को मिल रहे हैं और न्यूक्लियोसाइड में क्या आएगा, पेंटोज शर्करा और नाइट्रोजन बेस, पेंटोज शुगर और नाइट्रोजन बेस। तो अब यहां पे देखिएगा आप इसमें से कौन सा हो सकता है। देखो ये एक क्या देखने को मिलेगा, न्यूक्लियोसाइड है ये। ये जो है वो आपके क्या हो जाएगा, एक नाइट्रोजन बेस है। ये जो है ये भी एक क्या है आपके न्यूक्लियोसाइड हो गया। बट इसके अंदर देखो फॉस्फेट भी है, न्यूक्लियोसाइड भी है, ठीक है, और यहां पे जो है वो नाइट्रोजन क्षार भी है। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये तो क्या हो गया न्यूक्लियोसाइड और इसके साथ में फॉस्फेट जुड़ा हुआ है। तो जो आंसर जाएगा 37 के अंदर जो आंसर होगा वो आंसर कौन सा हो जाएगा आपके, फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा आपके, राइट हो जाएगा। तो फोर्थ ऑप्शन क्या होगा इसके अंदर, राइट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़े फिर 38 के अंदर, one turn of the helix in a B form DNA is approximately, B DNA का एक घुमाव लगभग होता है। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ डाटा दे रखे हैं, 0.34 नैनोमीटर, 3.4 नैनोमीटर, ठीक है, 2 नैनोमीटर, 20 नैनोमीटर, इतना दे रखा है। तो अब इसमें से ये देखना है कि प्रति घुमाव, एक घुमाव के अंदर जो है वो लगभग जो है वो कितने जो है वो अपने को देखने को मिलेंगे। अगर देखो यहाँ पे दो यूनिट है, अगर ये होता एंगस्ट्रॉम तो सही था, और अगर ये है तब भी सही है, नैनोमीटर है, क्योंकि एक जो घुमाव होता है ये, ये जो घुमाव होता है इसके अंदर इसकी जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस कितनी होगी, तो यहाँ पर अब एंगस्ट्रॉम में तो दे नहीं रखा है, तो यहाँ पे किस रूप में दे रखा है, नैनोमीटर में दे रखा है। तो अपने पास में ऑप्शन क्या होगा, सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, 38 के अंदर राइट हो जाएगा। ठीक है, ठीक है बच्चों, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 39 number question, identify the ribose sugar diagram. निम्न चित्र में राइबोज शर्करा की पहचान कीजिए। अब ये जो डायग्राम है वो बिल्कुल एनसीईआरटी के अंदर दे रखे हैं और इसी के बेसिस पे अपने को जो है वो इनके अंदर पहचान करनी है। तो यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है वही जो है वो राइबो शुगर से संबंधित है। ये जो डायग्राम है ये हेक्सोज शुगर है, छह कार्बन है, यहाँ पर कितने वन टू थ्री फोर और फाइव कार्बन है, जबकि यहाँ पे कितने वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स कार्बन हो गए। जबकि ये पामेटिक जो एसिड है उसका फॉर्मूला है और ये जो स्ट्रक्चर है वो नाइट्रोजन बेस का क्या है, फॉर्मूला है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन अपना जाएगा वो ऑप्शन होगा फर्स्ट नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। Okay, next question, exoskeleton of arthropods made up by chitin which is. Arthropoda में बाह्य कंकाल काइटिन का बना होता है जो है, ठीक है, मतलब आर्थ्रोपोडा के अंदर जो एक्सोस्केलेटन बना है, जो बाह्य कंकाल बना है, वो किसका बना है, रासायनिक संगठन या केमिकल कंपोजिशन देखिए, एक complex polysaccharide, a polymer of fatty acid, a polymer of amino acid, a polymer of nucleotide. जटिल पॉलीसेकेराइड का है, वशीय अम्ल का बहुलक, एमिनो अम्ल के बहुलक या न्यूक्लियोटाइड के बहुलक। तो एनसीईआरटी के अंदर क्लियरली मेंशन कर रखा है कि जो काइटिन जो होता है वो होता है एक पॉलीसेकेराइड होता है, और किस प्रकार का होता है, एक कॉम्प्लेक्स पॉलीसेकेराइड होता है, जटिल पॉलीसेकेराइड होता है। तो इसलिए इसका जो ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा आपकी, फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा आपके, राइट हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो ऑप्शन जाएगा वो ऑप्शन कौन सा रहेगा आपके, चालीस नंबर के अंदर फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। ठीक है बात। Identify the left end of the glycogen chain. Glycogen श्रृंखला में बायां सिरा होता है। चार ऑप्शन अपने पास में, reducing end, non reducing end, अपचायक छोर, अन अपचायक छोर। ठीक है, N terminal end, P terminal end, N अंतिम छोर और पी अंतिम छोर। तो यहाँ पे दो पॉइंट हो गए यहाँ पे, एक तो इसका जो जो चेन है इसका अगर अपन राइट की बात करें तो ये तो कैसा होता है, रिड्यूसिंग होता है, जिसमें अभिक्रिया संभव होती है या ऑक्सीडेशन वगैरह क्या होता है, संभव होता है। बट जो इसका लेफ्ट एंड होता है वो कैसा होता है आपके, नॉन रिड्यूसिंग। कैसा देखने को मिलेगा, नॉन रिड्यूसिंग एंड देखने को मिलेगा। बिल्कुल एनसीईआरटी के अंदर एक स्टेटमेंट दे रखा है और उसमें क्लियरली बोल रखा है कि जो ग्लाइकोजन चेन जो होता है उसका जो लेफ्ट एंड होता है, है ना, जो बायां सिरा जो होता है वो कैसा होता है आपके, नॉन रिड्यूसिंग। तो इसका मतलब यहाँ पे जो 41 है उसके अंदर जो ऑप्शन है वो क्या होगा आपके, सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा इसके अंदर। ठीक है, फिर उसके बाद में नेक्स्ट अगर अपन देखें यहाँ पे 42 के अंदर अपन देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बोला गया zwitter ion is show by, zwitter ion का प्रदर्शन है। अब इसमें से अपने पास में जो है वो विकल्प कुछ दे रखे हैं यहाँ पर, और इसमें अगर अपन डायग्राम में देखें तो अपन आसानी से पहचान सकते हैं कि इनमें से ज्विटर आयन, ज्विटर आयन का मतलब क्या होता है कि जिसमें दोनों आवेश उपस्थित है, धनात्मक आवेश भी उपस्थित है और ऋणात्मक आवेश भी क्या होता है, उपस्थित होता है। इसमें केवल धनात्मक आयन उपस्थित है, इसमें ऋणात्मक आयन उपस्थित है, बट इसमें दोनों ही आयन क्या होते हैं, उपस्थित होते हैं। इसलिए यहाँ पे जो ऑप्शन होगा वो क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। किसके संदर्भ में, ज्विटर आयन के संदर्भ में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास में है 43 number, amino acid, sugar, carotenoid, morphine, cellulose. Amino अम्ल, शर्करा, कैरोटिनॉइड, मॉर्फिन, सेलुलोज। अब ये पूछा गया है कि इनमें से कौन सा जो है वो प्राइमरी मेटाबोलाइट्स या प्राथमिक उपापचय से संबंधित है। तो यहां पर याद रखें जो इंडेक्स है जो स्टार्टिंग में दे रखी है उसमें कैरोटिनॉइड्स, मॉर्फिन और सेलुलोज जो है उसको सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स में सम्मिलित किया गया है, जबकि जो एमिनो अम्ल है, जो शर्करा जो है, जो पादपों के द्वारा कहीं ना कहीं जैसे शर्करा बनाई जा रही है और उसी के द्वारा क्या की जा रही है, उपयोग भी की जा रही है, तो वो किससे संबंधित होती है, प्राथमिक उपापचय से क्या होती है, संबंधित होती है। तो इसलिए यहाँ पे जो आंसर होगा वो आंसर कौन सा हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। मतलब यहाँ पे दो सही है, एक तो एमाइनो एसिड है और एक कौन सा होता है आपके शुगर है, एमिनो अम्ल है और कौन सा आपके शर्करा हो गया। तो सेकंड मतलब दो है, इसका मतलब ऑप्शन में यहाँ पे सेकंड किसमें दे रखा है, मतलब दो किसमें दे रखे हैं, थर्ड ऑप्शन में दे रखी है। तो 43 का क्या चला जाएगा, 43 का जो है वो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपके, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। 43 का हो गया, थर्ड ऑप्शन हो गया। अब अपन बात करते हैं नेक्स्ट की, 44 नंबर की, 44 की। How many types of amino acid present in protein? Protein में कितने प्रकार के एमिनो अम्ल उपस्थित होते हैं? तो प्रोटीन के अंदर जो पाए जाते हैं, है ना, प्रोटीन के अंदर जो पाए जाते हैं एमिनो अम्ल वो कितने होते हैं, 20 प्रकार के होते हैं। कितने होते हैं, 20 प्रकार के होते हैं। तो ये अपने को पता है, जिसमें से 10 तो क्या होते हैं, एसेंशियल होते हैं, अनिवार्य होते हैं, और 10 क्या होते हैं आपके, नॉन एसेंशियल होते हैं। तो ये सारे ऑप्शन अगर अपन देखें इसके रेस्पेक्ट में तो अपना ऑप्शन क्या होगा, फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो 44 के अंदर क्या आ जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं 45 के अंदर।
अब यहाँ पे दे रखा है, कुछ डायग्राम दे रखे हैं और ग्लाइसिन एमाइनो एसिड स्ट्रक्चर से संबंधित पूछा गया है। ग्लाइसिन एमाइनो एसिड स्ट्रक्चर से क्या किया गया है, संबंधित क्वेश्चन पूछा गया है। और इसमें यह पूछा गया है कि ग्लाइसिन का कौन सा स्ट्रक्चर है। तो ग्लाइसिन में आप याद रखें, जैसे एनसीईआरटी में डायग्राम भी दे रखा है, ग्लाइसिन का जो स्ट्रक्चर होगा वो ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर कौन सा हो जाएगा, ये वाला जो स्ट्रक्चर है वो देखने को मिलेगा किसके अंदर, ग्लाइसिन के अंदर। जबकि ये होगा एलानिन का, और ये जो डायग्राम है ये डायग्राम हो जाएगा सेरीन का। तो ये तो कौन सा हो गया, एलेनिन, एलेनिन का डायग्राम हो जाएगा, और ये किसका डायग्राम हो जाएगा, सेरीन का क्या हो जाएगा, डायग्राम हो जाएगा। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है वो किसको जाएगा, ग्लाइसिन को जाएगा। तो ये पूछा गया ग्लाइसिन एमिनो अम्ल का जो संरचना है वो कौन सा है, तो फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो 45 के अंदर जो आंसर जाएगा वो क्या होगा, फर्स्ट ऑप्शन राइट है। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं 46 नंबर के अंदर, एक ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड कनेक्ट, ग्लाइकोसाइडिक बंध जोड़ता है। देखो ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड अपन जानते हैं कि जो ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड होता है वो किसके बीच में होता है, वो कार्बोहाइड्रेट के बीच में होता है, या जो मोनोसेक्राइड्स जो यूनिट्स जो होती है, है ना, एकल जो शर्करा जो इकाई होती है वो आपस में क्या होती है, जुड़ती है, और उसके लिए क्या चाहिए, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड चाहिए। एमिनो अम्ल को जोड़ने के लिए क्या चाहिए, पेप्टाइड बॉन्ड चाहिए। फैटी एसिड को जोड़ने के लिए क्या चाहिए, एस्टर बॉन्ड चाहिए। फैटी एसिड ग्लाइसरॉल को जोड़ने के लिए जो है वो आपके वो भी क्या चाहिए, आपके एस्टर बॉन्ड जो है वो रिक्वायरमेंट होता है। तो यहाँ पर दो मोनोसेक्राइड यूनिट को आपस में जोड़ने के लिए जो बॉन्ड की आवश्यकता होती है वो बॉन्ड कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन, मतलब दो मोनोसेक्राइड को आपस में जोड़ने का कार्य करता है। तो 46 नंबर में कौन सा आएगा, फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है, 47 की बात करते हैं, Identify the A and B protein structure, protein संरचना ए तथा बी की पहचान कीजिए। तो यहां पर ए और बी दे रखा है और उसमें ये पूछा गया कि ए और बी कौन सा है। ठीक है, तो यहाँ पे ए जो है वो किसको प्रदर्शित करेगा, सेकेंडरी स्ट्रक्चर एनसीईआरटी का डायग्राम है, और बी जो है वो किसको प्रदर्शित करेगा, टर्सरी स्ट्रक्चर। तो यहाँ पर सेकेंडरी स्ट्रक्चर है और ये टर्सरी स्ट्रक्चर है, और इधर क्या है, द्वितीयक और तृतीयक संरचना हो गई। तो यहाँ पे अपना जो आंसर जाएगा वो आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा इसमें। 47 का क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा इसमें। ठीक है, आगे बढ़े, Monoterpenes, codeine, vinblastine, gum, cellulose. Monoterpenes, codeine, vinblastine, गोंद, सेलुलोज निम्न में से कितने द्वितीयक उपापचय से संबंधित है? तो यहां पे आप याद रखें कि ये जितने भी एग्जाम्पल्स हैं, है ना, मोनोटर्पीन्स हैं, चाहे वो आपके क्या हैं, कोडीन है, विनब्लास्टीन है, गम है, सेलुलोज है, ये सारे के सारे जो हैं वो किससे संबंधित हैं? सेकेंडरी मेटाबोलाइट से संबंधित होते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे पांचों ही जो एग्जांपल्स हैं वो किससे संबंधित है? सेकेंडरी मेटाबोलाइट से संबंधित है। तो इसलिए यहाँ पे जो आंसर होगा वो क्या होगा? फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। तो यहाँ पे आंसर क्या जाएगा? पांचों के पांचों क्या होंगे यहाँ पे? राइट होंगे, है ना। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा? फोर्थ ऑप्शन राइट है, ठीक है। आगे बढ़े फिर, एनसीईआरटी का डाटा है ये, इसलिए ठीक है, याद रखना है। GLUT four enable glucose transport into cell which made up by, GLUT four glucose का कोशिका में परिवहन करवाता है, बना होता है। तो याद रखें, जैसे ये सेल मेम्ब्रेन है, कोशिका झिल्ली है, इस कोशिका झिल्ली पे प्रोटीन द्वारा निर्मित क्या होते हैं? कुछ वाहक प्रोटीन होते हैं इस तरीके से, और उन्हीं में से एक कौन सा होता है? ग्लूट फोर। ये ग्लूट फोर क्या करेगा? जो भी ग्लूकोज है जो बाहर की तरफ है, कोशिका के बाहर की तरफ जो ग्लूकोज उपस्थित है, उस ग्लूकोज मॉलिक्यूल को अंदर लेने में, कोशिका द्रव्य की तरफ लेने में सहायता करेगा। और ये सामान्यतः किसका बना होता है? प्रोटीन के द्वारा क्या होता है? निर्मित होता है। न ये कार्बोहाइड्रेट का बना होता है, न लिपिड का बना होता है, न न्यूक्लिक एसिड का बना होता है। तो किसका बना होता है? प्रोटीन का बना होता है। इसलिए यहाँ पे जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सेकंड के अंदर जो ऑप्शन जाएगा वो ऑप्शन कौन सा चला जाएगा? 49 नंबर क्वेश्चन के अंदर सेकंड ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़े फिर 50 के अंदर, Which substance fight against infectious agent, निम्न में से कौन सा पदार्थ संक्रमणकर्ता के प्रति लड़ता है? तो अपन जानते हैं अपनी बॉडी के अंदर इम्यूनिटी होता है, प्रतिरक्षी तंत्र होता है, इम्यून सिस्टम होता है। ये इम्यून सिस्टम जो है वो किससे लड़ता है? एंटीजन से लड़ता है, है ना। और एंटीजन से लड़ने के लिए क्या चाहिए? यहाँ पे एंटीबॉडी चाहिए। और ये एंटीबॉडी जो है वो सामान्यतः प्रोटीन के द्वारा ही क्या होता है? निर्मित होता है। तो इसलिए यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन क्या होगा? राइट हो जाएगा। बिल्कुल एक सिंपल क्वेश्चन है, एक कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है, और एक बिल्कुल आप ये मान के चलिएगा एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं, तो 50 के अंदर क्या आ जाएगा? फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। इक्यावनवे की बात करते हैं अपन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 51 number question, the correct sequence of cell cycle is, कोशिका चक्र का सही क्रम है। देखो कोशिका चक्र का सही क्रम जो है वो अगर अपन देखें तो एनसीईआरटी के अंदर जो क्लियरली मेंशन कर रखा है वो है G one S G two M, तो फर्स्ट ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा। इसमें देखिए तो ये ऑप्शन सीक्वेंस नहीं होगा, क्योंकि सबसे पहले जी वन फेज आएगा, फिर उसके बाद में एस फेज आएगा, फिर जी टू फेज आएगा और फिर आपके एम फेज आएगा, क्योंकि ये जो तीनों फेज है वो इंटरफेज से संबंधित है। ठीक है, ये फेज नहीं होगा, ये फेज भी नहीं होगा इसके अंदर, और ये फेज भी इसके अंदर नहीं होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन 51 के अंदर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो अपना आंसर क्या जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं फिर 52 का, which phase of cell cycle show DNA synthesis, कोशिका चक्र की कौन सी अवस्था में डीएनए संश्लेषण होता है, तो ये भी अपने को पता है कौन सी अवस्था में होगा, एस फेज के अंदर ही देखने को मिलेगा। कौन सी अवस्था में, एस फेज के अंदर ही जो डीएनए जो होता है वो डीएनए की संख्या क्या हो जाती है आपके, डबल हो जाती है, है ना। एक से दो डीएनए मॉलिक्यूल का क्या हो जाता है आपके निर्माण हो जाता है। तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा इसके अंदर। तिरपन की बात करें, which is the longest phase of cell cycle, कोशिका चक्र में सबसे लंबी प्रावस्था होती है। तो यहाँ पे याद रखें एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है और एनसीईआरटी ने क्लियरली बोल रखा है कि कोशिका चक्र या सेल साइकिल के अंदर 95% से भी ज्यादा टाइम जो है वो किसके अंदर देखने को मिलता है, इंटरफेज के अंदर देखने को मिलता है या अंतरा अवस्था के अंदर देखने को मिलता है, जिसमें जी वन भी होता है, एस भी होता है, जी टू भी होता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो आंसर होगा 53 के अंदर, वो 53 के अंदर कौन सा होगा, थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा आपके, राइट हो जाएगा। ठीक है, एम फेज नहीं होगा, युग्मपट नहीं होगा, एस प्रावस्था भी नहीं होगी, तो आंसर क्या हो जाएगा, इंटरफेज हो जाएगा इसमें। फिर 54 की बात करें, in G two phase of cell cycle, कोशिका चक्र की जी टू प्रावस्था में होता है। ठीक है, क्या क्या देखने को मिलता है देखो, centriole are duplicate, protein are synthesize, DNA are synthesize, more than one option, Tarak केंद्र का द्विगुणन, प्रोटीन का संश्लेषण, डीएनए का संश्लेषण, एक से अधिक विकल्प। तो यहां पर सेंट्रियोल जो है वो सेंट्रियोल डुप्लीकेट नहीं होगा, प्रोटीन आर सिंथेसाइज, ठीक है, डीएनए आर सिंथेसाइज तो ये भी नहीं है और ये भी नहीं है, क्योंकि जो सेंट्रियोल है वो सेंट्रियोल कहीं ना कहीं एस फेज के अंदर क्या होता है आपके डुप्लीकेट हो जाता है। बिल्कुल एनसीईआरटी एक स्टेटमेंट देती है कि भाई जो एस फेज के अंदर जो है वो आपके क्या हो जाता है, सेंट्रियोल का क्या हो जाता है, डुप्लीकेशन हो जाता है, या तारक केंद्र का क्या हो जाता है, डुप्लीकेशन हो जाता है। डीएनए संश्लेषण एस फेज में होता है, पर जो प्रोटीन होता है वो प्रोटीन और इस विशेषकर कौन सा प्रोटीन? ट्यूबुलिन प्रोटीन, जो आगे चल करके समसूत्री विभाजन हो चाहे वो अर्धसूत्री विभाजन हो, उसमें तर्कु तंतुओं का क्या करता है निर्माण। जैसे ये गुणसूत्र है और इसके अंदर इस तरीके से काइनेटोकोर है, तो यहाँ पर जो तर्कु तंतु बनते हैं उन तर्कु तंतुओं के निर्माण के लिए कौन सा प्रोटीन होता है? ट्यूबुलिन प्रोटीन होता है, जो जी टू प्रावस्था में मुख्यतः जो है वो बनता है। एस फेज के अंदर हिस्टोन प्रोटीन का क्या होता है आपके निर्माण होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे जी टू के संदर्भ में पूछा गया तो सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा बच्चों? राइट हो जाएगा। फिर आगे बढ़ते हैं पचपन के अंदर, 55 के अंदर, और cell cycle event are control by, कोशिका चक्र की घटनाएं नियंत्रित होती है आनुवांशिकी रूप से, मेटाबॉलिक रूप से, साइटोप्लाज्मिक रूप से या राइबोसोम के द्वारा। आनुवांशिक रूप से होता है, उपापचय द्वारा होता है, कोशिका द्रव्य होता है या राइबोसोम के द्वारा नियंत्रित होता है। तो यहाँ पर ये एनसीईआरटी कह रहा है कि भाई जो सेल साइकिल की जितने भी प्रावस्थाएं हैं, अगर कोई भी कोशिका अगर इंटरफेज में जा रही है या अंतरावस्था में जा रही है, इस तरीके से एक सेल साइकिल की बात करें तो इसमें अधिकतम समय किसके अंदर है? जीवन के अंदर, फिर उसके बाद में एस, फिर उसके बाद में जी टू, और ये सारा समय किसका है? एम फेज का हो गया। और एम फेज में भी आपके क्या होता है? प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, और फिर क्या होता है? साइटोकाइनेसिस होता है। तो ये जितना भी अभिक्रिया जो होती है वो किसके द्वारा नियंत्रित होती है? प्रोटीन के द्वारा। अब प्रोटीन किससे बनता है? डीएनए से बनता है। और डीएनए किसका भाग है? आनुवांशिकी का क्या हो गया? भाग हो गया। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन जो होगा ना वो है भाई ये आनुवांशिक रूप से या जेनेटिकली जो है वो आपकी क्या की जाती है? नियंत्रित की जाती है कि भाई कोश का विभाजन आगे होना है कि नहीं होना है। तो फर्स्ट ऑप्शन क्या होगा इसके अंदर? राइट हो जाएगा पचपन नंबर के अंदर। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। Spindle fibres attach on to, तर्कु तंतु जुड़ते हैं। जैसे अभी बताया आपको कि तर्कु तंतु जो है वो किस पे जुड़ेंगे, जैसे ये गुणसूत्र है, क्रोमोसोम है, और यहाँ पे क्या पाया जा रहा है? काइनेटोकोर, और यहाँ पे क्या होगा? स्पिंडल फाइबर्स हो जाएंगे। तो ये स्पिंडल फाइबर्स किसके द्वारा जुड़े रहेंगे, किसके साथ जुड़े रहेंगे? काइनेटोकोर। सेंट्रोसोम के साथ में डायरेक्टली नहीं जुड़े होते, टीलोमर के साथ में भी नहीं जुड़े हैं। Centrosome of the chromosome, sorry centromere है यहाँ पे, सेंट्रोमियर के साथ में भी नहीं, सेंट्रोसोम के साथ में भी नहीं होते। किसके साथ में जुड़े रहते हैं? काइनेटोकोर ऑफ द क्रोमोसोम जो होते हैं, या गुणसूत्र के काइनेटोकोर से जुड़े रहते हैं, गुणसूत्र के मध्य बिंदु से नहीं होते, गुणसूत्र के अंतिम छोर से भी नहीं होते, और गुणसूत्र के तारक काय से भी नहीं होते सेंट्रोसोम। क्योंकि सेंट्रोसोम जो होता है वो गुणसूत्र पे थोड़ा ना पाया जाता है, वो तो ध्रुवों की तरफ पाया जाता है। भाई जैसे ये सेल है तो यहाँ पे तो क्या होगा आपके सेंट्रोसोम, और यहीं पे क्या होगा सेंट्रोसोम, तो यहीं से क्या तो निकल रही है आपकी तर्कु तंतु क्या हो रही है, उत्पन्न हो रही है, है ना। तो फर्स्ट ऑप्शन क्या होगा छप्पन के अंदर क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा इसके अंदर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं सत्तावन नंबर में। Which is best phase for the study of chromosome? निम्न में से कौन सी अवस्था गुणसूत्र अध्ययन के लिए श्रेष्ठ होती है? पूर्वावस्था, प्रोफेज, मेटाफेज, मध्यावस्था, प्रोफेज फर्स्ट, टीलोफेज। तो अगर अपन ये बात करें कि जैसे ये कोशिका है और इस कोशिका के अंदर ये केंद्रक हो गया, तो इस केंद्रक के अंदर अगर अपन देखें तो पूर्णतः गुणसूत्र बनते हैं या संघनित हो जाते हैं। कौन सी अवस्था के अंदर? मेटाफेज के अंदर। तो वो एक सबसे अच्छी, एक अच्छी फेज मानी जाती है मॉर्फोलॉजिकली या आकारिक रूप से, जिसमें अपन सुस्पष्ट तरीके से या क्लियरली जो है माइक्रोस्कोप या सूक्ष्मदर्शी की सहायता से अपन किसी भी कोशिका के अंदर गुणसूत्रों का क्या कर सकते हैं, अध्ययन कर सकते हैं। तो निम्न में से कौन सी अवस्था गुणसूत्र अध्ययन के लिए क्या होती है, श्रेष्ठ होती है? तो सत्तावनवे के अंदर क्या हो जाएगा आपके, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा, मतलब मेटाफेज या मध्यावस्था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अट्ठावन नंबर के अंदर। एस्टर अराइज फ्रॉम, तारक का निर्माण होता है सेंट्रोसोम, साइटोप्लाज्म, क्रोमेटिड, सेंट्रोमियर। तारक काय, कोशिका द्रव्य, क्रोमेटिड या गुणसूत्र बिंदु किसके द्वारा जो है वो बनते हैं? तो अभी जैसे सेंट्रोसोम है, इस सेंट्रोसोम के अंदर ये पाए जा रहे हैं सेंट्रियोल। ठीक है, तो यहां से क्या होते हैं, एस्टर या तारक का क्या होता है, निर्माण होता है। तो यहां से बनेंगे ये और फिर आगे चल करके ये तर्कु तंतु का क्या करेंगे, निर्माण। और यही जो है गुणसूत्र पे तस्त्री नुमा डिस्क लाइक स्ट्रक्चर जो पाई जा रही है, जिसका नाम क्या काइनेटोकोर एक प्रोटीन है, उसके साथ में क्या होंगे, ये जुड़े हुए रहेंगे। तो 58 का जो आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, सेंट्रोसोम। क्या आंसर हो जाएगा, सेंट्रोसोम आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं 59, How many stage can consider nuclear division of mitosis? निम्न में से कितनी अवस्थाएं समसूत्री विभाजन के केंद्रीय विभाजन में सम्मिलित की जाती है? समसूत्री विभाजन मतलब न्यूक्लियर डिवीजन का मतलब क्या हुआ, केरियो केरियो काइनेसिस। क्या मतलब होगा, केरियोकाइनेसिस। और केरियोकाइनेसिस में अपन जानते हैं चार आती है, कौन कौन सी, प्रोफेज, मेटाफेज, ठीक है, एनाफेज और लास्ट में कौन सी आती है, टीलोफेज। ये चार होती है कैरियोकाइनेसिस के अंदर। तो यहाँ पे ऑप्शन के अंदर देखो क्या दे रखा है इसके अंदर, यहाँ पे पूछा है क्या है, कितनी होती है, तो चार होती है इसके अंदर। प्रोफेज होता है पूर्वावस्था, मेटाफेज मध्यावस्था, एनाफेज पश्चावस्था, टीलोफेज अंत्यावस्था। ठीक है, तो ऑप्शन क्या चला जाएगा, सेकंड ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा। तो अभी तक अपन ने देखो जितने भी क्वेश्चन किए ये आप अच्छे से समझ लेना, सारे एनसीईआरटी बेस्ड फ्रेम किए गए, ठीक है, और आपको भी अच्छे से पता होगा अगर आपने अच्छे से एनसीईआरटी रीड कर रखा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 60 number, consider the following statement, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। अब चार स्टेटमेंट दे रखे हैं और अपने से पूछा गया एनाफेज से संबंधित या पश्चावस्था के अंदर। Centromere split, chromatid separate, chromatid move to opposite pole, nucleolus, Golgi complex and ER reform, chromosome cluster at opposite spindle pole. गुणसूत्र बिंदु विखंडित होते हैं और अर्ध गुणसूत्र अलग होने लगते हैं, अर्ध गुणसूत्र विपरीत ध्रुवों की ओर जाने लगते हैं और केंद्रिका गोल्जी काय व अंतर्द्रव्य जालिका का पुनर्निर्माण हो जाता है और गुणसूत्र विपरीत ध्रुवों पर एकत्रित हो जाते हैं। तो इनमें से ये पहचानना है कि जो पश्च अवस्था है उससे संबंधित कौन कौन से हैं। तो यहाँ पे अगर अपन कहें जैसे ये कोशिका हो गई और इसके अंदर ये गुणसूत्र है या क्रोमोसोम हो गया, और यहाँ पे इस तरीके से संरचना दिखाई देती है अपने को। तो ये देखो पहला ऑप्शन है सेंट्रोमियर स्प्लिट, बिल्कुल सही है, सेंट्रोमियर स्प्लिट हो जाता है और क्रोमेटिड सेपरेट हो जाते हैं, बिल्कुल सही है। Chromatid move to opposite pole, opposite pole की तरफ, जैसे इसमें अलग अलग शेप होती है, V shape, L shape, J shape, I shape होती है। Nucleus Golgi complex ER reform, ये इसका कैरेक्टर नहीं है, ये टीलोफेज का, इसके बाद में जो फेज आती है उसका है, अंत्यावस्था का है। और ऐसे chromosome cluster at opposite spindle pole, ये भी कैरेक्टर किसका है, टीलोफेज का होता है। तो यहाँ पे दो ऑप्शन जो है ए और बी, वो तो एनाफेज से संबंधित है और ये जो है वो टीलोफेज है। बट अपने से पूछा एनाफेज के बारे में गए, पश्चावस्था के बारे में गए, तो अपन दो को क्या करेंगे यहाँ पे सही करेंगे, और दो जो ऑप्शन दे रखा है वो कौन सा ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन हो गया। ठीक है, आगे बढ़े फिर इकसठ number, the furrow gradually deepens and ultimately join in the centre dividing the cell cytoplasm into two hair, the cell is. खांचों के लगातार गहरा होने व अंत में केंद्रक केंद्र में आपस में मिलने से कोशिका का कोशिका द्रव्य दो भागों में बढ़ जाता है। ये कौन सी कोशिका से संबंधित है, the cell is, है ना। तो यहाँ पे अपन जानते हैं कि जैसे ये कोशिका है और इस कोशिका के अंदर कोशिका भित्ति नहीं पाई जा रही, तो कौन सी हुई, जंतु कोशिका, एनिमल सेल। अब इनमें क्या होगा, यहाँ पर इस तरीके से खांच का क्या होगा, निर्माण होगा, और इधर भी क्या होगा, खांच का निर्माण होगा, और ये खांच धीरे धीरे क्या होगी, बढ़ती जाएगी, और इस तरीके से क्या होगा, एक कोशिका से दो कोशिकाओं का क्या हो जाएगा, निर्माण हो जाएगा, या टू डॉटर सेल का क्या हो जाएगा, फॉर्मेशन हो जाएगा। तो ये खांच जो है वो परिधि से किधर जाती है, सेंटर की तरफ जाती है, तो इसको अपन क्या बोल सकते हैं, सेंट्रीपिटल या अभिकेंद्रिकीय बोल सकते हैं। तो ये जो है वो सामान्यतः किससे संबंधित है, एनिमल सेल से क्या होता है, संबंधित होता है। तो 61 का जो आंसर होगा वो आंसर क्या चला जाएगा, सेकंड ऑप्शन, है ना, क्योंकि यहाँ पे क्लियरली देखो बोला गया है डीपली, है ना, और सेंटर डिवाइडिंग साइटोप्लाज्म, तो ये इस तरीके से होगा, ठीक है। तो 61 का क्या होगा, एनिमल सेल, ठीक है। 62 की बात करते हैं अपन। Which of the following statement is true, निम्न में से कौन सा कथन सही है? Cell plate represent the middle lamella between the wall of two adjoint cells. दूसरा ऑप्शन क्या है, at the time of cytokinesis organelle like mitochondria and plastid get distribute between the daughter cell. In telophase chromosome identity is lost as discrete element. कोशिका पट्टिका दो सन्निकट कोशिकाओं की भित्तियों के बीच मध्य पट्टिका को दर्शाता है। कोशिका द्रव्य विभाजन के समय कोशिका अंगक जैसे सूत्रकणिका व प्लास्टिड का दो संतति कोशिकाओं में वितरण हो जाता है। तीसरा, अगर अपन बात करें अंत्यावस्था में गुणसूत्र की पृथक पहचान समाप्त हो जाती है। और चौथा ये कहा गया उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे जो समझने वाली बात यह है कि इनमें से अपने को वो देखना है कौन सा सही है। तो बिल्कुल फर्स्ट ऑप्शन सही है कि मध्य पट्टिका का क्या होता है या मिडिल लेमिला का क्या होता है, निर्माण होता है। दूसरा क्या है, यहाँ पर जो है वो ऑर्गेनेल जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट है, वो क्या हो जाते हैं आपकी डिवाइड होकर के क्या हो जाते हैं, दो कोशिकाओं में स्थानांतरित हो जाते हैं। टीलोफेज क्रोमोसोम आइडेंटिटी, तो टीलोफेज के अंदर आते आते वापस से जो क्रोमोसोम होता है, जो गुणसूत्र होता है, वो धागेनुमा संरचना में या थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर में क्या हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है। तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा। मतलब इसमें लगभग सारे उपरोक्त क्या हो जाए, सारे के सारे जो है 62 के अंदर क्या होंगे, सही होंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं 63 के अंदर, Which of the following stage show completions of mitosis, निम्न में से कौन सी अवस्था समसूत्री के पूर्ण होने को प्रदर्शित करती है? साइटोकाइनेसिस ही करेगा, कैरियोकाइनेसिस नहीं करेगा, इंटर भी नहीं करेगा, इंटरकाइनेसिस और टीलोफेज भी नहीं करेगा। तो कोशिका द्रव्य विभाजन ही पूर्ण रूप से प्रदर्शित करती है। तो इसका ऑप्शन क्या जाएगा, जिसे अपन ये बोल सकते हैं कि भाई कैरियोकाइनेसिस में तो क्या होता है, एक कोशिका के अंदर दो द्विकेंद्रिक अवस्था देखने को मिल सकती है, लेकिन साइटोकाइनेसिस में पूर्ण अपन ये कह सकते हैं कि एक कोशिका से जो है वो दो कोशिकाओं का क्या हो गया, निर्माण हो गया। तो 63 में क्या जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं 64 के अंदर, In which organism the haploid cell also divided by mitosis, निम्न में से कौन से जीव की अगुणित कोशिका में समसूत्री विभाजन होता है? देखो ये एनसीईआरटी में दे रखा है और एनसीईआरटी ने ये कहा है कि कई ऐसे जीव जिनके अंदर मुख्य काय जो होती है वो अगुणित होती है, उनमें भी किस प्रकार का होता है, माइटोसिस या समसूत्री प्रकार का क्या होता है, विभाजन होता है। तो सम लोअर प्लांट्स के अंदर देखने को मिलता है, जैसे एल्गी वगैरह, शैवाल वगैरह जो होते हैं, या ब्रायोफाइटा जो होते हैं उनके अंदर देखने को मिलता है। सम सोशल इंसेक्ट जैसे सामाजिक कीट जैसे मधुमक्खी होती है, तो मधुमक्खी के अंदर अगर अपन ये कहें तो जैसे तीन श्रेणी है उसके अंदर, मादा, नर और श्रमिक होता है, ठीक है ना। तो उनमें भी जो है वो इस प्रकार की व्यवस्था देखने को मिलती है, और विशेषकर किसमें देखने को मिलेगी, आपके नर के अंदर देखने को मिलेगा या मेल के अंदर देखने को मिलेगा। ओनली लोअर प्लांट, केवल निम्न पादप के अंदर देखने को मिलेगा, तो ये कहना बिल्कुल गलत है। तो यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड क्या होगा, राइट हो जाएगा। इसका मतलब यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड राइट है, मतलब फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, राइट जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं 65 के अंदर, The complex formed by a pair of synapsed homologous chromosome is called। सम्मिश्र का निर्माण एक जोड़ी सूत्र युग्मित समजात गुणसूत्रों द्वारा होता है, कहलाता है। तो इसके अंदर क्या होगा, देखो ये जो गुणसूत्र हैं इस तरीके से, ठीक है, इन गुणसूत्रों को अपन क्या बोलते हैं, होमोलोगस क्रोमोसोम या समजात गुणसूत्र। और ये होते हैं इनके क्या, सिस्टर क्रोमेटिड, ये भी क्या होते हैं, सिस्टर क्रोमेटिड, बट ये जो होते हैं वो होंगे नॉन सिस्टर क्रोमेटिड होंगे, ठीक है। तो ये जो है इसको क्या बोलते हैं अपन, युगली बोलते हैं, ये क्या बोलते हैं, बाई वेलेंट बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या कहेंगे, बाई वेलेंट जो है वो बिल्कुल राइट जो है वो आपके क्या होगा, आंसर जाएगा। तो सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे, राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट अगर अपन देखें यहाँ पे छियासठ के अंदर सिनेप्सिस प्रेजेंट बिटवीन, सूत्र युग्म पाया जाता है, युग्मन पाया जाता है। तो सिनेप्सिस किसके बीच में पाया, अभी बताया आपके टू होमोलोगस क्रोमोसोम के बीच में, दो समजात गुणसूत्रों के मध्य पाया जाता है। तो सेकंड ऑप्शन क्या होगा, 66 के अंदर क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा इसमें, ठीक है। आगे बढ़े 67 के अंदर, Which stage of meiosis show the crossing over, अर्धसूत्री की कौन सी अवस्था में जीन विनिमय उपस्थित होता है। क्रॉसिंग ओवर का मतलब क्या हुआ, जैसे ये गुणसूत्र है, क्रोमोसोम है, और ये भी यहां पर, तो यहां पे क्या होगा, डीएनए सेगमेंट का क्या होगा, ये वाला जो भाग है, है ना, इसके अंदर क्या होगा, आदान प्रदान होगा या एक्सचेंज होगा। अब वो जो एक्सचेंज होता है वो अर्धसूत्री में होता है, और अर्धसूत्री के अंदर जो प्रोफेज फर्स्ट है, जो पूर्व अवस्था फर्स्ट है, उसमें देखने को मिलता है लेप्टोटीन है, जाइगोटीन है, पैकाइटीन है, डिप्लोटीन है, डाइकाइनेसिस है। और ये जो है देखने को मिलेगा किसके अंदर, पैकाइटीन स्टेज के अंदर जो है वो देखने को मिलेगा। तो पैकाइटीन स्टेज या फिर स्थूलपट अवस्था जो है वो बिल्कुल सही है, जहां पर जीन विनिमय जो है वो देखने को मिलेगा और डीएनए के जो भाग है उनका आदान प्रदान होगा और उसी कारण से वहां पे जो है वो क्या देखने को मिलेगा, भिन्नताएं जो है वो देखने को मिलेगी। जब युग्मकों का संलयन होगा और युग्मकों के संलयन के द्वारा जो नई संतति होगी उस, उसके अंदर जो है पैतृक के लक्षण तो होंगे ही होंगे, साथ में नए लक्षण भी जो है वो देखने को मिलेंगे। तो इसमें क्या चला जाएगा, फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट अपन देखते हैं इसके अंदर which enzyme participate during crossing over between homologous chromosome. समजात गुणसूत्र में जीन विनिमय के दौरान कौन सा एंजाइम भागीदारी लेता है? तो यहाँ पे अभी जैसे बताया रिकॉम्बिनेशन या पुनर्योजन एक प्रक्रिया होती है और उस पुनर्योजन प्रक्रिया के अंदर जो एंजाइम चाहिए वो कौन सा चाहिए, रिकॉम्बिनेज। कौन सा एंजाइम चाहिए, रिकॉम्बिनेज, क्योंकि बोला गया है समजात गुणसूत्रों में जीन विनिमय कौन से एंजाइम की उपस्थिति में होता है, तो आंसर क्या जाएगा यहाँ पे रिकॉम्बिनेज। तो सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो यहां तक जो अपन ने क्वेश्चन देखे वो अभी तक आपने एक चीज अच्छे से समझ ली होगी कि एनसीईआरटी के जितने भी पॉइंट्स हैं, जितने भी कॉन्सेप्ट है, वो सारे अपने जो है वो यहाँ पे वन बाय वन करके सोल्व कर रहे हैं। ठीक है, तो 68 का क्या हुआ, सेकंड ऑप्शन हो गया। आगे बढ़े फिर 69, 68 का क्लियर है, आगे बढ़ते हैं 69 के अंदर bivalent chromosome align on the equator during, युगली गुणसूत्र मध्य रेखा पट्टिका पर व्यवस्थित होते हैं। देखो युगली गुणसूत्र, ठीक है, और ये किसके अंदर होंगे, क्लियर एक एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है कि जो बाइवेलेंट क्रोमोसोम होते हैं वो सारे के सारे मेटाफेज में होते हैं, गुणसूत्र अलाइन होते हैं मेटाफेज के अंदर, इस तरीके से, इस तरीके से क्या होंगे आपके अलाइन रहेंगे। ये मेटाफेज प्लेट हो गई। अब यहाँ पे युगली बोला गया है, बाइवेलेंट बोला गया है, तो इसलिए यहाँ पे अपन बोलेंगे अर्धसूत्री जो है, और अर्धसूत्री के अंदर भी कौन सा मेटाफेज फर्स्ट होता है। किसके अंदर होता है, अर्धसूत्री जो है उसके विभाजन के कौन सा मेटाफेज के अंदर, एनाफेज में नहीं होगा, एनाफेज माइटोसिस नहीं होगा, ये नहीं होगा, तो ऑप्शन क्या चला जाएगा, थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, 69 का थर्ड ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं 70 नंबर के अंदर, Arrange the following event during meiosis. अर्धसूत्री विभाजन के दौरान निम्न चरणों को व्यवस्थित कीजिए। देखो यहाँ पे जैसे अभी बताया आपको, लेप्टोटीन होता है, जाइगोटीन होता है, leptotene, zygotene, pachytene, diplotene, diakinesis. तो यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट दे रखी है और वो स्टेटमेंट क्या कह रहे हैं, यहाँ पे ये बोला गया है कि appearance of chiasmata, synapsis, assembly of meiotic spindles, use of recombinase enzyme, chiasmata की उपस्थिति, सिनेप्सिस निर्माण, तर्कु तंतु एकत्रित होना, रिकॉम्बिनेज एंजाइम का क्या होना, उपयोग होना।
तो यहाँ पे इसको व्यवस्थित करना है, तो अगर अपन व्यवस्थित करें तो यहाँ पर अगर अपन एक पॉइंट देखें तो सिनेप्सिस जो होता है वो किसमें बनता है, जाइगोटीन में बनता है। और सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स भी किसके अंदर बनता है, जाइगोटीन के अंदर जो है वो देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे जेड के रिस्पेक्ट में मतलब ये है, तो ये क्या होगा आपके जो है फर्स्ट आ जाएगा। फिर उसके बाद में अगर अपन कहें कि यहाँ पर सिनेप्सिस बना और सिनेप्सिस होकर के क्रॉसिंग ओवर होगा। अब क्रॉसिंग ओवर तो दे नहीं रखा है यहाँ पे, बट यहाँ पे एक एंजाइम दे रखा है रिकॉम्बिनेशन के रेफरेंस में, और वो कौन सा है, रिकॉम्बिनेज। कौन सा हो जाएगा, रिकॉम्बिनेज हो जाएगा। तो रिकॉम्बिनेज के रेस्पेक्ट में आप क्या कहोगे इसको, है ना, तो ये क्या हो जाएगा आपके सेकंड नंबर हो जाएगा, इसमें अरेंजमेंट कर रहे हैं। तीसरा क्या आपके अपीयरेंस ऑफ काइज्मेटा, तो अब कौन सी स्टेज होगी, जाइगोटीन हुआ, फिर पैकाइटीन हुआ, फिर कौन सा हुआ, डिप्लोटीन हुआ। और डिप्लोटीन में क्या होगा, यहाँ पे काइज्मेटा एक्स शेप का दिखाई देगा, तो ये चला जाएगा किसको, फर्स्ट सॉरी थर्ड नंबर, ठीक है। फिर उसके बाद में क्या होगा, अब क्या होगा, डाइकाइनेसिस होगा, और डाइकाइनेसिस के लिए जो है वो क्या चाहिए, म्यूटिक स्पिंडल्स चाहिए, तो ये क्या होगा, फोर्थ। तो ये सीक्वेंस है फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ। तो यहाँ पे फर्स्ट क्या है बी, सेकंड क्या है डी, ए और सी। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या होगा, सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो 70 के अंदर जो है वो आपके क्या होगा, सेकंड ऑप्शन क्या होगा, राइट है। 71 के अंदर in oocyte of some vertebrates the stage of meiosis first that can last for month और ईयर वुड बी। कुछ कशेरुकी प्राणियों के अंडकों में अर्धसूत्री फर्स्ट की कौन सी अवस्था महीनों या वर्षों बाद समाप्त होती है? तो बिल्कुल एनसीईआरटी का है, और एनसीईआरटी क्या कहती है, किसको मानती है, 71 के अंदर डिप्लोटीन को मान रही है, या किसको मान रही है, द्विपट्टीय जो है वो संरचना को यहाँ पे मान रही है। कौन, एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग। और ये कुछ वर्टिब्रेट्स के अंदर जो है वो देखने को मिलता है, और जब ये कंप्लीट हो जाता है फिर उसके बाद में आगे की जो है वो प्रक्रिया क्या होती है, संपन्न होती है। तो यहाँ पे इसका क्या जाएगा, 71 का थर्ड ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 72 number, which stage of meiosis first is characterized by the appearance of recombination nodule? निम्न में से कौन सी अर्धसूत्री फर्स्ट की अवस्था में पुनर्योजन पुनर्योजन ग्रंथिकाएं दिखाई देती है? तो पुनर्योजन ग्रंथिकाएं किसमें दिखाई देगी, जिसमें रिकॉम्बिनेशन होगा, और रिकॉम्बिनेशन के लिए कौन सी स्टेज होती है, पैकाइटीन स्टेज होती है, या जिसको अपन क्या बोलते हैं, स्थूलपट अवस्था होती है। और स्थूलपट अवस्था के संदर्भ में जो ऑप्शन अपना होगा वो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है The beginning of diplotene is recognized by, द्विपट प्रारंभिक रूप से पहचानी जा सकती है। तो बिगिनिंग कैसे होगा डिप्लोटीन का? तो यहाँ पे जो अभी तक क्या हो रहा था, क्रॉसिंग ओवर हो रहा था गुणसूत्र के मध्य में, क्रोमोसोम के मध्य में। अब ये धीरे धीरे क्या होंगे, अलग अलग हो जाएंगे। अलग अलग मतलब यहाँ पे जो सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स था वो सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स अब क्या होगा, धीरे धीरे डिसॉल्व हो जाएगा। डिसॉल्व मतलब विघटित हो जाएगा। तो विघटन मतलब डिसॉल्यूशन ऑफ सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स या सिनेप्टोनिमल सम्मिश्र का क्या होना, विघटन होना, जो किसका प्रारंभ करता है, डिप्लोटीन। इसका मतलब 73 के अंदर जो ऑप्शन जाएगा वो कौन सा होगा, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, फिर नेक्स्ट बढ़ते हैं 74 के अंदर। The stage between the two meiotic division, दो अर्धसूत्री विभाजन के बीच की अवस्था को कहते हैं। देखो यहां पर जब एक कोशिका है, इसके अंदर 2n है, इससे दो कोशिकाएं बनी और इसमें गुणसूत्रों की संख्या आधी हो गई, क्योंकि ये डिवीजन कौन सा है, कौन सा डिवीजन है, अर्धसूत्री विभाजन, मियोसिस। अब इससे वापस से क्या बनी, दो कोशिकाएं बनी, जिसमें गुणसूत्रों की संख्या क्या है या क्रोमोसोम की संख्या क्या हो गई, समान हो गई, है ना। इसमें n है, इसमें भी n है, इसमें n है और इसमें भी n है। तो यहां पर जब ये तो हो गया कौन सा, रिडक्शनल डिवीजन, और ये कौन सा हो गया, इक्वेशनल डिवीजन। तो इन दोनों के मध्य में एक अवस्था देखने को मिलती है और वो अवस्था मियोसिस के अंदर देखने को मिलती है और उसका नाम क्या है, इंटरकाइनेसिस या अंतराला अवस्था। क्या कहेंगे उसको, अंतराला अवस्था के नाम से जानेंगे। तो 74 के अंदर जो है वो फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा। मतलब अंतराल अवस्था वो है जो दो अर्धसूत्री विभाजन के मध्य पाई जाती है। तो अगला अपन देखते हैं 75 के अंदर, in which phase the microtubule from the opposite pole of spindle attached to the kinetochores of sister chromatids. निम्न कौन सी अवस्था में विपरीत ध्रुवों की तर्कु तंतु की सूक्ष्म नलिकाएं इनके संतति अर्धगुणसूत्र के काइनेटोकोर से चिपका रहता है। तो यहाँ पे देखो जो अपने को बात समझनी है यहाँ पे ये है कि जो ट्यूबुलिन प्रोटीन द्वारा जो माइक्रोट्यूब्यूल्स बनते हैं वो ऑपोजिट पोल की तरफ है और स्पिंडल के थ्रू जो है वो किससे जुड़े हुए, काइनेटोकोर ऑफ सिस्टर क्रोमेटिड। तो काइनेटोकोर ऑफ सिस्टर क्रोमेटिड की अगर अपन बात करें तो सिस्टर क्रोमेटिड जो है वो मुख्यतः किसके लिए काम में आता है, अपन काम में लेते हैं किसके लिए, मेटाफेज के लिए। अब मेटाफेज के नाम पे यहाँ पे क्या दे रखा है, देखो मेटाफेज फर्स्ट के अंदर होमोलोगस क्रोमोसोम से जुड़े रहते हैं, प्रोफेज फर्स्ट में नहीं होगा, इसमें भी नहीं होगा, टीलोफेज में भी नहीं होगा। तो मेटाफेज फर्स्ट में क्या होगा, मेटाफेज सेकंड में क्या होगा, ये क्रोमोसोम है और ये क्या हो गया आपके क्रोमोसोम है, और यहाँ पे क्या आपके काइनेटोकोर पाए जा रहे हैं, और यहाँ पे भी क्या आपके काइनेटोकोर पाए जा रहे हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, स्पिंडल फाइबर्स क्या होंगे, अटैच रहेंगे। तो इनको अपन क्या बोलेंगे, सिस्टर क्रोमेटिड।
सिस्टर क्रोमेटिड, क्या कहेंगे? सिस्टर क्रोमेटिड बोलेंगे। आई बात समझ में यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या होगा? 75 के अंदर क्या हो जाएगा? फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा इसके अंदर, ठीक है। फिर उसके बाद में आगे बढ़ते हैं। In which stage of meiosis the splitting of the centromere of each chromosome can seen. अर्धसूत्री की कौन सी अवस्था में प्रत्येक गुणसूत्र के गुणसूत्र बिंदु का अलग होना दिखाई देता है? तो यहाँ पे सेंट्रोमियर या जो गुणसूत्र बिंदु है उसके पृथक की बात की गई है और अर्धसूत्री में बात की गई है। और ये अपन जानते हैं ये जो 76 जो है वो किसके अंदर देखने को मिलेगा आपकी एनाफेज के अंदर जो है वो ये संरचना देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे जो आंसर जाएगा वो क्या चला जाएगा, थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे ये जैसे गुणसूत्र हैं, ठीक है, और ये सिस्टर क्रोमेटिड है, ठीक है, और यहाँ पे ये सेंट्रोमियर हो गया। अब इसमें क्या होगा, यहाँ पे विभाजन देखने को मिलेगा या डिवीजन, इस मतलब जो सेंट्रोमियर है गुणसूत्र बिंदु है वो क्या हो जाएगा आपके स्प्लिट हो जाएगा, और इस तरीके से जो है वो आपकी क्या होगी संरचना, इस तरीके से संरचना क्या हो जाएगा, निर्माण हो जाएगा। तो आंसर क्या होगा, थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा 76 का राइट हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट है 77, in which stage of meiosis the splitting of the centromere of each chromosome can seen. एक सेकेंड, 77 का the homologous chromosome separate in which stage of meiosis. समजात गुणसूत्र अर्धसूत्र की कौन सी अवस्था में पृथक हो जाते हैं? तो समजात गुणसूत्र अलग होंगे, याद रखना एनाफेज फर्स्ट के अंदर, न प्रोफेज में होंगे, न मेटाफेज में होंगे, न टीलोफेज में होंगे, किसमें होंगे? एनाफेज फर्स्ट के अंदर जो है वो ये देखने को मिलेगा। तो इसका ऑप्शन क्या चला जाएगा, थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। फिर आगे बढ़े, हाँ 78 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या है देखो, मैच the column, स्तंभ का मिलान कीजिए, और इसमें कुछ स्टेटमेंट दे रखी है। G one S G two metaphase से संबंधित है। Amount of DNA per cell duplicate, metabolic more active and continuous grow, tubulin protein are synthesize in preparation for mitosis. DNA की मात्रा दुगनी हो जाती है, उपापचय रूप से अधिक सक्रिय और निरंतर वृद्धि करते हैं। ट्यूबुलिन समसूत्री, ट्यूबुलिन प्रोटीन जो होते हैं, ट्यूबुलिन प्रोटीन समसूत्री विभाजन जो है उस समसूत्री विभाजन के लिए निर्मित होते हैं। समसूत्री, इसको करेक्ट करना है, समसूत्री विभाजन के लिए क्या होते हैं, निर्मित होते हैं, ठीक है ना। Tubulin protein are synthesize in preparation for mitosis, ठीक है। तो यहां पर मेटाफेज में अलाइनमेंट ऑफ क्रोमोसोम इसके जो दे रखा है इसको मैच करना है अपने को। तो यहाँ पे जो एस फेज है वो तो नो डाउट इसको जाएगा। अब देखो बी के अंदर जो है यहाँ पे ये तो नहीं होगा, तीन ऑप्शन बचे अपने पास में। अब फर्स्ट ऑप्शन को देखो तो ये इसको जाएगा, सेकंड ऑप्शन, तो सेकंड ऑप्शन कौन सा है, ये हो जाएगा। जी की बात करें तो ट्यूबुलिन प्रोटीन बनता है जिससे आगे चल करके जो है वो आपके स्पिंडल फाइबर्स या तर्कु तंतु का क्या होता है, निर्माण होता है। तो यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन है वो सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा इसके अंदर, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। The primary structure of protein molecule है, प्राथमिक प्रोटीन संरचना में होते हैं। देखो प्राथमिक प्रोटीन संरचना में अगर अपन बात करें तो दो छोर होते हैं, ठीक है, एक छोर ये और एक छोर ये, और यहाँ पे एक छोर पे क्या होता है, एमिनो ग्रुप होता है, और एक छोर पे आपके क्या होता है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है। दो छोर हो जाएंगे इसके अंदर। तो फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, 79 के अंदर जो है वो आपके राइट हो जाएगा इसमें, ठीक है। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। Which protein structure of enzyme can affected by factor. Enzyme protein की कौन सी संरचना कारकों द्वारा प्रभावित होती है? कारक अगर अपन कहें तो यहां पर जो कारक होते हैं मुख्यतः, एक तो कारक आपके क्या होता है, टेम्परेचर, तापमान। एक जो कारक होगा दूसरे नंबर का, अकॉर्डिंग एनसीईआरटी अगर अपन बात करें तो पीएच। तीसरा जो है वो क्या हो जाएगा आपके सबस्ट्रेट या क्रियाधार की सांद्रता। तो इनके द्वारा क्या होता है, एंजाइम जो है वो उत्प्रेरित होता है या उस पर प्रभाव पड़ता है। तो यहां पर यह पूछा गया है कि जो एंजाइम है उस एंजाइम के अंदर प्रोटीन की कौन सी स्ट्रक्चर, तो अपन जानते हैं कि जो एंजाइम जो होता है उस एंजाइम के अंदर जो प्रोटीन की जो स्ट्रक्चर होती है वो कौन सी होती है, टर्शरी होती है या तृतीयक प्रकार की क्या होती है, संरचना होती है। और उसी के अंदर आपके क्या होता है, एक्टिव साइट प्रेजेंट होती है या सक्रिय स्थल क्या होता है, उपस्थित होता है। और इसी पे आकर के क्या जुड़ता है, सबस्ट्रेट या क्रियाधार आकर के जुड़ता है और उत्पाद का क्या होता है, आपके निर्माण होता है। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा, टर्सरी स्ट्रक्चर या तृतीयक संरचना देखने को मिलेगी, क्योंकि क्लियरली पूछा गया है कि which protein structure of enzyme can affected by factor. Enzyme protein की कौन सी संरचना कारकों द्वारा प्रभावित होती है, है ना। तो इसका आंसर क्या चला जाएगा, थर्ड ऑप्शन, टर्सरी स्ट्रक्चर या तृतीयक स्ट्रक्चर, ठीक है। 81 के अंदर How many cell form at the end of meiosis second? अर्धसूत्री सेकंड के अंत में कितनी कोशिका बनती है? Two haploid cell, two diploid cell, four haploid cell, four diploid cell. दो अगुणित कोशिका, दो द्विगुणित कोशिका, चार अगुणित कोशिका, चार द्विगुणित कोशिका। तो अच्छे से अपन जान रहे हैं कि भाई यहाँ पर ये कोशिका है जिसमें टू एन है, तो इससे पहले तो क्या बनेगी आपकी एन और एन बन गई है, और फिर उसके अंदर वापस से क्या होगा, विभाजन, क्या हो जाएगा, विभाजन हो जाएगा। और इस तरीके से क्या होगा आपके एन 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 और एन का क्या हो जाएगा, निर्माण हो जाएगा। तो यहाँ पे चार कोशिकाएं बनी और चारों ही कैसी होगी, अगुणित होगी। कैसी हो जाएगी आपके, अगुणित देखने को मिलेगी। तो इसमें ये पूछा गया आपके, ठीक है, मियोसिस सेकंड है ना, मियोसिस सेकंड के अंदर कितनी जो है वो कोशिकाएं देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे जो है वो आंसर क्या होगा आपकी, आंसर क्या हो जाएगा, आंसर क्या होगा इसके अंदर, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। इसमें कौन सा हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन देखने को मिलेगा इसके अंदर। आ रही बात समझो, यहाँ पे 81 के अंदर क्या आएगा, थर्ड ऑप्शन, क्योंकि इसमें अगुणित चार हो जाएगी इसमें, ठीक है। आगे बढ़े फिर 82 के अंदर, which phase of meiosis first is typically longer and more complex compared to prophase of mitosis. अर्धसूत्री फर्स्ट की कौन सी अवस्था समसूत्री विभाजन की पूर्व अवस्था की तुलना में अधिक लंबी व जटिल होती है? तो ये अपने को अच्छे से पता होना चाहिए कि जो प्रोफेज होती है वो सबसे क्या होती है आपकी लंबी प्रावस्था होती है, किसकी तुलना में, माइटोसिस की प्रोफेज के या पूर्व अवस्था की तुलना में, क्योंकि उसमें लेप्टोटीन है, जाइगोटीन है, पैकाइटीन है, डिप्लोटीन है और डाइकाइनेसिस है। पांच प्रकार की उपअवस्थाएं क्या होती है, पाई जा रही है। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या होगा, फर्स्ट ऑप्शन जाएगा। तो 82 के अंदर जो है वो आपके क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा इसमें, ठीक है। फिर उसके बाद में आगे बढ़े, 82 के बाद में देखते हैं 83 की बात, और 83 के अंदर क्या देखिएगा, clearly appearance tetrad, recombination nodule, crossing over, चतुष्क का स्पष्ट दिखाई देना, पुनर्योजन, पुनर्योजन ग्रंथि का जीन विनिमय, ये सारी चीजें जो है वो दिखाई दे रही है। तो किसके अंदर दिखाई देगी ये, यहाँ पे ये दिखाई देगी आपको किसके अंदर, पैकाइटीन स्टेज के अंदर। किसमें दिखाई देगी, पैकाइटीन स्टेज के अंदर दिखाई देगी। मतलब कौन सी अवस्था है, स्थूल पट क्या होती है आपके अवस्था देखने को मिलती है, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन होगा इसके अंदर, 83 के अंदर क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़े 84 के अंदर, Which model explain the double helix nature of DNA? निम्न में से कौन सा परादर्श डीएनए के द्विरज्जु कुंडलन की व्याख्या करता है? तो यहाँ पर वॉटसन और क्रिक जो मॉडल है वही डबल हेलिक्स मॉडल की क्या करता है, व्याख्या करता है, और इसके लिए इनको जो है वो नोबेल प्राइज भी दिया गया था। 85 की बात करें यहाँ पे, the number of cyclic ring present in purine and pyrimidine, purine व पिरामिडिन में कितनी वलय उपस्थित होती है? तो आपको ये याद रखना है, बिल्कुल एनसीईआरटी का जो डायग्राम दे रखा है उस डायग्राम के अंदर क्लियरली मेंशन कर रखा है कि जो प्यूरिन होता है उस प्यूरिन के अंदर तो क्या होता है, डबल रिंग होती है, और पायरिमिडिन जो होता है उस पायरिमिडिन के अंदर क्या होता है, सिंगल रिंग होती है। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन ही है, और के अंदर आप देखो इस तरीके से जो है वो देखने को नहीं मिल रहा है। तो इसमें क्या जाएगा, 85 के अंदर क्या जाएगा आपके फर्स्ट ऑप्शन जो है वो आएगा आंसर। तो 85 में क्या होगा भाई, फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा इसमें, ठीक है। आगे बढ़े 86 के अंदर, Which bond not present in DNA, DNA में निम्न में से कौन सा बंध नहीं होता है? Peptide bond, hydrogen bond, glycosidic bond, phosphodiester bond, peptide बंध, हाइड्रोजन बंध, ग्लाइकोसाइडिक बंध और फॉस्फोडाइएस्टर बंध। तो यहाँ पर सेकंड होगा, थर्ड भी होगा, फोर्थ भी होगा, लेकिन पेप्टाइड बॉन्ड प्रोटीन के अंदर क्या होता है, उपस्थित होता है। तो 86 के अंदर क्या जाएगा आपके फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा इसमें, ठीक है। Which of the following is correct, निम्न में से कौन सा सही है? तो यहाँ पे कुछ पॉइंट दे रखे हैं और देखो ये तीनों न्यूक्लियोटाइड के संबंध में। तो क्या न्यूक्लियोटाइड न्यूक्लियोसाइड प्लस फॉस्फेट होता है? बिल्कुल सही है, ये नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, और फॉस्फेट न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड नहीं होता, तो ये भी जो है वो नहीं होगा इसके अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या चला जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, 87 के अंदर राइट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़े 87 के बाद में देखते हैं 88, ठीक है। Which one is a nucleotide, निम्न में से कौन सा न्यूक्लियोटाइड है? तो न्यूक्लियोटाइड कौन सा होगा, एडिनोसिन नहीं है, यूरिडीन नहीं है, बट एडिनाइल एसिड जो है, क्योंकि ये सारे क्या है आपके न्यूक्लियोसाइड होते हैं, कोलेस्ट्रॉल भी नहीं होता है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो एडिनाइलिक एसिड या एडिनाइलिक एसिड जो है वो क्या होगा, न्यूक्लियोटाइड जो है वो रहेगा। तो 88 का क्या जाएगा, थर्ड ऑप्शन आ जाएगा इसमें। 89 की बात कर लेते हैं। Most of these enzyme classified into how many classes, अधिकतम एंजाइम को कितने वर्गों में वर्गीकृत किया गया है? तो ये एनसीईआरटी में दे रखा है क्लियरली। तो मोस्ट ऑफ जो है वो कितने के अंदर, 6 क्लासेस के अंदर क्या किया गया है, वर्गीकृत किया गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं 90 के अंदर, The figure given below show the conversion of a substrate into product identity the A. मतलब यहाँ पर क्रियाधार से उत्पाद का क्या हो रहा है, निर्माण हो रहा है। तो इसमें यह पूछा गया है कि ए जो है वो क्या है, तो ए जो है वो होता है बिना एंजाइम के या एंजाइम रहित सक्रियण ऊर्जा या एक्टिवेशन एनर्जी विदाउट एंजाइम। किसके बिना? एक्टिवेशन एनर्जी विदाउट एंजाइम। तो फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाएगा। ये एनसीईआरटी के अंदर डायग्राम में क्लियरली मेंशन कर रखा है, ठीक है। नेक्स्ट है 91 के अंदर अब कुछ पॉइंट्स दे रखे हैं, देखो growth and reproduction are characteristics of cell, वृद्धि व प्रजनन कोशिका की विशेषता होती है। Cell cycle event control genetically, कोशिका चक्र प्रक्रम जो है वो आनुवांशिकी नियंत्रित होता है। In G one phase the DNA can replicate, जीवन प्रावस्था में डीएनए प्रतिकृति होती है। Chromosome number same in S phase, S प्रावस्था के दौरान गुणसूत्र संख्या समान होती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर यह पूछा गया है कि कितने स्टेटमेंट जो है वो ट्रू है। तो यहाँ पे अगर अपन एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग देखें तो ये चारों स्टेटमेंट आपके क्या है, ट्रू है क्या? नहीं। यहाँ पर आप देखिएगा कि जो जीवन फेज है उसमें डीएनए की प्रतिकृति नहीं होती, मतलब ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। इसके अलावा तीनों स्टेटमेंट ए, बी और जो डी है वो आपकी क्या है, सही है। इसका मतलब फोर्थ ऑप्शन अपना राइट हो जाएगा इसके अंदर। आ रही बात समझ में यहाँ पे, ठीक है। तो 91 के अंदर जो है वो 91 के अंदर जो है क्या देखने को मिलेगा अपने को, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, है ना। क्योंकि कोश का चक्र प्रक्रम जो है वो आनुवांशिक रूप से क्या होता है, नियंत्रित होता है कि नहीं होता। जीवन प्रावस्था में डीएनए की प्रतिकृति कहाँ होती है, वो तो एस फेज के अंदर देखने को मिलता है। तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया आपके, रॉन्ग हो गया। तो यहाँ पे जो आंसर जाएगा वो कौन सा चला जाएगा आपके, तीन स्टेटमेंट सही, मतलब फोर्थ ऑप्शन क्या है अपना राइट हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे 92 के अंदर, सिंसिटियम कंडीशन प्रेजेंट, संकोच की अवस्था पाई जाती है। तो ये बिल्कुल लिक्विड एंडोस्पर्म इन कोकोनट या नारियल के तरल भ्रूण पोष में उपस्थित होती है। सॉलिड एंडोस्पर्म इन कोकोनट नारियल की ठोस भ्रूण में नहीं होती है, नारियल की जड़ में भी नहीं होती है और नारियल के तने में भी नहीं होती है। तो फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, 92 का क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। फिर उसके बाद में आगे बढ़े 93 के अंदर Cell divide to restore which type of ratio, कोश का विभाजन कौन से अनुपात को बनाए रखती है? तो बिल्कुल एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है कि कोश का जो विभाजन होता है वो कहीं ना कहीं आपके न्यूक्लियोसाइटोप्लाज्मिक रेशियो को क्या करती है, मेंटेन करती है, केंद्र कोश का द्रव्य अनुपात को क्या करती है, मेंटेन करती है, जिसके कारण से जो विभिन्न प्रकार की जो उपापचयी क्रियाएं चल रही है, जैसे कोशिका है, इस कोशिका के अंदर वृद्धि हो रही है, ठीक है ना, तो इसका कोश का द्रव्य है और इसके अंदर पाए जाने वाले जो केंद्रक है उसमें गुणसूत्र जो है वो भी आपके क्या होंगे, अलग अलग होंगे, तो उनको भी बराबर रखना है ना, उनकी समान संख्या रखना, ये सारी प्रक्रिया जो है वो इसलिए होती है जिससे उसमें क्या देखने को मिले, क्या देखने को मिलेगा, न्यूक्लियोसाइटोप्लाज्मिक रेशियो इसमें क्या अब मेंटेन रहेगा। तो थर्ड ऑप्शन इसमें 93 में क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा इसके अंदर। 94 की बात करें, Mitotic division present in which tissue, कौन से उत्तक में समसूत्री विभाजन पाया जाता है? देखो ये आप ध्यान रखें कि यहां पर एनसीईआरटी ने कुछ एनाटॉमी के वर्ड भी काम में लिए हैं इस चैप्टर के अंदर। मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, विभज्योतकी उत्तक, शीर्ष एधा और पार्श्व एधा, ये इन सभी के अंदर क्या होता है, पाया जाता है। तो इसका मतलब यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन, क्योंकि ये वो क्षेत्र हैं जिनमें निरंतर रूप से क्या होता है, विभाजन। और जो विभज्योतकी क्षेत्र होता है, जो विभज्योतकी उत्तक होता है, उसमें सामान्यतः जो विभाजन होता है वो कैसा होता है, समसूत्री प्रकार का देखने को मिलता है। तो यहाँ पे 94 के अंदर जो ऑप्शन आएगा वो क्या आ जाएगा, फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा। फिर उसके बाद में 95 की अगर अपन बात करें, peptide bond present between, peptide बंध उपस्थित होता है। देखो पेप्टाइड बंध किसके बीच में उपस्थित है, अगर अपन यहाँ पे देखें, ठीक है, या कार्बन, एक सेकेंड, हम्म, कार्बन है और COH, ठीक है, H R हो गया, और इसके अलावा NH2 plus यहाँ पे जो COH है, ठीक है, कार्बन, ये हो गया H और ये NH2। तो पहले एमिनो एसिड के तो किसके अंदर, कार्बोक्सिलिक और वन एमिनो एसिड, ठीक है, इसके अंदर देखने को मिल सकता है। तो carboxylic group of one amino acid and amino group of next amino acid, carboxylic group of one amino acid and दूसरा क्या कार्बोक्सिलिक है दोनों में, तो ये नहीं होगा इसके अंदर, क्योंकि ये जो बंध है ये देखने को मिलेगा इसके बीच में। Amino group of one amino acid, amino group of next, between two carbon, ये भी नहीं होगा। तो एक एमिनो अम्ल के कार्बोक्सिलिक समूह और अगले एमिनो अम्ल के एमिनो समूह के बीच में, एक एमिनो कार्बोक्सिलिक अगले एमिनो अम्ल के कार्बोक्सिलिक, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा और ये भी नहीं होगा। तो ऑप्शन क्या होगा, फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा 95 के अंदर राइट हो जाएगा इसके अंदर। और इनमें जो बॉन्ड पाया जाएगा वो कौन सा होगा आपके पेप्टाइड बॉन्ड, और वाटर मॉलिक्यूल यहाँ से क्या हो जाएगा आपके रिलीज हो जाएगा इसमें। 96 की तरफ बढ़ते हैं अपन। During fermentation process the yeast produce, किण्वन प्रक्रिया के दौरान ईस्ट उत्पन्न करता है, ठीक है ना। तो ईस्ट क्या उत्पन्न करेगा, एथेनॉल, है ना। लैक्टिक एसिड उत्पन्न नहीं करेगा, ग्लूकोज उत्पन्न नहीं करेगा और सेलुलोज भी उत्पन्न नहीं करेगा। क्या उत्पन्न करेगा, एनसीईआरटी में लिख रखा है 96 में क्या उत्पन्न करेगा, एथेनॉल का क्या करेगा, निर्माण करेगा, ठीक है। फिर उसके बाद में आगे बढ़े 97 के अंदर, rubber gum cellulose abrin resin, rubber gum cellulose abrin resin, how many examples related to polymeric substance, निम्न में से कितने बहुलक पदार्थ से संबंधित है। तो ये बिल्कुल एक एनसीईआरटी का जो है वो स्टार्टिंग का एक लिस्ट बना रखा है उन्होंने, और उस लिस्ट के अंदर क्लियरली मेंशन कर रखा है कि रबड़, गम और जो सेलुलोज है, रबड़, गम और सेलुलोज तीनों क्या होते हैं आपके पॉलीमेरिक सब्सटेंस होते हैं, बट जो एब्रीन और रिसिन होते हैं वो टॉक्सिक होते हैं, विषैले होते हैं। तो बहुलक पदार्थ से संबंधित पूछा गया तो तीन हो जाएंगे इसके अंदर। इसका मतलब जो अपना ऑप्शन जाएगा इसके अंदर 97 के अंदर क्या चला जाएगा, फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा इसमें, ठीक है। आगे बढ़े 98 के अंदर, अब देखिएगा match the column first and second, ये मिलान करना है। तो यहाँ पे collagen, antibody, glute, insulin, collagen प्रतिरक्षी, ग्लूट फोर और इंसुलिन दे रखा है और इसमें मिलान करना है। और मिलान जैसे कोलेजन को यहाँ पे मिला सकते हैं, एंटीबॉडी को यहाँ पे मिला सकते हैं, ग्लूट को यहाँ पे और इंसुलिन को यहाँ पे। ऐसे यहाँ पे जो कोलेजन है उसको अपन इसके लिए, प्रतिरक्षी को इसके लिए, ग्लूट को इसके लिए और इंसुलिन को इसके लिए मिला सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अब देखिएगा जो मैच कर रहा है, कोलेजन ए के लिए कौन सा आपके, ए के लिए कौन सा सेकंड, अब यहाँ पे है ही नहीं, ये ऑप्शन ही नहीं है, तो फर्स्ट ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा। अगर एक से ज्यादा अगर फर्स्ट होता तो अपने एक बार देखते, तो यहाँ पे ऑप्शन दे ही नहीं रखा है इसके अंदर, तो इसमें क्या चला जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा इसमें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अपन देखते हैं 99 नंबर क्वेश्चन, ठीक है। अब 99 नंबर जो क्वेश्चन है उसमें बिल्कुल एनसीईआरटी का एक डाटा दे रखा है, वाटर है, प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है, लिपिड है, न्यूक्लिक एसिड है, इसका सीक्वेंस पूछा है, percentage of the total cellular biomass. तो ये मान के चलिएगा जो वाटर है वो 70 से 90% है, प्रोटीन जो है वो 10 से 15% है, न्यूक्लिक एसिड जो है वो आपके 5 से 7% है, कार्बोहाइड्रेट 3% है और लिपिड जो है वो 2% है। तो अब उसी के अनुसार वाटर सबसे ज्यादा होगा, फिर उसके बाद में प्रोटीन सबसे ज्यादा होगा, फिर उसके बाद में जो है वो आपके न्यूक्लिक एसिड सबसे ज्यादा होगा, फिर कार्बोहाइड्रेट 3% सबसे ज्यादा होगा और लिपिड। अब उसका जो सीक्वेंस है वो किसमें मैच कर रहा है, देखो इसके अंदर मैच नहीं कर रहा, इसमें भी मैच नहीं कर रहे, इसमें भी मैच नहीं कर रहा है, बट इसमें मैच कर रहा है। इसका मतलब इसका जो है वो आंसर क्या होगा, थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर 70 से 90% वाटर है, 10 से 15% जो है वो प्रोटीन है, न्यूक्लिक एसिड कितना हो जाएगा, 5 से 7% हो जाएगा, कार्बोहाइड्रेट कितना हो जाएगा आपके 3% हो जाएगा और 2% क्या हो जाएगा आपके लिपिड हो जाएगा। तो थर्ड ऑप्शन क्या रहेगा इसका, राइट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन, 100 नंबर क्वेश्चन जो है वो, और इसमें कुछ स्टेटमेंट दे रखी है, और स्टेटमेंट क्या है आपके, देखना कि यहां पर बोला गया है कि the acid soluble pool represent रफली the cytoplasmic composition. अम्ल विलीय अंश वास्तव में कोश का द्रव्य संगठन का भाग है। Each protein is a polymer of amino acid, प्रत्येक प्रोटीन एमिनो अम्ल का बहुलक होता है। The interphase last more than 95% of the duration of cell cycle, कोशिका चक्र की कुल अवधि की 95% से अधिक की अवधि अंतरावस्था में व्यतीत होती है। और जीवन प्रावस्था जो है वो माइटोसिस और डीएनए रेप्लिकेशन के पहले की एक अवस्था है। तो बिल्कुल चारों स्टेटमेंट क्या है, राइट है। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या होगा, सेकंड हो जाएगा, क्योंकि ये एनसीईआरटी के अंदर दे रखे हैं। और जीवन जो होती है वो आपके जैसे माइटोसिस कंप्लीट हो गए, उसके बाद में जैसे डीएनए रेप्लिकेशन, उससे पहले की जो है अवस्था कौन सी हो जाएगी, आपके जीवन प्रावस्था हो जाएगी। तो इस तरीके से अपन ने जो है वन बाय वन करके जो है वो सारे जो है वो यहाँ पे सोल्व किए। तो ऑप्शन इसके अंदर क्या आएगा आपके, सेकंड ऑप्शन आ जाएगा। और एनसीईआरटी बेस्ड आपने अच्छे से नोटिस कर लिया होगा इस चीज को कि एनसीईआरटी बेस्ड जो है वो आपके पेपर है, कॉन्सेप्ट बेस्ड पेपर है, और हर एक स्टेटमेंट को, हर एक लाइन को जो है वो आप अच्छे से रीड करें, अच्छे से पढ़े। अगर कोई क्वेश्चन गलत हुए हैं, अगर आपने एनसीईआरटी पढ़ा है सही ढंग से, तो आप चांसेस नहीं है कि आपके क्वेश्चन रॉन्ग हो। फिर भी अगर कोई क्वेश्चन रॉन्ग हुआ है, आपका कॉन्सेप्ट उस टाइम जो है वो आपके एग्जाम के टाइम पे जो नहीं लगा है, तो उसी को अपन लेके आए थे और वीडियो सॉल्यूशन के फॉर्म में अपन ने देखने की कोशिश की थी। ठीक है, उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा हुआ और आपके जितने भी डाउट्स थे वो कॉन्सेप्ट बेस्ड, एनसीईआरटी बेस्ड जो है वो सॉल्व हुए होंगे। ठीक है, पढ़ते रहिए, ऑल the Best.
बेटा हमारे पास पहला क्वेश्चन गिवन है, E naught of C U two positive oblique C U हमारे पास गिवन है 0.337 वोल्ट और E naught of S N two positive oblique S N given है minus zero point one three six electron volt. और हम लोगों से पूछा है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट स्टेटमेंट है।
सिंपल सी बात है, इस वाले स्टेटमेंट में भी reduction by the hydrogen given है, यहाँ पर बाय the H positive, यहाँ पर reduction by the H two, and यहाँ पर है reduction between the Cu and SN2 positive. ठीक है, पहला ऑप्शन देखते हैं। जैसे कि हम लोगों को इसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल देख के ही लग रहा होगा कि ये वाला जो हमारा एसआरपी है, ये हमारा क्या है बेटा, पॉजिटिव एसआरपी है। मतलब ये जो मेटल है वो हाइड्रोजन के बिलो प्रेजेंट है इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में। और यहां पर जो हमारे पास एसआरपी गिवन है बेटा, वो एसआरपी है हमारा नेगेटिव एसआरपी, मतलब ये वाली मेटल जो है वो ईसीएस में हाइड्रोजन के नीचे प्रेजेंट है। और हम सभी को पता है कि हाइड्रोजन उस मेटल को आसानी से रिड्यूस कर सकता है जो ईसीएस में उसके नीचे है, मतलब जहां जिसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल पॉजिटिव है। मींस we can say कि Cu2 positive ion को हाइड्रोजन गैस के थ्रू आसानी से रिड्यूस किया जा सकता है। मींस हमारा पहला ऑप्शन क्या है बेटा, करेक्ट। सेकंड ऑप्शंस को भी देख लेते हैं, because हमें अपने पेपर में चारों ऑप्शंस पर एक बार अच्छे से काम करना चाहिए। Cu can be oxidized by H positive, H positive के द्वारा Cu ऑक्सीकृत हो सकते हैं। Cu का ऑक्सीडेशन कराना है हमें, क्या भाई, Cu के थ्रू ऑक्सीडेशन कराना है। अगर हम लोग Cu के थ्रू ऑक्सीडेशन करा रहे हैं, मतलब Cu क्या हो रहा है बेटा, रिड्यूस हो रहा है, मतलब H positive by H positive Cu का ऑक्सीडेशन कराना है। तो Cu के ऑक्सीडेशन का मतलब हो गया Cu plus H positive convert in form of Cu2 positive, और यहां पर अगर हम लोग ट्वाइस ऑफ H ले लें तो ये इक्वेशन बन जाएगी बेटा H2। Hydrogen के लिए तो पोटेंशियल जीरो हुआ, और यहां पर अगर हम लोग Cu का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल देखें, मतलब E naught of Cu oblique Cu2 positive, तो बेटा इसे हमें उलट करना पड़ेगा, मतलब E naught क्या आ जाएगा बेटा निगेटिव में, minus zero point three three seven volt. Obvious सी बात है, ये पता है कि वो इलेक्ट्रोकेमिकल सेल रिएक्शन या हाफ रिएक्शन एग्जिस्ट नहीं करती या वो सेल रिएक्शन एग्जिस्ट नहीं करेगी जिसके लिए ई नॉट जो हो, ओवरऑल ई नॉट क्या हो बेटा, नेगेटिव, मतलब ये वाला भी ऑप्शन पॉसिबल नहीं है। अगला है S N two positive ion can be reduced by hydrogen, बिल्कुल गलत है, क्योंकि एस एन जो है वो ईसीएस में हाइड्रोजन के ऊपर है और जिसका जीता जागता प्रमाण है इसका एसआरपी, इसका मतलब SN2 positive को हाइड्रोजन से रिड्यूस नहीं किया जा सकता। अगला है Cu can be reduce SN2 positive, always ऊपर वाला जो होता है वो नीचे वाले को क्या करता है बेटा, रिड्यूस, मतलब Sn can be reduce Cu2 positive but Cu can not be reduce SN2 positive, मतलब ऑप्शन फोर भी पॉसिबल नहीं है। मींस क्योंकि इसका एसआरपी पॉजिटिव दे रखा है, इसका मतलब ये हाइड्रोजन से आसानी से क्या हो जाएगी बेटा, रिड्यूस हो जाएगी, मतलब हमारा ऑप्शन क्या होगा, फर्स्ट करेक्ट होगा।
तो हमारे पास इक्वेशन का डेल जी क्या आ गया था, del G naught of the equation बराबर हमारे पास क्या आ जाएगा बेटा, del G naught two. Del G naught two हम लोग निकालेंगे अगर, तो डेल जी नॉट टू किसके लिए था, वाटर के लिए था। H two O dissociated in form of H positive plus क्या बेटा, OH माइनस, ठीक है। इस कैलकुलेशन में अगर हम लोग देखें तो यहां पर लिख सकते हैं डेल जी टू बराबर minus two point three zero three del G two है R T log of K, क्योंकि इक्विलिब्रियम कंडीशन पर मैंने के की जगह क्या रख दिया बेटा, के डब्ल्यू। अब डेल जी टू क्योंकि हमें इसका लिए इलेक्ट्रोड पोटेंशियल निकालना है तो यहां देख सकते हैं minus N F E naught बराबर आ जाएगा बेटा ये हमारे पास क्या, minus two point three zero three R T log of K W. Clear है। अब यहां से माइनस माइनस को अगर हम लोग देखें तो कैंसिल आउट कर सकते हैं और यहां पर आ जाएगा मेरे पास क्या भाई, one into F into E naught जो कि हमें कैलकुलेट करना है बराबर आ जाएगा two point three zero three R T log of tens power minus seven. Tens power minus seven को आप आगे ले सकते हो तो यहां से आ जाएगा बेटा क्या, ई नॉट बराबर minus two point three zero three R T into seven log of ten base ten. Clear है। और अपॉन हमारे पास क्या आ जाएगा बेटा, एफ। एफ कितना था, nine six five double zero. Clear है। अब यहां से हम लोग रख सकते हैं वैल्यूएशन को, तो हमारे पास आ जाएगा ई नॉट बराबर minus two point three zero three, R की वैल्यू रख सकते हैं eight point three one four into temperature हमारे पास कितना था two ninety eight into seven and that should be divided by nine six five double zero. जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा माइनस का zero point eight two eight. Clear है बेटा? बेटा अगला क्वेश्चन हमारे पास गिवन है, how much will the potential of hydrogen electrode change when its solution is initially at equal to pH is equal to 0 and it is neutralized to pH is equal to 7। मतलब हाइड्रोजन का कोई एक इलेक्ट्रोड विभव कितना परिवर्तित होगा जब इसका प्रारंभिक pH 0 से pH 7 तक उदासीन कर दिया जाए।
मतलब पहले हमारे पास पीएच जो था वो गिवन था बेटा क्या भाई जीरो, और बाद में जो पीएच है वो हो गया है सेवन। तो क्योंकि हमें यहाँ पर हाइड्रोजन के इलेक्ट्रोड के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन नहीं है, तो बाय डिफॉल्ट हम लोग मानते हैं कि वो इलेक्ट्रोड क्या रहा होगा बेटा, रिडक्शन इलेक्ट्रोड हाइड्रोजन के लिए। मतलब इक्वेशन उसकी लिखोगे तो आएगा H positive plus one electron that should be give क्या बेटा हाफ ऑफ एच टू, और क्योंकि ये हमारा क्या है एस एच ई है, क्या है भाई स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड कंसर्न कर सकते हैं 298 केल्विन पर, तो प्रेशर हमारे पास क्या आ जाएगा बेटा 1 एटीएम। प्रेशर को क्या ले लेंगे 1 एटीएम, क्योंकि जब नहीं गिवन है केवल हमारी कंसंट्रेशन ऑफ हाइड्रोजन आयन को चेंज करने के बारे में बात कर रहा है, ठीक है। तो पहली कंडीशन पर अगर आप इक्वेशन लिखोगे तो हमारे पास क्या आएगा बेटा, इसकी equation E naught of cell, sorry E of cell, E of cell बराबर E naught minus zero point zero five nine one upon N log of product क्या है बेटा हाइड्रोजन का पार्शियल प्रेशर लोगे, पावर क्या आएगा बेटा one upon two upon H positive ion क्या बेटा कंसंट्रेशन। क्लियर है। हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है तो ई नॉट जीरो हो गया, मतलब फर्स्ट कंडीशन पर ई बराबर आ गया minus zero point zero five nine one, electron का चेंज वन है, लॉग ऑफ यहां से ले लेंगे तो ये आ जाएगा pressure one ATM power one upon two. अब क्योंकि हमारे पास पीएच बराबर कितना दिया है जीरो, पीएच बराबर जीरो होने का मतलब हमारे पास सीधा आ गया H positive ion concentration बराबर होता है tens power minus of pH, मतलब H positive concentration बराबर हो गया tens power minus of zero. Means उसकी वैल्यूएशन अगर यहां पर पुट करते हो तो तुम्हारे पास पहली कंडीशन में ई सेल मिल जाता है क्या बेटा जीरो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब हम लोगों से इसने कहा कि भाई यहां से हमें कैलकुलेट करना है पीएच बराबर सेवन के लिए, तो इसको रफ कर लेते हैं जरा। पीएच बराबर सेवन पर हमें इलेक्ट्रोड पोटेंशियल चाहिए, ठीक है। तो अभी भी प्रेशर जो होगा बेटा वो क्या रहा होगा, हमारे पास प्रेशर अभी भी क्या रहेगा वन एटीएम, ठीक है। अब यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर हमारे पास सेकंड कंडीशन में हम लोग यूज कर सकते हैं ई सेल बराबर क्या बेटा minus zero point zero five nine one upon one log of One upon H positive ion concentration. Second condition में इसने बोला है कि पीएच बराबर क्या है, सेवन। तो इसका मतलब H positive ion concentration कितना हो गया, ten power of minus seven. Clear है? इसको पुट करो तो ये आ जाएगा ई नॉट या ई सेल बराबर minus zero point zero five nine one, और इसको चाहो तो प्लस कर लो तो ये ऊपर आ जाएगा लॉग ऑफ क्या बेटा, H positive ion concentration. ठीक है भाई, ये ऊपर पूरा का पूरा आ गया। तो इसको लिख सकते हो zero point zero five nine one log of H positive concentration कितना है, टेंस पावर माइनस सेवन। तो माइनस सेवन आगे मल्टीप्लीकेशन में आ जाएगा zero point zero five nine one into minus seven, और हमारे पास जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी minus zero point four one volt. पहले हमारे पास जो पोटेंशियल था, पहली कंडीशन पीएच बराबर जीरो में, वहां पर ई नॉट हमने ई कैलकुलेट किया था क्या बेटा, जीरो। अब हमारे पास पोटेंशियल कितना आ गया है, जीरो पॉइंट फोर वन, जो कि निगेटिव में आया है, मतलब पोटेंशियल निगेटिव में होने का मतलब पोटेंशियल क्या कर रहा है, डिक्रीज। इसका मतलब हम लोग सीधे तौर पे ऑप्शन फोर्थ को टिक करेंगे कि भाई the potential is decrease by zero point four one volt. Got it बेटा। अगला क्वेश्चन हमारे पास गिवन है बेटा, how many electron flow when the current of five ampere pass through the conductor for 200 second. जब एक चालक में 200 सेकंड के लिए 5 एम्पियर धारा को प्रवाहित किया जाएगा तो कितने इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह होगा। तो हम लोगों ने पढ़ा था एक formula Q is equal to I into T, याद होगा आप लोगों को। यहां से हम लोग आवेश या चार्ज को कैलकुलेट करते हैं धारा और समय जो कि सेकंड में होता है उसके द्वारा। तो यहां पर एम्पियर कितना था बेटा, 5, कन्वर्ट सेकंड में मतलब 200। तो ये हमारे पास क्या आ गया बेटा, चार्ज। ये टोटल चार्ज है। और चार्ज ऑन वन इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज है वो 1.6 point six into ten power minus nineteen coulomb है। मैग्नीट्यूड देख रहे हैं, साइन को देखने की जरूरत नहीं है। तो अगर मैं इस पूरे चार्ज में से इस चार्ज को डिवाइड कर दूं तो मेरे को नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन मिल जाएंगे। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बराबर Q जो कि ऊपर से मिलेगा अपॉन 1.6 point six into ten power minus क्या बेटा 19, और इसको सॉल्व करोगे तो हमारे पास Q आ गया 5 इंटू टू हंड्रेड डिवाइड by आ गया 1.6 point six into ten power minus nineteen. Clear है? और यहां से जब हम लोग सॉल्व कर लेंगे तो हमारे पास आ जाएगा, ये वाला 19 ऊपर चला जाएगा और ये हमारे पास आ जाएगा कितना बेटा, ये हमारे पास आ गया कितना बेटा, यहां से आ गया पॉइंट एट, नाइनटीन ऊपर गया तो ये कितना बन गया ट्वेंटी वन, तो ये फाइव अपॉन क्या बन गया बेटा पॉइंट एट इंटू क्या बेटा टेंस पावर ट्वेंटी वन। इसको सॉल्व करोगे तो हमारे पास आ जाएगा फाइव बाई एट इंटू, हाँ बेटा अभी हम लोगों ने कैलकुलेट कर लिया था क्यू, क्यू बराबर हमारे पास कितना आ गया, क्यू बराबर हमारे पास आ गया, क्यू बराबर हमारे पास आ गया क्या बेटी, क्यू बराबर आ गया फाइव इंटू टू हंड्रेड, पांच गुणा दो सौ। और अगर मैं नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन निकालने हैं तो इस चार्ज को फाइव इंटू दो सौ को अपन डिवाइड कर दें किससे, चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन one point six into ten power minus nineteen से, तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा बेटा five upon eight into ten power of क्या भाई ट्वेंटी टू, और इसको सॉल्व कर लोगे तो आ जाएगी valuation six point two into ten power of क्या भाई ट्वेंटी वन, और आपका आंसर कौन सा हो जाएगा first. Now take the other question, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, the product form when the aqueous solution of the NaBr is electrolyzed in the cell having the inert electrode. अक्रिय इलेक्ट्रोड रखने वाले एक सेल में जब NaBr के जलीय विलयन को विद्युत अपघट्य किया जाएगा तो बनने वाले पदार्थ क्या होंगे। देखो बेटा हमारे पास NaBr है, NaBr का मतलब क्या हुआ, ये डिसोसिएट होगा किसमें बेटा, Na positive plus क्या भाई Br negative, क्योंकि एक्वस सॉल्यूशन है मतलब वाटर भी है, तो H2O dissociate हुआ किसमें भाई, H positive और क्या बेटा OH निगेटिव है। हम सभी को पता है अगर मैं एनायन के बारे में बात करूं तो डिस्चार्ज पोटेंशियल जो होगा, डिस्चार्ज पोटेंशियल जिसे कि आप लोगों ने डिस्चार्ज पोटेंशियल आप हम लोग लिख सकते हैं भाई Br negative less than discharge potential of क्या बेटा OH निगेटिव, मतलब OH निगेटिव बाद में डिस्चार्ज होगा और Br negative के डिस्चार्ज होने की टेंडेंसी क्या होगी ज्यादा। मतलब एनोड पर हम लोग कह सकते हैं कि कौन जाएगा भाई, Br negative जाएगा, किस फॉर्म में जाएगा भाई Br2, कौन सा भाई हाफ प्लस क्या रिलीज करेगा वन इलेक्ट्रॉन। जबकि कैथोड पर अगर बात करो तो कैथोड पर कौन कौन है भाई, Na positive और H positive है। H positive के डिस्चार्ज होने की टेंडेंसी क्या है ज्यादा, मतलब यहां पर क्या होगा H positive plus one electron convert होके क्या बनाएगा भाई हाफ ऑफ H2। तो भैया इलेक्ट्रोड पर कैथोड में क्या मिला H2 और एनोड पर क्या मिला Br2, और सॉल्यूशन के अंदर बच कौन कौन गया, Na बचा और OH बचा। मतलब अगर हमसे पूछा जाए प्रोडक्ट, इलेक्ट्रोड पर प्रोडक्ट नहीं पूछा है, टोटल प्रोडक्ट पूछे हैं, क्या मिलेगा भाई NaOH कहां पर सॉल्यूशन में, Br2 कहां पर एनोड पर, ठीक है भाई, और हमारे पास H2 कहां पर भाई कैथोड पर, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा H2 Br2 and NaOH, और आंसर आ जाएगा क्या बेटा थर्ड। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारे पास है, the weight of the silver displace by the quantity of current which displace the 5600 ml of the hydrogen and STP। आवेश की वह मात्रा जो एसटीपी पर 5600 ml hydrogen gas को विस्थापित करती है, वह आवेश की मात्रा एजी को कितने ग्राम विस्थापित करेगी? ठीक, आवेश की मात्रा समान है तो हम लोग फैराडे के द्वितीय नियम का अनुपालन कर सकते हैं, फैराडे के द्वितीय नियम को या सेकंड लॉ को अप्लाई कर सकते हैं। क्या लिख सकते हैं भाई? ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ क्या बेटा एजी बराबर ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ क्या बेटा H2, hydrogen gas को रिलीज किया है। ठीक है भाई, ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ H2। अगला अगर हम लोग देखें तो यहां से आ जाएगा हमारे पास ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ H2 का मतलब क्या हुआ बेटा, ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ H2 का मतलब हो गया, यहां पर आ जाएगा W of Ag upon weight of Ag क्या होता है 108, इसका एन फैक्टर क्या है 1। हाइड्रोजन गैस के लिए पूछा इसने, तो हाइड्रोजन गैस के लिए अगर देखें तो वॉल्यूम क्या है भाई 5600, तो इसको हम लोग अगर 1000 से तो ये आ जाएगा 5.6 लीटर, टोटल वॉल्यूम 22.4 और हाइड्रोजन गैस का एन फैक्टर कितना हो गया 2। तो यहां से आ गया हमारे पास W of AG बटे 108, ये आ गया कितना भाई 1/2, तो W of AG कितना आ गया बेटा 108 डिवाइड बाई 2, तो 108 डिवाइड बाई 2 का सीधा मतलब क्या हो गया भाई 58 ग्राम, मतलब आपका आंसर कौन सा हो जाएगा फर्स्ट। क्लियर है। अगला दे रखा है क्वेश्चन हमारे पास, silver is removed by the electrolysis from 200 ml of 0.1 m solution of AgNO3 by the current of 0.1 ampere. How long it will be take to remove the half of the silver from the solution? Silver AgNO3 का एक सॉल्यूशन हमारे पास गिवन है जो कि 0.1 m AgNO3 solution है और 200 ml उसका वॉल्यूम गिवन है हमारे पास। बोला इसकी Ag की अगर आधी मात्रा को निक्षेपित करना है, मतलब आधी मात्रा को निक्षेपित करना है तो कितना समय हमारे पास लगेगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग यहां पर इसके मोल निकाल लेते हैं। तो अगर हम लोग AgNO3 solution में मोल निकालने की कोशिश करें तो यहां पर हम लोग लिख सकते हैं क्या भाई, मोल बराबर हमारे पास क्या दे रखा है नॉर्मेलिटी इंटू क्या भाई वॉल्यूम इंटू क्या भाई एन फैक्टर। ठीक है, नॉर्मेलिटी कितनी है बेटा 0.1, वॉल्यूम कितना है 200 ml, तो 200 बटा क्या कर दिया 1000 लीटर में कन्वर्ट कर लिया, और एन फैक्टर होता है 1। तो यहां से अगर हम लोग कैलकुलेट करें तो 200 से हमारे पास कितना आ गया 0.2, 200 से हमारे पास यहां पर सीधे सीधे 100 और 100 कैंसिल हो जाएगा, तो ये आ जाएगा हमारे पास 0.2 डिवाइड बाई कितना आ गया बेटा 10, आपका आंसर आ गया 0.02 मोल। मतलब AgNO3 के टोटल सॉल्यूशन में 0.02 मोल थे। आधी मात्रा निक्षेपित करनी है, मतलब जो हमें डिपॉजिट करने हैं, डिपॉजिट करने हैं क्या भाई, मोल ऑफ क्या बेटा Ag तो Ag positive के जो मोल डिपॉजिट करने हैं वो इसकी जस्ट मात्रा का आधा हो गया, मतलब कितना आ गया भाई 0.01, ये कितना आ गया भाई 0.01, ठीक है। 0.01 मोल को हमें क्या करना है, निक्षेपित, ठीक। आप लोगों ने फॉर्मूला पढ़ा था W is equal to, हम लोगों ने पढ़ा W is equal to M I T upon N upon N into nine six five double zero, ये आपने निकाला था 96500। तो इसको अगर लिख दें तो W upon M, मतलब मोलर मास बराबर क्या हो गया भाई I T upon N into nine six five double zero, W upon one क्या हो गया मोल, तो ये आ गया 0.01 मोल। आई बराबर, आई हमारे पास सेम क्या बोल रहा है कि भाई how long it will be take the current, हमारे पास कितना करंट, कितना समय लगेगा, how of the half, अगर हमें आधी मात्रा को निक्षेपित करना है तो कितना समय हमारे पास लगेगा, ठीक है। तो अब बेटा यहाँ पर हमारे पास क्या निकालना है, हम लोगों को टी निकालना है, टी को कैलकुलेट करना है। तो टी को कैलकुलेट करने का सीधा तरीका क्या हो गया, नंबर ऑफ मोल गिवन है, आई बराबर कितना दे रखा है 0.18 एम्पियर, टाइम निकालना है, एन बराबर 1 इंटू क्या हो गया 96500। तो यहां से हमारे पास आई बराबर कितना आ गया, टी बराबर, टी बराबर आ गया 0.01 into nine six five double zero upon zero point one. तो 0.1 अगर ले लेंगे तो क्या आएगा 9650 क्या बेटा सेकंड, और 9650 सेकंड का मतलब हो गया हमारा आंसर कौन सा हो गया फोर्थ। अगला, अगला क्वेश्चन हमारे पास है, बोला है which statement is correct, कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। A solution of the copper sulfate can be stored in the iron vessel. Copper second sulfate के विलयन को आयरन पात्र में रख सकते हैं। सिंपल सी बात है, आप लोगों ने पढ़ा था कि जो हमारे ऊपर वाली मेटल होती है वो नीचे वाली मेटल से सॉल्ट के सॉल्यूशन से मेटल को प्रक्षेपित कर देती है। मतलब अगर हम लोग बात करेंगे तो Cu copper sulphate solution को जब हम लोग आयरन में रखेंगे तो मतलब हमारे पास आएगा CuSO4 plus हमारे पास क्या आ जाएगा बेटा <clears throat> Fe। Fe electrochemical series में ऊपर है, मतलब ये क्या करेगी भाई, यहां से, यहां से कॉपर को क्या कर देगी, डिपॉजिट कर देगी, तो बन जाएगा FeSO4 plus Cu। मतलब क्योंकि ये दोनों आपस में रिएक्ट कर जाएंगे इसकी वजह से यहां पर रखना सही नहीं है, मतलब ये स्टेटमेंट क्या है, गलत। अगला है an oxide layer of the zinc vessel can be easily removed by the washing with dilute HCl। Dilute HCl के साथ में अगर ऑक्साइड लेयर को हम लोग करें तो आसानी से रिमूव हो सकता है, गलत है। हाइड्रोजन के ऊपर जितनी भी मेटल है उनका ऑक्साइड जो होता है वो प्रोटेक्टिव होता है, जिसकी वजह से वो फर्दर रिएक्शन नहीं करता। मतलब ये भी पॉसिबल नहीं है कि जिंक के पात्र के ऊपर ऑक्साइड की परत को तनु HCl के द्वारा घोल करके सरलता से हटाया जा सके, ठीक है। अगला है molten B R PbBr2 is a good conductor of electricity because it contain the free ion. बिल्कुल शायद बात सही है, आप लोगों ने इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़ा होगा कि जब हम लोग नीचे जाते हैं तो आयनिक कैरेक्टर बढ़ता है, मतलब एग्जैक्टली PbBr2 जो है वो क्या बना रहा है भाई, Pb plus two plus twice of Br minus बना रहा है, मतलब इसके अंदर आयंस प्रेजेंट है, फ्री आयन प्रेजेंट है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस पॉसिबल है। फोर्थ क्वेश्चन है, in the reaction H plus half H two L I H hydrogen is act as a reducing agent. बिल्कुल गलत बात, यहां पर लिथियम का ऑक्सीडेशन नंबर कितना है, जीरो, और यहां पर क्या है भाई, प्लस वन, मतलब लिथियम का क्या हो रहा है बेटा, ऑक्सीडेशन हो रहा है, मतलब हाइड्रोजन जो है वो एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ना कि रिड्यूसिंग एजेंट। तो हमारा कौन सा आंसर करेक्ट हो गया बेटा, फोर्थ। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन तो बड़ा आसान सा सिंपल सा हमारे पास गिवन है। क्या कहने की कोशिश कर रहा है, कोशिश कर रहा है consider the following galvanic cell. Following galvanic cell को हमें देखना है। बोला है by what value of the cell voltage can change from the concentration of ion of anode and cathode compartment with both increase by the factor of 10 at 298 kelvin. मतलब अगर कैथोड और एनोड पर जो भी आयंस हैं उनकी कंसंट्रेशन को हम लोग by the factor of 10 से बढ़ाएं, किससे बढ़ाएं भाई, बाय the factor of किससे बढ़ा दें, 10 से बढ़ा दें, तो उनकी सांद्रता को अगर 10 से बढ़ा दिया जाए तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल में क्या चेंज संभव है या क्या चेंज पॉसिबल हो सकता है। हाँ बेटा, तो हम लोग को चेंज देखना है कि अगर इतना कर दिया तो क्या होगा। तो यहां देखो बेटा, हमारे पास जो सेल बनेगा उसमें अगर हम लोग एनोड चैम्बर पर देखें, एक बार फिर से देख लेते हैं एनोड चैम्बर को। एनोड चैम्बर में क्या हुआ है, हाइड्रोजन गैस आ रही है और क्या बना रही है भाई, H gas को। तो एनोड चैम्बर में बन कौन रहा है भाई, H positive, सही बात है। यहां पर क्या हो रहा है, Cl2 gas आ रही है, इसका मतलब CO2 gas का रिडक्शन हो रहा है क्योंकि ये कैथोडिक चैम्बर है, मतलब यहां पर आयन कौन सा बन रहा है, Cl negative. तो अगर हम लोग सेल को लिखने की कोशिश करेंगे तो सेल क्या लिख सकते हैं बेटा, E नॉट बराबर, sorry, E is equal to E naught minus zero point zero five nine one upon N log of क्या बेटा, H positive आया कहां पर भाई, एनोड पर, और Cl negative कहां आया, कैथोड पर। अपॉन अगर लिखे तो Cl2 power one by two और H2 power क्या भाई, वन बाई टू। मतलब अगर हमने रिएक्शन को कुछ इस तरह से लिख दिया, H2 is convert या half H2 is convert in form of H and half Cl2 is convert in form of क्या बेटा, Cl minus. Clear है? तो इनको तो हम लोग वन एटीएम ले लेंगे, तो यहां से आ जाएगा E not E cell बराबर E naught minus zero point zero five nine one upon one log of क्या भाई, H positive ion concentration into Cl negative ion concentration. अब दो इक्वेशन बना लें, इसको हम लोग ले लें E1, और जब 10 टाइम्स बढ़ा रहे हैं तो क्या आ जाएगा भाई E2, E2 बराबर E naught minus zero point zero five nine one upon one log of, इसको भी 10 टाइम्स मतलब 10 H positive, और यहां पर भाई क्या भाई 10 Cl negative. इन दोनों इक्वेशन को अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो हमें फाइनल आंसर अपना मिल जाएगा कितना भाई, फाइनल आंसर हमारे पास आ जाएगा, that is final answer minus is zero point one one eight eight two, मतलब हमें फाइनली हम लोग को उसी वाले इक्वेशन को सॉल्व करके वैल्यू को निकाल लेना है। ठीक है बेटा, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, बोला है in the adjacent diagram of the electrolytic cell contain 1 litre of the, uh, 1 M copper sulphate solution. If 0.4 mole of the electron is passes through the cell, the concentration of the copper passes after the change will be. दिए गए चित्र में वैद्युत अपघट्य के एक जलीय विलयन में एक जलीय 1 एम कॉपर सल्फेट का विलयन 1 लीटर रखता है। यदि सेल के द्वारा इलेक्ट्रॉन के 0.4 मोल को प्रवाहित किया जाए तो आवेश प्रवाहित होने के बाद में कॉपर आयन की सांद्रता के बारे में बात करनी है। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, I think so. यहां पर भी क्या हो रहा है, कॉपर का ऑक्सीकरण, और यहां पर क्या हो रहा है, कॉपर का अपचयन, मतलब इधर हो रहा है ऑक्सीडेशन और इधर क्या हो रहा है, रिडक्शन। जितने ग्राम इक्विवेलेंट एनोड से निकलेंगे Cu positive के, उतने ग्राम इक्विवेलेंट कैथोड पर क्या हो जाएंगे, deposit. Means no need of calculation, कुछ भी कैलकुलेशन की जरूरत नहीं है। हम लोग सीधे कह सकते हैं कि सांद्रता में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा, there is no change in concentration. So पहले कंसंट्रेशन कितनी थी भाई हमारे पास, 1 M copper sulphate 1 litre solution, और बाद में भी 1 होगी, मतलब नो नीड ऑफ कैलकुलेशन। सीधा कॉन्सेप्ट है कि जितने ग्राम इक्विवेलेंट एनोड और कैथोड सेम है, इलेक्ट्रोलाइट सेम है, मतलब जितने ग्राम इक्विवेलेंट कैथोड से डिपॉजिट हुए उतने ही ग्राम इक्विवेलेंट एनोड से निकले, मतलब आंसर आ जाएगा क्या बेटा, थर्ड। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन अगला हमारे पास क्या गिवन है, कह रहा है कि <clears throat> a solution containing 1 mole per litre of each copper दे रखा है, AgNO3 है, Hg है, being electrolyzed by using the inert electrode, the values of the standard electrode potential are given. Standard electron potential का मान हमारे पास गिवन है। Ag का क्या है, पॉजिटिव 0.8, Cu का क्या है 0.34, इसका क्या है पॉजिटिव 0.79 और इसका क्या है माइनस का 2.37। बोला है the increasing voltage the sequence of the deposition of metal on cathode. किस मेटल का डिपॉजिटेशन कैथोड पर होगा? सिंपल सी बात है, वो मेटल ज्यादा आसानी से डिपॉजिट होगी जिसका एसआरपी, जिसका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल क्या होगा भाई, ज्यादा होगा। जिसका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल क्या होगा, ज्यादा, मतलब मोर पॉजिटिव होगा। या जिसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल क्या होगा बेटा, कम, जिसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कम है और स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल क्या है, ज्यादा, वो आसानी से डिपॉजिट हो जाएगी। मतलब अगर मैं इसको एसआरपी के टर्म्स में लिख लूं तो या वैसे भी सॉल्व कर सकते हैं। अगर इसका एसआरपी लिखोगे तो हमारे पास है एजी से एजी पॉजिटिव ऑक्सीडेशन पोटेंशियल हमारे पास गिवन है, एचजी से Hg positive oxidation potential given है, कॉपर से copper two positive oxidation potential given है, एमजी से Mg two positive oxidation potential given है, और यहां पर हमें सीक्वेंस ऑफ और solution containing the 1 mole of each ये हमारे पास गिवन है। यहाँ पर जो पोटेंशियल आपको पेपर में दिखाई देगा वो निगेटिव वैल्यूएशन के साथ होगा। ये होगा माइनस जीरो पॉइंट एट, ये होगा माइनस जीरो पॉइंट सेवन nine, ये होगा माइनस जीरो पॉइंट थ्री फोर और ये होगा प्लस का टू पॉइंट थ्री सेवन। ठीक है, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल दे रखा है, अगर हम लोग इसको रिडक्शन पोटेंशियल में कन्वर्ट कर दें तो सबसे ज्यादा रिडक्शन पोटेंशियल किसका आएगा भाई? हमारे पास सबसे ज्यादा रिडक्शन पोटेंशियल आ जाएगा एजी का, उसके बाद किसका आएगा एचजी का, उसके बाद किसका आएगा कॉपर का, और उसके बाद आएगा मैग्नीशियम का। मतलब डिपॉजिट होने की टेंडेंसी सबसे ज्यादा होगी एजी की, उसके बाद एचजी की, उसके बाद कॉपर की, और एमजी डिपॉजिट नहीं होगा क्योंकि यहां पर डाइल्यूट सॉल्यूशन गिवन है और हमें पता है कि एमजी का जो पोटेंशियल है वो as compare to, as compare to हम लोग कह सकते हैं कि हाइड्रोजन से कम है, मतलब वो निगेटिव वैल्यूएशन के साथ है, इसलिए एमजी कभी भी डिपॉजिट नहीं होगी। तो कुछ बच्चे ये आंसर करने की कोशिश करेंगे लेकिन इस आंसर में एमजी गलत है क्योंकि एमजी का डिपॉजिटेशन पॉसिबल नहीं हो सकता सॉल्यूशन फेज पर, हर समय वो मॉल्टन हमारा डिपॉजिटेशन पॉसिबल हो सकता है, जिसकी वजह से हमारा आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा बेटा, थर्ड। ठीक है, अगला, अगला क्वेश्चन हमारे पास गिवन है, कह रहा है कि एक सेल है Mg two positive M, Zn Mg two positive M, the EMS has been found to 1.60 volt, the E naught of the cell, हमें E naught of the cell को कैलकुलेट करना है, हमारे पास EMF given है। तो बेटा यहां पर हम लोग लिख सकते हैं EMF E बराबर E naught minus zero point zero five nine one, number of electron का एक्सचेंज 2 है, लॉग ऑफ क्या बेटा Mg two positive ion concentration upon, यहां पर लिख सकते हैं क्या बेटा हम लोग Zn two positive ion concentration. Clear है? अब दोनों तरफ कंसंट्रेशन वन एम और वन एम हमारे पास हो गई, तो यहां पर हमारे पास कितना आ गया बेटा, ये हमारे पास कितना दे रखा हैज बीन फाउंड, तो ये हो गया 1.60 और यहां पर हमारे पास ई नॉट आ गया, ये आ गया हमारे पास माइनस का zero point zero five nine one upon two log of one upon one, मतलब लॉग वन तो ये पूरी वैल्यू जीरो हो गई, तो ई नॉट ऑफ सेल कितना आ गया 1.6 वोल्ट। सीधा सीधा हमारे पास कितना आ गया बेटा 1.60 वोल्ट, और आंसर हमारे पास क्या आ गया भाई सेकंड। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन अगला हमारे पास है H2O2 fuel cell reaction is occurs at the cathodic is. H2O2 ईंधन सेल में कैथोड पर घटित होने वाली अभिक्रिया क्या है, कौन सी हमारे पास जो है वो अभिक्रिया कैथोड पर घटित हो रही है? तो बेटा कैथोड पर हर समय क्या होता है रिडक्शन, जहां पर H2O, H2O2 किसमें कन्वर्ट हो जाता है OH निगेटिव, ऑक्सीजन क्या था जीरो था, यहां से कहां पर चला जाएगा बेटा माइनस टू, मतलब इसका क्या हो जाएगा रिडक्शन, जिसकी वजह से ये हमारी कौन सी होगी कैथोड पर होने वाली केमिकल रिएक्शन कहलाएगी। क्लियर है? ओके, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, the minimum voltage required to electrolyse alumina in the Hall process. Minimum voltage हमें रिक्वायर्ड है एल्यूमिना जो कि हॉल प्रोसेस के लिए हमारे पास गिवन है। तो यहाँ पर हम लोग फॉर्मूला लगाएंगे डेल जी, डेल जी बराबर minus of N F E naught, ठीक है। अगर हॉल प्रोसेस की रिएक्शन को लिखने की कोशिश करें जहां पर हम लोग एल्यूमिना का हम लोग एक्सट्रैक्शन करते हैं, एल्यूमिना के एक्सट्रैक्शन की अगर हॉल प्रोसेस रिएक्शन को लिखा जाए तो बेटा हॉल प्रोसेस हमारे पास होता है A L two O three alumina plus coke के साथ में इसका रिडक्शन करा देते हैं, कार्बन रिडक्शन प्रोसेस है, यहां से बनता है A L plus C O two, ठीक है। सी ओ टू के साथ में हम लोग रिएक्शन ले लें इसको, तो इसको ट्वाइस कर लें अगर हम लोग, तो हमारे पास एल्यूमिनियम कितना हो जाएगा बेटा फोर, और हमारे पास कार्बन ऑक्सीजन हो गया सिक्स, और कार्बन को हमने क्या कर दिया थ्री ए कर लिया, तो ये भी थ्री हो गया। इन शॉर्ट अगर हम लोग देखें तो ये हमारा सॉलिड है, ये हमारा सॉलिड है, मतलब डेल जी ऑफ फॉर्मेशन हम लोग कह सकते हैं। या इसका क्या है भाई, आ, हमारे पास एल्यूमिना के लिए फॉर्मेशन की एंथैल्पी गिवन है दोनों के लिए। तो यहाँ पर अगर निकालें तो सबसे पहले निकाल लेंगे del G. The minimum voltage required for the electrolysis in alumina is given that इतना हमारे पास ये गिवन है डेल जी के फॉर्म में, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा डेल जी ऑफ रिएक्शन बराबर सीधा सीधा हमारे पास क्या हो जाएगा बेटा, ये हमारे पास से क्या, आ, ये भी सॉलिड है, यहाँ पर हमारे पास फॉर्मेशन ऑफ एल्यूमिना, यहाँ पर हमारे पास एल्यूमिना का दे रखा है, ये तो निश्चित हो गया, तो ये हो गया हमारे पास क्या del G naught of, del G naught of हम लोग क्या कर देंगे product minus del G naught of क्या बेटा रिएक्टेंट, ठीक है। तो डेल जी not product हमारे पास कितना आ गया टू इंटू एल्यूमिना के लिए कितना है पंद्रह बीस, मतलब one hundred, one thousand five hundred twenty minus अंदर हमारे पास ये वैल्यूएशन निगेटिव वैल्यूएशन है, ठीक है। और ये हो गया हमारे पास थ्री इंटू इसका दे रखा है माइनस का थ्री नाइनटी फोर, क्लियर है। यहां से जब डेल जी निकाल लेंगे तो यहां पर अब हम लोग को जरूरत पड़ेगी किसकी भाई, एन की। तो अगर हम लोग देखें तो ओवरऑल एल्यूमिना ये था तीन के फॉर्म में था, तो ये क्या था भाई फोर ऑफ ए एल कितना भाई थ्री पॉजिटिव, किसमें कन्वर्ट हुआ है फोर ऑफ ए एल में, तो कितने इलेक्ट्रॉन इसने एक्सेप्ट किए हैं ट्वेल्व इलेक्ट्रॉन, मतलब यहां पर एन की वैल्यूएशन जब रखोगे तो डेल जी बराबर क्या आ जाएगा minus of N F E, E naught हमें कैलकुलेट करना है, डेल जी यहां से कैलकुलेट कर लोगे, एन की वैल्यू ट्वेल्व हो जाएगी। ओवरऑल कैलकुलेट करके प्रोसेस का अगर वो निकालोगे तो ये कितना आ जाएगा भाई वन पॉइंट सिक्स वोल्ट, कैलकुलेट करके आंसर आ जाएगा I think, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारे पास दे रखा है, during the electrolysis of the fused chloride the reaction will take place. बेटा फ्यूज्ड सोडियम क्लोराइड है, जैसा कि अभी हम लोग एक क्वेश्चन कर रहे थे कि कौन सी मेटल डिपॉजिट होगी, तो मैंने बोला था कि मैग्नीशियम क्लोराइड या मैग्नीशियम के किसी भी सॉल्ट का डिपॉजिटेशन केवल फ्यूज स्टेट में पॉसिबल है, सॉल्यूशन स्टेट पर पॉसिबल नहीं है। कि सॉल्यूशन स्टेट पर क्या प्रेजेंट है बेटा, वाटर प्रेजेंट है, जहां पर हाइड्रोजन का डिपॉजिटेशन होगा जबकि मैग्नीशियम का डिपॉजिटेशन नहीं होगा, क्योंकि मैग्नीशियम का एसआरपी नेगेटिव है और हाइड्रोजन का एसआरपी क्या है जीरो, जिसका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल ज्यादा होता है उसका डिपॉजिटेशन क्या हो जाता है easy. Okay, NaCl, NaCl convert हुआ किसमें भाई, Na positive और किसमें भाई? Cl negative. अगर हम लोग बात करेंगे एनोड पर, तो एनोड पर क्या होगा? एनोड पर Cl negative convert होगा हाफ ऑफ Cl2 और क्या रिलीज कर देगा? वन इलेक्ट्रॉन। जबकि कैथोड पर कौन जाएगा मॉल्टन स्टेज में? Na positive accept करेगा वन इलेक्ट्रॉन को और कन्वर्ट क्या कर देगा भाई? Na। हमसे पूछा है कि कौन कौन सी रिएक्शन सही है, बोला कि भाई एनोड पर Cl होना चाहिए, एनोड पर Cl से Cl negative half Cl negative, मतलब ये सही है। और कैथोड पर हमारा सोडियम से पॉजिटिव से ये बनना चाहिए, मतलब हमारा थर्ड आंसर क्या होगा बेटा? Correct third answer is correct answer. Okay ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, which of the following is not the anodic reaction. निम्न में से कौन सी अभिक्रिया एनोड पर नहीं होगी? सबको पता है भाई एनोड पर क्या होता है? ऑक्सीडेशन। क्या होता है? ऑक्सीडेशन होता है। तो जहां जो ऑक्सीडेशन नहीं है वो एनोड पर नहीं हो रहा। ठीक है भाई, ये प्लस इलेक्ट्रॉन होगा। ठीक है, चला देखते हैं। एजी से एजी बन रहा है, एजी से एजी, मतलब एजी यहां पर क्या था? प्लस वन पर, यहां पर जीरो, मतलब ये क्या हो रहा है? रिडक्शन। तो ये एनोड पर पॉसिबल नहीं है, ये कहां होगी भाई? कैथोड पर। यहां भी ऑक्सीडेशन, यहां भी ऑक्सीडेशन, यहां पर माइनस टू से यहां पर जीरो, मतलब ये भी सही है। ठीक है, ये वाला भी क्या है भाई? ऑक्सीडेशन की तरफ जा रहा है, माइनस से जीरो की तरफ, मतलब हमारा जो ऑप्शन फर्स्ट है वो एनोड सेल रिएक्शन पॉसिबल <coughs> नहीं हो सकती। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of which process is involve in corrosion. कौन सा प्रोसेस कोरिजन के संरक्षण से संबंधित है? पहला है brown deposit on the iron articles, भूरे निक्षेपण का निर्माण। उसके बाद है green deposited battery terminal, battery terminal पर हरा निक्षेपण। उसके बाद है हमारे पास black deposition of iron coil, सही है। और उसके बाद है ऑल ऑफ एबो। सिंपल सी बात है, सभी के सभी आयरन पार्टिकल भी ब्राउन के फॉर्म में आता है, बैटरी पर ग्रीन ग्रीन जमा हो जाता है, वो भी कोरिजन की वजह से है। और सिल्वर बाहर रख दो तो कोरेजन करने लगता है, संरक्षक करने लगता है, संरक्षण करने लगता है, जिसकी वजह से क्या हो जाता है भाई? ब्राउन। सबके सब क्या है भाई? सबके सब हमारे एग्जाम्पल हैं किसके भाई? कोरेजन के। कोरेजन के एग्जाम्पल हमारे सभी के सभी होंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। The corrosion of iron is favoured by, iron का संक्षारण को प्रेषित किया जाता है, मतलब कि कौन सा, कौन से बढ़िया होते हैं? The presence of the moisture, भैया वाटर नहीं होगा तो ऑब्वियस सी बात है ड्राई स्टेट पर कभी भी कोरिजन पॉसिबल नहीं होता। Presence of impurity in iron, ये भी बात सही है। उसके बाद है presence of CO2 in air in the saline water, सही बात है। मतलब हमारे क्या हो गए? ऑल ऑफ these, सभी के सभी हम लोग बोल सकते हैं ऑब्जेक्ट is favoured by, सभी के सभी जो हैं वो कोरिजन को क्या कर रहे हैं बेटा? फेवर कर रहे हैं। अगला देखते हैं, अगला हमारे पास क्या है, the chlorine gases passes into the solution of containing Na, KF, LiF, Br, CaCO3 is added. Initially the colour of CSCl3 layer is, initially colour of CSCl3 layer हो जाता है। यार सिंपल सी बात है, अगर मैं Cl2 को यहाँ पर क्या कहते हैं डिसॉल्व कराऊंगा, पास कराऊंगा, किससे भाई, KF, KBr और, अ, Br2 solution के साथ, तो यहाँ पर जो वायलेट कलर जनरेट होता है क्योंकि आयोडीन रिलीज हो जाएगा, Cl2 real release with react with Ki और यहां से प्रोड्यूस कर देगा क्या भाई, KCl plus I2, और I2 की वजह से क्या होता है भाई, हमारे पास वायलेट कलर जनरेट होता है। Br2 भी रिलीज होगी लेकिन उसका कलर क्या होगा, ब्राउन होगा, ठीक है। F2 का रिलीज पॉसिबल नहीं है, मतलब ये ऑप्शन करेक्ट हो जाता अगर यहां पर क्या होता भाई, ब्राउन होता, क्योंकि Br2 brown colour होती है। इसका मतलब हमारा आंसर क्या आएगा भाई, violet colour of I2। Next अगला क्वेश्चन है हमारे पास, if E naught of Fe2 oblique Fe, और यहां पर हमारे पास Fe2 से ये दे रखा है, then हमें इस सेल की रिएक्शन को कैलकुलेट करना है। तो पहला वाला क्या है बेटा, Fe2 gives क्या भाई, Fe, यहां पर क्या है, दो इलेक्ट्रॉन, ठीक है। उसके बाद है Fe2 से हमारे पास क्या है, Fe3, Fe2 oblique क्या है, Fe, Fe3 oblique Fe2, तो Fe3 से क्या है भाई, Fe2, तो यहां पर क्या आ गया, वन इलेक्ट्रॉन, और इस इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को हमें कैलकुलेट करना है। तो अगर हम लोग चाहें तो डायरेक्टली लगा सकते हैं ई कैथोड और ई एनोड। तो यहां से यहां पर हमारे पास क्या बन जाएगा भाई, एक बन जाएगा ये हमारे पास, ये बन जाएगा हमारे पास एनोड, क्योंकि ऑक्सीडेशन हो रहा है। और जब हम लोग यहां से ये वाला बात करेंगे तो ये क्या बन जाएगा बेटा, कैथोड। मतलब दो सेल हमारे पास बन रहे हैं, दोनों का पोटेंशियल हमारे पास गिवन है। पहला हमारे पास गिवन है Fe3 से Fe2 positive जा रहा है, और दूसरा है Fe से कहा जा रहा है भाई, Fe2 positive. तो ये बन गया हमारा कैथोड और ये क्या बन गया, कैथोड एनोड। तो कैथोड और एनोड को ऐड कर दो, हमारा क्या मिल जाएगा भाई, आंसर। और ये आंसर हमारे पास आ जाएगा 1.212। सीधा करना है, ई not of cell बराबर ये बन गया हमारा क्या भाई, कैथोड, और ये बन गया क्या भाई, एनोड। तो यहां पर लिख दोगे ई not of cathode या E naught of anode, E naught of anode plus E naught of क्या भाई, कैथोड। यहां पर पोटेंशियल रखोगे ई not of क्या भाई, Fe oblique Fe क्या बेटा, 2 पॉजिटिव, और यहां पर रखोगे कौन सा भाई, Fe3 positive oblique क्या भाई, Fe2 positive. हमारे पास इक्वेशन आ जाएगी ये वाली, ठीक है बेटा, ओके।
अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन दे रखा है the salt bridge of the KCl is used because, salt bridge of KCl use किया जाता है। आप सभी को पता है कि उनकी आयनिक मोबिलिटी सेम होती है और ट्रांसपोर्ट नंबर भी इक्वल होता है, जिसकी वजह से आसानी से वो न्यूट्रलिटी को मेंटेन कर सकते हैं। आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास दे रखा है, फिर से वही क्वेश्चन है, the half cell reaction हमारे पास गिवन है Zn से Zn2 positive. अब हमें Fe2 positive और ये बनाना है, मतलब हमें चाहिए ये वाला, क्या क्या चाहिए भाई? E not of क्या भाई Fe2 positive oblique Fe, मतलब ये हो गया हमारे पास कौन सा भाई? एनोड, और E naught of Zn oblique Zn2 positive, sorry ये हो गया हमारे पास कैथोड, रिडक्शन हो रहा था ना बेटा, ये हो जाएगा Zn2 positive oblique Zn, ये लिख सकते हैं E naught of Zn oblique Zn2 positive, और ये हमारे पास क्या हो गया? कैथोड। ठीक है, तो हमारे पास ये वाली दे रखी है एनोड के फॉर्म में, ये वाला हमें कैथोड में कन्वर्ट करना है, तो कुछ नहीं करो, इसको उल्टा कर दो। तो अगर हम लोग इसको लिखेंगे तो ये आ जाएगा E naught of Fe oblique Fe2 oblique Fe, जो कि रिएक्शन में हमारे पास यही है, बराबर हो जाएगा कितना? माइनस का 0.41, मतलब ये माइनस का 0.41 और वो प्लस का 0.76, वो हमारे पास क्या हो गया? प्लस का 0.76, तो हमारे पास आंसर फाइनल बन जाएगा 0.35। क्लियर है? नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। अगला बॉल हमारे पास दे रखा है the standard reduction potential values of element A B C. Reduction potential दे रखा है ए बी सी का, ए का हमारे पास पॉजिटिव है, बी का हमारे पास माइनस का है और सी का सबसे ज्यादा माइनस का है। ठीक है, the order of increasing of reducing power, reducing power हम लोगों ने पढ़ा था कि रिड्यूसिंग पावर उसका ज्यादा जिसका एसआरपी कम, तो सबसे बेहतर रिड्यूसिंग एजेंट कौन सा हो जाएगा? सी, उसके बाद क्या आ जाएगा? बी, और सबसे कम होगा क्या भाई? ए। तो सबसे बेहतर सी, सी के बाद बी और बी के बाद ए। आंसर हमारे पास कौन सा बन जाएगा बेटा? सबसे बेहतर, सॉरी ओ इसका दे रखा है 0.35, तो यहां पर सबसे बेहतर कौन सा आ गया भाई? बी, बी के बाद कौन सा? सी, बी का कितना था? बी का था माइनस का 2.5, सी का कितना है? माइनस का 0.5 और ए का कितना है भाई? ए का है प्लस का 0.68। तो सबसे बेहतर बी, बी के बाद सी, सी के बाद ए, क्योंकि रिड्यूसिंग स्ट्रेंथ जो होती है वो एसआरपी के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। आंसर क्या बन जाएगा? फोर्थ। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखना है, how much will be the potential of the half cell Cu2 positive oblique Cu is change if it is diluted at 298 Kelvin by the 100 times। अगर 100 टाइम्स से इसको डाइल्यूट कर दिया जाए तो कितना चेंज हो जाएगा? अगर हम लोग चेंज को कैलकुलेट करें तो यहां पर हम लोग लिखेंगे इसका सेल क्या लिखोगे भाई? E is equal to E naught, जो कि चेंज नहीं होगा, minus of 0.0591 upon N log of क्या बना रहा है भाई? Cu2 से कहां जा रहा है, Cu की तरफ। तो ये Cu2 positive oblique Cu का मतलब हो गया ऊपर Cu और नीचे क्या भाई Cu2 positive. तो इसको लिख सकते हो E naught minus zero point zero five nine one upon two log of क्या बेटा one upon Cu two positive. ठीक है, इसको अगर थोड़ा सा पॉजिटिव वे में लिखो तो लिख सकते हो E बराबर E नॉट, अब यहां पर E1 ले लो माइनस, या यहीं से E नॉट निकाल लेंगे, ये आ जाएगा हमारे पास zero point zero five nine one upon two की जगह इसको प्लस कर दो, लॉग ऑफ क्या कर दो भाई Cu2 positive. Suppose पहले कंसंट्रेशन C थी या वन मोलर थी, अब अगर हंड्रेड टाइम्स तुमने क्या कर दिया डाइल्यूट, तो concentration ten power minus two times कम हो गई भाई। कंसंट्रेशन बराबर क्या था एन अपॉन we था भाई, पहले वॉल्यूम we था, वॉल्यूम हंड्रेड we हो गया, तो इसका मतलब क्या हुआ concentration ten power minus two times क्या हो गई कम, मतलब जो C2 होगा वो C by क्या हो जाएगा हंड्रेड आ रहा है भाई। इस वैल्यू को यहां पर पुट कर लोगे और जब वैल्यू को पुट कर लोगे, ठीक है, तो यहां पर वैल्यू को पुट करो, ये C1 लो लो, तो पहला वाला हमारे पास आ गया E1 बराबर E naught minus की जगह plus zero point zero five nine one upon two log of C। अब आ गया E2 बराबर E naught plus zero point zero five nine one upon two log of C by क्या भाई हंड्रेड। इसको सॉल्व करोगे तो हमारे पास लास्ट वैल्यूएशन आ जाएगी, डिक्रीज करेगा माइनस पर आएगा तो आंसर आ जाएगा second, decrease by 59 mega milli volt. Clear है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हम लोग डिस्कस करें क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 है, what is the potential of the cell containing two hydrogen electrode as represented below. नीचे प्रदर्शित किए गए दो हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड युक्त सेल का विभव क्या होगा। ठीक है, यहाँ पर हमारे पास है हाइड्रोजन गैस है और H positive ion है जिसकी सांद्रता हमारे पास जो एनोडिक पार्ट है वहां पर हमारे पास कितनी है बेटा टेन पावर माइनस एट है, और दूसरी तरफ H positive ion H2 में कन्वर्ट हो रहा है और यहाँ पर हमारे पास जो हाइड्रोजन है उसकी सांद्रता कितनी है बेटा टेन पावर माइनस थ्री है। ठीक है, तो अगर हम लोग इसका सेल लिखेंगे तो हमें पता है कि हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है, यहाँ पर हम लोग कह सकते हैं कि गैस का जो प्रेशर होगा वो हमारे पास वन एटीएम होगा। ठीक है, तो इसको अगर हम लोग लिखें तो सबको पता है कि जो हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है उसके लिए मानक विभव या हम लोग बोल सकते हैं कि स्टैंडर्ड पोटेंशियल की जो वैल्यूएशन है वो कितनी है बेटा जीरो। तो अगर इक्वेशन लिखी जाए तो आएगा ई सेल बराबर E naught cell minus E naught cell minus zero point zero five nine one upon N, और यहां पर अगर हम लोग बात करें तो एनोड पर कंसंट्रेशन हमारे पास आ जाएगा टेन पावर माइनस एट, और कैथोड पर जो कंसंट्रेशन है वो कितनी है बेटा, टेन पावर माइनस थ्री, और एन की वैल्यू हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के लिए कितनी हो जाएगी बेटा, वन, और ई नॉट क्या हो जाएगा, जीरो। ये आ जाएगा हमारे पास ई सेल बराबर minus zero point zero five nine one upon one log of ten power minus three ऊपर चला जाएगा बेटा, तो ये कितना आ जाएगा, ten power minus of eight. Clear है। अब यहां से अगर हम लोग मल्टीप्लीकेशन कर लें तो ये हमारे पास कितना बन गया बेटा, ई सेल बराबर minus of zero point zero five nine one और लॉग को इधर ले लोगे तो कितना आ जाएगा बेटा हमारे पास into ten power minus eight, तो माइनस एट बाहर आ जाएगा और ये हो जाएगा log of ten base ten. Ten base ten की वैल्यू कितनी होती है बेटा, वन। तो ओवरऑल अगर हमें सेल पोटेंशियल कैलकुलेट करना है तो वो हमारे पास कितना आ जाएगा, ई सेल बराबर माइनस माइनस प्लस हो जाएगा zero point zero five nine one और ये हमारे पास बचेगा टेन पावर फाइव, सॉरी तो ये टेन पावर फाइव आ गया, तो फाइव का मल्टीप्लीकेशन हो गया और इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा zero point two five nine volt. I think आसानी से सॉल्व कर लिया होगा। डन बेटा। क्वेश्चन नंबर 26 हमारे पास है, the position of the some metals in the electrochemical series in decreasing order of electropositive character are given. हमारे पास इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर के फॉर्म में दे रखा है। वैद्युत धनात्मक अभिलक्षण के अवरोही क्रम में वैद्युत रासायनिक श्रेणी में कुछ धातुओं को व्यवस्थित किया गया है। सबसे पहले हमारे पास मैग्नीशियम है, उसके बाद एल्यूमिनियम है, फिर जिंक है, फिर कॉपर है, फिर एजी है। अब बोला है कि अगर हम लोग एल्यूमिनियम नाइट्रेट के एक विलयन को के विलयन को एक कॉपर की चम्मच से हिलाते हैं तो क्या घटित होगा। सभी ने पढ़ा है कि इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में जो ऊपर वाली मेटल होती है या जो ऊपर वाली धातु है वो नीचे वाले धातु के लवण से या जो मेटल सॉल्ट है उससे जो मेटल है उसको डिस्प्लेस करती है। यहाँ पर हम लोग कॉपर को हम लोग सिंपली AgNO3 के केस में या एल्यूमिनियम के केस में ऐड कर रहे हैं, मतलब हम लोगों ने AlNO3 whole thrice पर कॉपर को ऐड किया। ऑब्वियस सी बात है ये हमारी क्या है बेटा, लोअर मेटल है, ईसीएस में नीचे है, जबकि एल्यूमिनियम हमारे पास ईसीएस में ऊपर है। मतलब कॉपर एल्यूमिनियम के साथ में किसी तरह की डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन को परफॉर्म नहीं करेगी। इसका मतलब कॉपर और एल्यूमिनियम के बीच में किसी भी टाइप का कोई भी रिएक्शन नहीं होगा। मतलब ये तीनों के तीनों ऑप्शन तो हमारे पास पॉसिबल नहीं है, क्योंकि यहाँ पर कोई भी हमारे पास रिएक्शन संभव नहीं है, कोई भी रिएक्शन पॉसिबल नहीं है। मतलब इसका जो करेक्ट आंसर आएगा वो क्या आएगा, <clears throat> no reaction between the aluminium nitrate and copper solution. क्यों? क्योंकि एल्यूमिनियम नाइट्रेट में जो एल्यूमिनियम है वो अपर मेटल है और अपर मेटल के सॉल्ट के साथ में लोअर मेटल किसी भी टाइप की कोई भी रिएक्शन नहीं कर सकती। यहां पर हमारे पास क्वेश्चन दिया है, question number 27, electrochemical equivalent of a substance is zero zero six seven three five और इसका हमें इक्विवेलेंट वेट को कैलकुलेट करना है, ठीक है। एक पदार्थ का वैद्युत रासायनिक तुल्यांक हमारे पास गिवन है और इसके तुल्यांकी भार को हमें क्या करना है बेटा, कैलकुलेट। आप सबने पढ़ा है, जब हम लोग फैराडेज लॉ को यूज करते हैं तो हम लोग ये, ये ले लेते हैं यहाँ पर क्या भाई, W बराबर Z I T, clear है। और Z की जगह पर हम लोग जो वैल्यू लेते हैं, Z बराबर होता है E upon nine six five double zero. तो अगर हमें E को कैलकुलेट करना है, इसका मतलब हमारे पास E बराबर कितना आ जाएगा बेटा, E बराबर हमारे पास आ जाएगा Z into nine six five double zero और ये हमारे पास Z given है। तो यहां पर हम लोग लिख सकते हैं Z कितना दे रखा है, zero point zero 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 six seven three five into इसको मल्टीप्लाई कर दोगे nine six five double zero, तो हमारे पास राउंड अप करने पर forty sixty four point something value आएगी और हमारा करेक्ट आंसर बन जाएगा क्या भाई, 65, मतलब ऑप्शन फर्स्ट। बेटा अगला क्वेश्चन हमारे पास है, the amount of electricity that can be deposit 108 gram of the silver from the silver nitrate. Silver nitrate के विलयन से वैद्युत धारा की वह मात्रा जिसमें 108 ग्राम सिल्वर को हम लोग AgNO3 से निक्षेपित कर रहे हैं, डिपॉजिट कर रहे हैं। तो AgNO3 में क्या प्रेजेंट है बेटा, Ag positive. Ag positive एक मोल इलेक्ट्रॉन को लेगा और क्या बनाएगा बेटा, Ag। और ये जो Ag बन रहा है इसका एटॉमिक मास कितना है, 108, मतलब 108 ग्राम Ag को डिपॉजिट करने के लिए हमें एक मोल इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट है और एक मोल इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या होता है बेटा, एक फैराडे। मतलब अगर 108 ग्राम Ag को हमें डिपॉजिट करना है तो हमें 1 फैराडे चार्ज की जरूरत पड़ेगी। मतलब हमारा आंसर करेक्ट क्या होगा बेटा, थर्ड। बेटा अगला क्वेश्चन हमारे पास है, when the two half cell electrode potential E1 and E2 are combined to form a cell of electrode potential E3, N1, N2 and N3 are the number of the electron exchange in first, second and third, first, second and combined half cell. जब E1, E2 के इलेक्ट्रोड विभव के दो अर्ध सेल संयोजित होकर के इलेक्ट्रोड विभव E3 का सेल बनाते हैं, तब जब N1, N2 और N3 प्रथम, द्वितीय तथा संयोजित अर्ध सेल के विनियमी इलेक्ट्रॉनों की संख्या हो, तो हमें वहां पर रिलेशन को क्रिएट करना है। मतलब कुछ इस तरह से हम लोग इक्वेशन को देख सकते हैं कि हमारे पास एक सेल दिया हुआ है ए टू बी का बेटा, एक सेल है हमारे पास, हम लोग कह सकते हैं कि बी टू सी का सेल है, और तीसरा सेल हमारे पास क्या है बेटा, ए टू सी का सेल है, या सी से ए भी हो सकता है, ठीक है। तो यहां से हम लोग डेल जी निकालेंगे, ये क्या आएगा, del G one that is equal to minus of N one F E one, ठीक है। यहां से क्या आएगा बेटा, del G two नॉट के टर्म्स में, ये आ जाएगा हमारे पास ई नॉट के टर्म्स में, ये आ जाएगा minus of N two F क्या बेटा ई not to, और यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं डेल जी नॉट थ्री बराबर minus of N three F into क्या बेटा ई नॉट थ्री। अब चूंकि हम लोगों ने ई नॉट थ्री, ठीक है, हमने दोनों सेल को कंबाइंड किया है, मतलब इस सेल का जो डेल जी होगा वो del G one plus del G two के क्या होगा बेटा बराबर, मतलब हम लोग लिख सकते हैं डेल जी थ्री बराबर डेल जी वन प्लस क्या बेटा डेल जी टू। क्लियर है। अब अगर हम लोग वैल्यूज को पुट करें तो ये आ जाएगा minus of N three F E three बराबर माइनस ऑफ, इसको माइनस लिखेंगे, इसको हम लोग माइनस ले लेंगे, ठीक है, माइनस ऑफ ये हमारा हो जाएगा minus N two F E one minus N two की जगह ये हमारे पास एन वन होगा, ये एन टू ये हमारे पास आ जाएगा ई नॉट एफ, ठीक है, ये हमारे पास आ जाएगा एन टू एफ और ये आ जाएगा हमारे पास ई नॉट टू। इनको अगर हम लोग कंबाइन कर लें तो हमारे पास इक्वेशन क्या मिल जाएगी बेटा, ई थ्री बराबर हम लोग लिख सकते हैं N one E one plus N two E two divided by क्या बेटा एन थ्री, और ये हमारा आंसर कौन सा बन जाएगा बेटा, ये हम लोग कह सकते हैं और आंसर is second. तो सेकेंड आंसर हमारा करेक्ट आंसर आएगा, ठीक है। हाँ बेटा, क्वेश्चन नंबर थर्टी हमारे पास है, one M solution of H two S O four electrolyse, select the right statement of the product of anode and cathode respectively given. One M H two S O four के का वैद्युत अपघटन किया जाता है तो सही कथन हमें बताना है एनोड और कैथोड पर। H two S O four को जब डिसोसिएट करा रहे हैं बेटा तो H two S O four के डिसोसिएशन से क्या मिल रहा है, H two S O four dissociate हो रहा है और ये क्या प्रोड्यूस कर रहा है बेटा, S two O eight minus two, ठीक है, प्लस हम लोग लिख सकते हैं यहाँ से हमारे पास दो एच टू एस ओ फोर निकल गए और यहाँ से निकल जाएगा हमारे पास क्या बेटा एच पॉजिटिव, ठीक है। सिमिलरली इसके अंदर वाटर भी है, वाटर भी इलेक्ट्रोलाइज हो रहा है और ये क्या प्रोड्यूस कर रहा है बेटा, H positive plus half of O two, जो हमारे पास यहाँ पर रिएक्शन में गिवन है। तो हम लोग देखें तो वाटर एच पॉजिटिव को रिलीज कर रहा है और ये एच पॉजिटिव हमारा कहाँ चला जाएगा भाई, सिंपल सी बात है, ये एच पॉजिटिव हमारा जो है वो डिपॉजिट हो जाएगा और ऑक्सीजन और आ, क्या कह सकते हैं कि हम लोग कह सकते हैं कि ऑक्सीजन और O2 जो है वो हमारा प्रोडक्ट के फॉर्म में H O2 और हाइड्रोजन प्रोडक्ट के फॉर्म में आएगा। मतलब हम लोग बोल सकते हैं कि H positive convert in form of क्या बेटा H2 आ जाएगा, जबकि O minus two convert in form of क्या आ जाएगा O minus oxygen के फॉर्म में। तो हम लोग बोल सकते हैं कि ऑक्सीजन हमें हमें एनोड पर मिल जाएगा और हाइड्रोजन हमें कहां पर मिल जाएगा बेटा कैथोड पर। सिमिलरली जितना H positive निकल रहा था वही H positive क्या हो रहा है बेटा डिपॉजिट हुआ। उतना ही H positive, जितना H positive H2SO4 से निकला उतना ही H positive हम लोग कह सकते हैं कि वाटर से निकल गया और वो डिपॉजिट हो गया। तो मतलब जितना हाइड्रोजन कंज्यूम हुआ H positive ion उतना ही हाइड्रोजन आयन क्या हो गया भाई रिलीज हो गया। मतलब H2SO4 की कंसेंट्रेशन में तो कोई चेंज नहीं आया और हमारा जो प्रोडक्ट आ गया वो क्या बन गया भाई H2 और O2 के टर्म्स में आ गया। ठीक है, क्योंकि यही सबसे हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा कि H2 और O2 जो है वो हमारे प्रोडक्ट आएंगे। एनोड और कैथोड के केस में हम लोग लिख सकते हैं कि भाई O2 जो होगा वो एनोड पर आएगा और जो H2 है वो कहां पर आ रहा है कैथोड पर आ रहा है। ठीक है, और साथ में H2SO4 की कंसेंट्रेशन में कोई भी चेंज नहीं हो रहा, तो हमारा जो फर्स्ट आंसर है वो करेक्ट आंसर आ जाएगा। ठीक है, अगला हमारे पास 31 है, how many silver will be displace from a solution of AgNO3 by the 4 gram of magnesium. कितने डिस्प्लेस होंगे? वही सेम कॉन्सेप्ट बेटा, ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ क्या बेटा Ag बराबर ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ क्या बेटा Na Mg। ठीक है, तो Ag के लिए निकालें तो W upon one zero eight, N factor कितना है 1, मैग्नीशियम के लिए निकालें तो मैग्नीशियम कितना है भाई हमारे पास 4 ग्राम, 4 ग्राम अपॉन मैग्नीशियम का हो गया हमारे पास 24 इंटू एन फैक्टर कितना आ गया 2। तो हम लोग इसको जब सॉल्व करेंगे तो हमारे पास W बराबर कितना आ जाएगा बेटा, देखो W is equal to अगर निकालें यहां से तो ये हो गया कितना 108 इंटू एट डिवाइडेड बाई क्या भाई 24। इसको सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा भाई W बराबर कितना बेटा 36 ग्राम। क्लियर है? ओके, now next question देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, A current of 9.95 ampere is passing from the terminal to deposit the 3 gram of the metal, the equivalent weight of metal. बेटा सिंपल वही कॉन्सेप्ट लगाना है। क्या भाई W बराबर क्या पढ़ा था E I T upon N into nine six five double zero. हमारे पास ये सॉरी एम आई टी था, यहां से इक्विवेलेंट वेट लेना है तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा W is equal to M I T upon nine six five double zero. Solve करेंगे तो हमें चाहिए इक्विवेलेंट, सॉरी यार ये आ जाएगा हमारे पास क्या भाई इक्विवेलेंट वेट, तो इक्विवेलेंट वेट, तो इक्विवेलेंट वेट बराबर क्या हो जाएगा W into nine six five double zero upon क्या बेटा I T. यहां से आ गया W कितना भाई है 3 ग्राम, Into nine six five double zero upon कितना बेटा, आई, आई कितना दे रखा है nine point nine five ampere, ten minute मतलब टेन इंटू क्या कर दिया सिक्सटी। इसको सॉल्व करके आंसर को निकाल लेंगे, ठीक है। और आपका बेटा इसका आंसर आ जाएगा हमारे पास, इसको कैलकुलेट कर लेंगे, आंसर हमारे पास आ जाएगा forty eight point five. Okay, लो नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास है question number thirty three, which represented the concentration cell. कौन सा कंसंट्रेशन सेल को रिप्रेजेंटेट कर रहा है? तो कंसंट्रेशन सेल में हमारे पास एनोड और कैथोड दोनों के दोनों सेम टाइप के होने चाहिए, इलेक्ट्रोलाइट भी हम लोग कॉमन यूज करते हैं। सिंपल सा दिख रहा होगा, एनोड और ये हो गया कैथोड, हमारे पास क्या आ गया भाई, फर्स्ट जो होगा वो हमारा क्या है, रिप्रेजेंटेट कर रहा है किसको भाई, कंसंट्रेशन सेल को रिप्रेजेंटेट कर रहा है। क्लियर है बेटा? फर्स्ट हमारा रिप्रेजेंटेट करेगा किसे भाई, कंसंट्रेशन सेल को। ओके, now अगला क्वेश्चन है the specific conductivity of the saturated solution. हमारे पास है AgCl का, ये दे रखा है और बोल रहा है if the Ag positive इतना है और Cl negative इतना है, then the solubility हमें कैलकुलेट करनी है किसके लिए भाई, हमें AgNO3 solution के लिए। तो यहाँ पर हमारे पास स्पेसिफिक कंडक्टिविटी कप्पा गिवन है बेटा, क्या गिवन है, कप्पा हमारे पास गिवन है। हम लोग यहाँ से निकाल लेते हैं लैम्डा। यहाँ पर हमारे पास क्या दे रखा है, if lambda positive is इतना और इतना, ठीक है। तो यहाँ से हमें कैलकुलेट किसे करना है, हमें कैलकुलेट करना है सॉल्युबिलिटी को। तो बेटा देखो AgCl convert होगा किसमें भाई, Ag positive plus क्या बेटा, Cl negative. तो इसका मतलब अगर मैं Ag positive की लैम्डा चाहता हूं तो क्या लिखूंगा, AgCl की लैम्डा बराबर क्या आएगा बेटा, लैम्डा ऑफ Ag positive क्या आएगा भाई, lambda of Ag positive plus lambda of क्या भाई, Cl negative. तो ये वैल्यूएशन कितनी हो जाएगी बेटा मेरे पास, ये आ जाएगा 62.3 प्लस ये आ जाएगा 67.7। ये मेरे पास कितना आ जाएगा भाई, ये आ गया मेरे पास AgCl का लैम्डा। फिर मैं लगा दूंगा फॉर्मूला लैम्डा m बराबर कप्पा इंटू वन थाउजेंड अपॉन क्या लिख दूंगा बेटा, लैम्डा ऑफ AgCl। इस वैल्यू को यहां पर आप अगर पुट करोगे, ठीक है, तो यहां पर इस वैल्यूएशन को पुट करने पर हमारे पास आंसर आ जाएगा 2.6। आंसर क्या आ जाएगा भाई, 2.6। इस वैल्यू को पुट करना है हमें, इसको और इसको ऐड करना है और ये वाले फॉर्मूले पर रख देना, आंसर आ जाएगा 2.6 point six into ten power of minus five. Clear है? अगला बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है the current passes, the passage of current liberated H2 at cathode and anode. किसके केस में हमारे पास क्या कह रहा है कि धारा के प्रवाह पर कैथोड तथा H2, cathode पर H2 और एनोड पर Cl2 मुक्त होगी, ठीक है।
आओ जरा देखते हैं। ये हमारे पास CuCl2 aqueous है, यहाँ पर CuSO4 aqueous है। बेटा यहाँ पर हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पर कॉपर टू पॉजिटिव है, क्या है भाई, कॉपर टू पॉजिटिव है, और यहाँ भी कॉपर टू पॉजिटिव है। तो पंगा क्या आ रहा है, पंगा ये आ रहा है कि हर समय जो डिपॉजिट होता है वो डिपॉजिट होता है ईसीएस में नीचे वाला, जिसका एसआरपी क्या होता है कम। कॉपर का एसआरपी क्या है, सॉरी जिसका एसआरपी क्या होता है ज्यादा, तो इसका मतलब कॉपर का एसआरपी क्या है ज्यादा है, जबकि हाइड्रोजन का एसआरपी क्या है कम। मतलब अगर मैं इलेक्ट्रोलाइसिस किसकी करूंगा, कॉपर सल्फेट या क्यूप्रिक क्लोराइड की इलेक्ट्रोलाइसिस करूंगा, तो वहां पर कैथोड पर हाइड्रोजन की जगह कौन डिपॉजिट हो जाएगा, कैथोड पर हाइड्रोजन की जगह पर डिपॉजिट हो जाएगा कॉपर। लेकिन मैं अगर NaCl की इलेक्ट्रोलाइसिस करता हूं तो NaCl पीछे भी था, क्या बनाएगा भाई, Na positive और Cl negative, water deposit dissociate होगा, क्या बनाएगा, H positive और OH निगेटिव। इन दोनों में कौन जाएगा, Cl। मतलब एनोड पर मैं कह सकता हूं कि क्या होगा, twice of Cl negative convert in form of Cl2 plus two electron, और कैथोड पर कौन सा भाई, twice of H positive convert in form of H2। मतलब NaCl की इलेक्ट्रोलाइसिस कराने पर मुझे एनोड पर क्या मिलेगा, Cl2, और कैथोड पर क्या मिलेगा, H2। Clear है, आगे देखते हैं। नेक्स्ट है the equivalent conductivity of 0.1 N acetic acid solution at 25 degree centigrade is 80। Infinity conductivity हमारे पास दे रखी है, सबने फॉर्मूला पढ़ा है, lambda is equal to, lambda is equal to हमारे पास क्या होता है, हमें कंडक्टिविटी का कैलकुलेशन करना है, ठीक है। तो ये हो जाएगा lambda m upon lambda infinity into क्या भाई 100। तो ये हो गया लैम्डा एम कितना है बेटा 80 अपॉन 400 इंटू क्या कर दो भाई 100, 100 से 100 कैंसिल हो गया, तो ये सीधे कितना आ गया 80 अपॉन 4, ठीक है भाई, 80 अपॉन कितना आ गया भाई 4, तो ये हमारे पास कितना आ गया सीधे 20%, और 20% का मतलब अल्फा इज इक्वल टू क्या आ गया 0.2। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है the factories produce 40 kilo kg of the calcium into the 2 hours by the electrolysis, how much aluminium can be produced the same current in 2 hour। दोनों को हम लोगों को सेम करना है। अगेन वही क्वेश्चन हमारे पास आया है, क्या भाई क्या कैलकुलेट करना है, ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ कैल्शियम बराबर ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ क्या बेटा एल्यूमिनियम, ठीक है। 2 आवर है और यहां पर हमारे पास है 2 आवर, यहां भी है, सेम करंट है, जितना करंट ऊपर लगा था मतलब क्वांटिटी ऑफ चार्ज क्या हो गया same. Second law of Faraday लगा सकते हैं, ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ एनोड बराबर ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ कैथोड, मतलब ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ एल्यूमिनियम बराबर ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ क्या हो जाएगा भाई कैल्शियम। तो यहां से हमारे पास कितना दे रखा है 40 केजी, तो ये हो गया 40 इंटू वन थाउजेंड पावर 3 अपॉन कैल्शियम 40 ही होता है, एन फैक्टर इसका कितना है 2। एल्यूमिनियम के लिए हम लोगों को वेट कैलकुलेट करना है, अपॉन मोलर मास होता है 27 इंटू एन फैक्टर हो गया 3, यहां से ले लिया तो कितना आ गया 20, 20 हमारे पास आ गया तो ऊपर कितना आ गया भाई, ये आ गया 40 बाई 20 0 0, तो ये आ गया 2 इंटू टेन पावर ऑफ कितना भाई 3 इंटू क्या आ गया 27 अपॉन क्या हो गया भाई 3, और W बराबर हम लोग यहां से कैलकुलेट कर लेंगे तो 3 नाइन जा ये हो गया कितना भाई 9 9 टू जा 18, 18 केजी हमारे पास आंसर आ जाएगा। और आंसर हमारा हो जाएगा क्या भाई, आंसर हमारे पास आ जाएगा सेकंड। क्लियर है, 18 केजी हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 है, रिडक्शन पोटेंशियल हमारे पास है Zn two positive Zn, Ni two positive Ni, Ni two positive Ni, Fe two positive Fe, ये दे रखा है हमारे पास रिडक्शन पोटेंशियल। और बोल रहा है कि the reaction X plus two Y X two Y B is is feasible, ये स्पॉन्टेनियस है और ऐसा कौन कर सकता है, ये इसमें एक्स और वाई हमारे पास क्या है। सिंपल सी बात है, एक्स का क्या हो रहा है बेटा ऑक्सीडेशन, एक्स का क्या हो रहा है ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन हर समय उसका होता है जिसका एसआरपी क्या है कम, और रिडक्शन हर समय इसका होता है, मतलब ऑक्सीडेशन किसका होगा जिसका एसआरपी क्या होगा लो, और रिडक्शन किसका होगा जिसका एसआरपी क्या होगा हाई। ठीक है, गुड। अब देखो बेटा, अगर हम लोग देखें तो रिडक्शन ऑब्वियसली एसआरपी लो किसका है भाई जिंक का, ठीक है, एसआरपी किसका लो है जिंक का। और हम लोग कह सकते हैं कि Y2 2 पॉजिटिव के फॉर्म में है, तो हमारे उसे बोला है कि एसआरपी क्या बोल सकते हैं, एसआरपी हाई किसका है रिडक्शन, एसआरपी हाई किसका है, एसआरपी लो किसका है भाई इसका, तो इसका क्या हो गया ऑक्सीडेशन। और एसआरपी हाई किसका है, एसआरपी हाई किसका दिख रहा है भाई हमारे पास <clears throat> एसआरपी हाई, इसके कंपैरिजन में बात करें तो ये हमारे पास हो गया एसआरपी हाई किसका हो गया भाई एफई का, एफई का एसआरपी हाई हमें दिख रहा है, सही बात है। एफई का 2 पॉजिटिव से 3 माइनस जीरो पॉइंट फोर फोर हमारे पास गिवन है, ठीक है, ठीक। अब जरा इन दोनों में कंपैरिजन करना पड़ेगा। पहला Zn फिक्स हो गया, Zn तो हमारा कंफर्म है कि Zn का ही क्या होगा, Zn का ही क्या होगा, Zn का ही क्या होगा भाई, Zn का ही ऑक्सीडेशन होगा, Zn का ही क्या होगा भाई ऑक्सीडेशन, मतलब Zn का क्या हो रहा है ऑक्सीडेशन, मतलब Zn plus Y2 gives क्या भाई Zn2 positive plus Y। अब मुझे Y को डिसाइड करना है, इसके लिए मेरे को ई सेल को देखना पड़ेगा। अगर मैं if Y बराबर क्या ले लेता हूं, Ni। अगर Y को मैं Ni ले लेता हूं तो यहां पर आ जाएगा Ni2 positive oblique Ni। इसकी वैल्यूएशन कितनी हो जाएगी, इसकी वैल्यूएशन कितनी हो जाएगी, इसकी वैल्यूएशन है माइनस का 0.23। और अगर मैं F Ni बराबर ले लेता हूं Fe, अगर Fe मैंने Ni बराबर ले लिया तो ये कितना हो जाएगा, Fe2 positive oblique Fe, ये मेरे पास कितना हो जाएगा, माइनस का 0.44, सही है। अगर मैं Ni के साथ में कपल बना दूं इसका, तो Ni के साथ में अगर कपल बनाया जाए, ठीक है, तो Ni के साथ में कपल बना दो, मतलब कि इसके साथ भी बन सकता है और इसके साथ भी। हमारे पास ऑप्शन में Y के लिए हर समय कंडीशन क्या है, Y बराबर Fe दे रखा है, तब जब Ni के साथ है हमारे पास Y बराबर Fe दे नहीं रखा, मतलब हमारे पास आंसर कौन सा हो जाएगा, फोर्थ, मतलब X कौन होगा भाई, जिंक, और Y क्या होगा, Ni। Clear है। अगला नेक्स्ट है हमारे पास, कह रहा है the given है हमारे पास किसका भाई, based on the strongest oxidising, कौन सा भाई, स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट देखना है कि कौन सबसे बढ़िया ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वो बेहतर भाई, रिडक्टिव एजेंट वो बेहतर जिसका एसआरपी कम, और ऑक्सीडाइजिंग स्ट्रेंथ वो बेहतर जिसका एसआरपी ज्यादा। और भाई इसका एसआरपी कितना है, माइनस जीरो पॉइंट सेवन फोर, इसका एसआरपी क्या है भाई, प्लस का 1.51, इसका प्लस का 0.33 और इसका 1.6। सिंपल सी बात है, जिसका एसआरपी ज्यादा वो बेहतर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, जिसका एसआरपी ज्यादा वो बेहतर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। सबसे ज्यादा ज्यादा एसआरपी हमारे पास MnO4 का मतलब है ये सबसे बेहतर क्या है भाई, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है। यहां पर बोला है the resistance of 0.2 M electrolyte is 50 ohms, the specific conductance of the solution is 40 siemens metre inverse and the resistance of 0.5 M, ये हमारे पास इतना है मोलर कंडक्टिविटी। अब हमें क्या निकालना है इसका 0.1, then the molar conductivity. <clears throat> The resistance of 0.5 M solution of the same electrolyte is this one. The molar conductivity of 0. M solution हमें इसमें निकालनी है इसकी मोलर कंडक्टिविटी को। देखो दोनों तरफ सॉल्यूशन सेम है, दोनों तरफ से सॉल्यूशन सेम होने का सिंपल मतलब हो गया कि सेल कांस्टेंट को क्या रहेगा, सेम। मतलब पहले आपने एक सेल में इलेक्ट्रोलाइट ए को फिल किया, इस इलेक्ट्रोलाइट ए को फिल किया जब इसकी कंसंट्रेशन क्या थी 0.2 एम, और इसका जो रेजिस्टेंस डेवलप हुआ था वो क्या था 50, ठीक है। अब कह रहा है इस समय जो स्पेसिफिक कंडक्टेंस कप्पा हमारे पास गिवन थी वो थी हमारे पास 1.4, ठीक है। अब कह रहा है इसी सेल के अंदर मैंने इसी ए इलेक्ट्रोलाइट को फिल किया, इस समय जो हमारा रेजिस्टेंस हो गया है <coughs> वो रेजिस्टेंस है 280, ठीक है। और इस समय इसकी जो कंसंट्रेशन है M जो है वो 0.5 है, तो मुझे इसकी क्या बतानी है, कंडक्टिविटी को कैलकुलेट करना है, क्लियर है। तो मैं एक काम करता हूं कि मैं सबसे पहले तो इसके सेल कांस्टेंट को कैलकुलेट कर लेता हूं कि भाई इसका सेल कांस्टेंट क्या है, और सेल कांस्टेंट आ जाएगा तो फिर आगे की कहानी अपने आप क्लियर हो जाएगी, ठीक है। आ जाओ, हमारे पास क्या दे रखी है, कंसंट्रेशन ये दे रखा है कप्पा, तो हमारे पास है सेल कांस्टेंट जी बराबर क्या होता है बेटा, रेजिस्टेंस इनटू कप्पा। रेजिस्टेंस कितना दिया था बेटा, पहली कंडीशन में 1.4 था और ये था, तो ये हो गया 1.4, 1.4 दे रखा है सीमेंस मीटर इनवर्स, और इस समय रेजिस्टेंस मेरे पास कितना है 50, तो 50 का मतलब हो गया यहां पर जी सीधे कितना भाई 70 मेरे पास रेजिस्टेंस के कंसंट्रेशन 1.4 सीमेंस इनवर्स था, तो ये हो गया, ठीक है ना। तो ये हमारे पास हो गया सीधे सीधे कितना, ये हो गया 70 हमारे पास आ गया सेल कांस्टेंट, ठीक है। अब इसका मुझे कप्पा निकालना पड़ेगा सेकंड कंडीशन में, तो सेकंड कंडीशन में कप्पा निकालने का तरीका ही हो गया कि मैं जी अपॉन क्या कर दूं भाई आर। जी कितना इसका था 50, तो 50 हो गया इसका सेल कांस्टेंट। इस समय रेजिस्टेंस कितना दे रखा है 280, रेजिस्टेंस कितना है बेटा 280 हमारे पास इस समय दिया हुआ है। यहां से जीरो से जीरो कैंसिल हमारे पास, सॉरी 70 था, सेल कांस्टेंट क्या था 70, 70, तो ये हो गया वन बाई फोर, ये आ गया मेरे पास क्या भाई कप्पा। ये वैल्यूएशन किसमें आ गई कप्पा, जो कप्पा आया है वो किसमें आया है भाई, कप्पा आया है साइमेंस मीटर इनवर्स में, ठीक है। अब मुझे क्या निकालना है, इसकी कंडक्टिविटी कैलकुलेट करनी, क्या कैलकुलेट करनी, कंडक्टिविटी। पहली वाली कंडीशन से मैंने सेल कांस्टेंट निकाला, उस सेल कांस्टेंट को पुट करके मैंने सेकंड सेल के सेकंड जो कंसंट्रेशन दे रखी थी, जब हमारे पास जो रेजिस्टेंस था वो 280 था, उस कंडीशन पर मैंने क्या निकाल लिया भाई, उस कंडीशन पर मैंने कैलकुलेट कर लिया किसे, मैंने कैलकुलेट कर लिया किसे भाई, सेल कांस्टेंट को। पहले मैंने क्या निकाला, पहले मैंने निकाला सेल कांस्टेंट, उसके बाद मैंने दूसरी कंडीशन को पुट करके क्या निकाला, इसका कप्पा। अब हम लोग क्या निकाल लेते हैं, अब अपनी मेन इक्वेशन पर आ जाते हैं, ठीक है। तो इरेज कर लेते हैं इसको, Now okay, now अपन ले लेते हैं ये। आ, अब हमारे पास क्या है, हमें कप्पा मिल गया है, हमारे पास कंडक्टिविटी निकालनी, तो लैम्डा बराबर क्या आ जाएगा, लैम्डा एम बराबर कप्पा इंटू वन थाउजेंड अपॉन क्या भाई, आ, कप्पा इंटू वन थाउजेंड अपॉन क्या भाई, कंसंट्रेशन। कंसंट्रेशन मतलब सी। बेटा वन थाउजेंड तब मल्टीप्लाई करते हैं जब हम लोग सेंटीमीटर में लेते हैं, लेकिन हमारे पास कप्पा की वैल्यूएशन किसमें दे रखी है, मीटर इनवर्स में। तो यहाँ पर ऑलरेडी क्या कर लेना है, टेन पावर माइनस टू का होल क्यूब। क्लियर है, ये छोटी सी चीजें याद रखनी है। तो कप्पा बराबर कितना आ गया, one by four, very good, into ten power three, very good, upon concentration कितनी थी, zero point five, very good, into क्या हो गया, ten power of minus six, ठीक है ना, क्यूब कर दोगे तो ये हो जाएगा टेन पावर माइनस सिक्स, ठीक है। तो नीचे से हमारे पास वैल्यूएशन आ गई सीधे सीधे, इधर हम लोग कर देंगे तो ये हो जाएगा point one by two, one by two into ten power of minus कितना बन जाएगा, ऊपर से माइनस का बन गया भाई थ्री, तो one by two minus three, तो वन बाई टू को लिख सकते हैं पॉइंट फाइव, तो पॉइंट फाइव इंटू क्या बन गया, टेन पावर ऑफ माइनस थ्री, मतलब हमारा आंसर आ जाएगा five into ten power of minus four. Search your answer, your answer is first, five into ten power minus four. आसान पेपर था, आई थिंक सबने बेहतर किया होगा, कुछ अच्छे कॉन्सेप्ट से कोई क्वेश्चन है। Okay, all the best.